करेगा कौन से शेप्टर से रोटेशन से वो लग लिए रहे इसमें काफी रूल होगा तो मैं आप बताता हूं सर्कुलर की बेसिकली अगेन आप ऐसे समझो जैसे मैं आप बताता हूं आपने पहले फेल कायचे कि पड़ी क्या पड़ि शुरु उसी के साथ साथ आपने एंलैंभी पड़ा क्या ये पर्णाथ असलिफमें केकि ऐसे पलड़ाइब की और सबते गुआ हैं सबहते अपने ये हम पढ़ा था सब्सक्राइब और फिर फ्हार्एट फे Issgyande जूर्फ करेंगे के सब्सक्राइब तो आपना सर्कूलर हे रहे हैं तो अपन समझतें अच्छे से तो बेसे क्लिस्थ तीन पेरामिट क्यों जो ही अपना सर्कूलर तो चला है यह सर्कूलर है कि जो भी पेरामिटर से यह एने से भूमे तो हं धीटा.. अरे खोलगार एसे अपन घूमे थीटा.. धीठा का जो पेरामिटर यह जो पारमेटार है сдел एक डरेक्ण से लुकैन मालोच अपनी घर से निकला मालो मैं अपने घर से निकला, मैं अपने घर से निकला और सीधा चल रहा हूँ, मेरा पात कैसा है, ठीक है, मेरी बीबी ने मुझे छोड़ा और मुझे देख रही है, उसे क्या मेरे को देखने के लिए मुंडी गुमानी पड़ी, सीधी देख रही है, सीधी देख रही है, सी यह इंगुलर वेरिएबल थीटा इंवाल्ड हो गया और याँ जो इसके फ्रेम में सर्कूलर के पेरमितर आगया इसमें आये की नहीं गया कर रहा है मैं सिर्फ इतना समझाना चाहा हूं कि यह सबस्क्राइब नाइंटी पर्शंट सवाल सर्कल से आई सब्स्क्रिण सर्कूलर के परेमिटर सर्कूलर पाथ के साथ यह जरूरी सर्कूलर के परेमिटर किसी भी पाथ के साथ तेच्ट हो सकते हैं depending on the observer depending on the circular मतला समझो theta omega alpha सर्कुलर मतलब समझो थीटा ओमेगा इलफा की मैं ज़्यादा यूज सर्कुलर पाथ में ही लेता हूँ तो 85 प्रतिशत सवाल वहीं से हो गया यह एकरी पर क्या यहाँ पे भी थीटा इंवाड हो सकता है तो यहाँ पे भी सर्कुलर है यहाँ पर भी तो पहली बात यह बात समझे है कि सर्कुलर मोशन की स्टड़ी इस नाट ओनली कंफाइंड तो सर्कुलर पाथ इसके स्टड़ी दूसरे पाथ के साथ भी अटेच जैसे की एक्जामपल अरे हाँ आ आ बोलिया पहली बात यह अपने को समझ में आनी कि सर्कुलर के परामिटर से नाट ओनली अटेच्ज विछ सर्कुलर पाथ इसके लिए इसके लिए थीटा कितना है पर इसके लिए थीटा है मैं आप से पूछू इसमें डी थीटा बाव गीटी की वेल्यू का क्या हो रहा है वड़री गड़री कॉंस्टेंट कॉमन सेंस है कॉमन सेंस का सवाल पूछ रहा है बोलो है अपन कॉंस्टन्ट स्पीट से जल रहे हैं तो दी थीटा बाव दी थी बड़रा थे घट रहे है घट रहे है कॉंस्टै कॉंस्टै पड़ रहा है कांस्टने कांस्टन लॉजिकली सुन्थ है कॉंस्टन है असुन लेते ना देखते सही है ग्राइश कि माललों मेरी रफ्तर 10 मिंटर पर सेकेंड है कितनी है कि सोचो माललों में एक सेकड में यहां से आख की दूरी ट्रेवल करता हूं तो अगले एक सेघ्ड में भी तो इतनी दूरी ट्रेवल करूँ गुरुड तो बोलग लिया अध्यान देख कौन सा एंकल जाद है थीटा वन थीटा घूवं कर चाहाँ पहां ट्रेवल करा अगले एक सेङ्ड में अगले एक सेङ्ड में तो गटा है बडाई सब्सक्राइब करें जा सकते हैं और वही रियल चर्चा होगी वही अच्छी चर्चा होगी फिरता जो मैं बोला क्या चमका यार मुझे लगा नहीं तुम्हें आया नहीं आया नहीं आया कर आये था तुम्हें याद है मुझे नहीं पता कि अपन ट्रेन में बैठकर अगर एक पास वाले पोल को देखते हैं तो कौन देरी तक दिखाई देता है क्या उसका लॉजिक भी बताये था भूल गया कि याद है बताये था कि अगर ट्रेन में बैठकर देखो तो इसकी रफ सवाल है ज्यान से देखो तो यह भी एंगुलर वेरियेबल से हाला कि यह कॉमन सेंस का सवाल है किसका सवाल है यार मुझे लगा नहीं तुम्हें आया आया कि नहीं आया तो पहली बात बस इतरह सा उतार लो कि लिखो study of circular ऐसे लिखना मैं अपनी बाशा में बोलना हूँ कि circular study सिर्फ circular path में हो यह जरूरी उसके variables normal path के साथ भी attach करे जा सकते हैं यह depend करता है observer पर ऐसे लिख लो और यह उतार लो अपनी बाशा में ऐसे लिख लो और यह उतार लो क्या बोले मैं बोलना हूँ कि circular path की यह circular motion की study सिर्फ circular path से अटेजड हो यह जरूरी वो किसी normal path में भी attach हो सकते हैं depend करता है observer पर depend करता है observer पर ऐसे अपने शब्दों में लिखो और यह उतार लो जो बूट में लिखा हुआ है अगर नी जाना देखो गलत बाद 13 वो घर जाते हैं साले सबसे पहला basic सापना जो इसका variable है वो है angular displacement क्या है अरे हाँ ना बोल एंगुलर displacement अपना है अपन जानते है थीटा से डिनोट करते हैं इसकी unit क्या होती है बाइसाब radiant क्या होती है कभी सुना ही नी थीटा एंगल सुना है ना यह plane angle है कोई शक वाली बात नहीं अपने इसको बोलते है यह थीटा कहलाता है स्वाड़ एंगल अपन इस तू में पढ़ेंगे है ना उसकी unit वैसे क्रीकित बात करें तो इपना शेवान तो आपी मुंडिय से घूमि थीटा क्या है इसे कहते हैं एक्जियन उटपर का मतलब कि अगर जब आ जेसे हैं इसको वेक्टर ऐसे मनाया बट़ा जीप से लगता किसाब इतना फुमें तो यह से कल लीग वेक्टर एक जख चकर काट लिया तो ये जो उन close कि टो यह μ safer to a भर हुआ इन ने आखे भी और बहुत चे करू किसे बेसिक से ब्हुद में जले चुक्ट और जैंड रहा। कई लोग महा चमतकारी हैं गुमाएंगे इसको अंगुठा पाओं का देखेंगे करल दे फिंगर्स ओफ यो आर इंदर रोटेशन अफ थीटा दे डारेक्शन अफ थाम विल गिव यू डारेक्शन अफ थीटा क्या है इसे संगे इसे कि इसे से खुमूँ और यार हा ना बौल यह वेसा ही तो जिदर वो बहार अंदर आता है न वो इ सीटा की जिदर घूम रहे हैं, उदर हाथ को घुमाएं और जिदर थम आएगा, क्या वो इसकी डिरेक्शन होगी? जार्व मुझे लगा हैं, तुम्हें आया, आया की नहीं आया, ऐसे, तो कुल दे फिदर सों प्याइघ है, तो इसकी डिरेक्शन किदर है? अंगुलर दिस्प्लेश्मिंट है यह, क्या है? मानों मेरे चक्कर यहां सी चालो कुछ आइप कर भूभे वापस यहीं होगा और हम फिस्छाम और हगा इस्कैलिश्मंट क्या हुआ हों और है तो पई रखे हो क्या था थेज़की हो क्या बिल्कुल एक चक्कर मेरे अग्аки दिस्फ्लेस्फ族 बाई सब्सक्र हो ता chirping ऐँ चाः अच्छ हुआ मैंने पूछ लिया ऐसा एक चक्कर में एंग्रोडिस्प्रिस्मेंट टुपाई होता है गो्सकता है मने बेकू बनाया हुआ एक चक्कर में एंग्रोडिस्प्रिस्मेंट तू पाई की जीरो। तूम्हे बेखूँ बनाना बहुतू एक चक्कर में लुटिस्प्रेस्मेंट। अजक किते लोग और पिए थाई। टू पाई। है। राजिएरो पेसा तू यह। एक चक्कर वे आनगो डिस्पेस्मेंट। गिता होता है। को पाई वन चक्कर एक चक्कर टू पाई तो वाला चक्कर नहीं है कि एक चक्कर टू पाएंगे अरे एंगूर डिस्पेश्मेंट देख आपन ऐसे जिले तो इधर तो बढ़े ना अरे हाँ ना गोल मालन में आपको बुनों से सवाल आएंगे पंका बंकरा मालन में पंका चल रहता बंकर दिया तो साड़े चौदा चकर बाद रुग गया कितन पाई कि जीरो कि पंदरा पाई मैंने बोला पंकर चल रहा था बंद कर रहा साड़े चौदा चकर बाद रुगा तो इंग डिस्पेश्मेंट क्या लोगे पाई 0 15 पाई पाई 0 15 पाई पाई 0 15 पाई किते लोग बोलता है 15 पाई 15 पाई 15 पाई 15 पाई 15 पाई नहीं मैं साड़े चौदा चकर बोला कितने बोला 15 पाई थोड़ी होगा पाई कि 29 पाई पाई कि 29 पाई दो यह नहीं पाई यह नहीं आया आए तो आएगा 29 पाई कितना है सब्सक्राइब एक चक्र में जीरो इसे चल रहा है और यह अपना थीटा है यह अपना क्या है अपना थीटा है और सुचो यह है आर्क लेंथ तुम्हें अगर पता हो तो पूरा पेरिफेरी का डायमेटर के टूपाई आर होती है सब्सक्राइब लेंद के लिए क्या दिखा जाएगा थीटा इक्वल्स तू आर्क लेंथ अरे हाना बोल आर्क लेंथ अपॉन रेडियस कोई गुरहीं नहीं है थीटा वेक्टर है और अग्लेंथ वेक्टर है यह मैगनिट्यूड है यह यह तो रिलेशन नहीं है थीटा इक कोई दिस्पेश्मेंट वेक्टर अपॉन आपॉन आप्उन आर्क लेंद को यह रेशन है लीनियर वेरियेबल का एंगुलर वेरियबल के साथ पर ये वेक्टोरिली अटेज्जड क्या ये मैनिटी उडवाइज है वाच्छुलिटी बाते हैं जो आपको आगे काम आएंगी क्या पिच्छर एकदम प्लियर है अच्छा थीटा एकोस तो आर्क लेंद अपॉन आर ये अगर आर्क लेंद छोटी कर दो और आर भी छोटा कर दो तो भी क्या थीटा वोई रहेगा तो भी थीटा मुझे लगा इंटुम्हें आया चोटी सी बेसिक बेसिक बात उताव ले जो बोला अभी फिर आगे बढ़ते हैं बिलकुल शर्मनाख बात अनै को आल ये तोग जोगा ने थीटा में पस इतनी संजाने लिए बात है वगी वेक्टार है डाय्यचन लगन अ कल और रोलेश्इज़ए य। बॉरेश्चन और दीनुरस को ता होई लगी बात य। ऑन शर्य बढ़त कोई बुरह जाएबाद है और लेंग अपान डीटियस इसका दूसरा परामिटर वो है ओमेगा क्या है में गैसे अग्वह नोट करते हैं चलो बताओ किसे ओमेगा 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 इसकी निट होती क्या होती है कि बेसिक थोड़ा सा तेज वोल दू चल देया है गा तो ओमेगा बराबर रदीन पर सेकेंड ज्यांस देखो तो ओमेगा असलिएत में अगर आपना अपना ओमेगा एवरेज की बात करें बिल्कुल वैसी बात है जैसे मैंने व्लॉस्ति की बात करी थी ओमेगा अगर इसको लिए टोटल इंगलो डिस्पेश्मेंट अपन टोल यह सो नो अगर इसका में टाइम को डिल्टा टी तेंट तो जिरो कर दू जिरो ने बिल्कुल पहला लेक्शे रेंट कर रहा होगा उनको बात याद है तो डिल्टा थीटा बाइटा बाइटा थी कोई गुर अगर आपको ओमेगा इस फंक्शन आफ 2 ट स्काहर प्लस 2 प्लस 1 पता ओ क्या आप टिटा निकाल सकते हो एग वा कि लिए तो निकाला को सब्सक्राइब निकाल सकता है यह सिंपल सी बात एक तो ओमेगा के बारे में बुलो गलिया एसे बहुत सारे सवाल में करा सकता हूं एक भी आपको करा नहीं रहा हूं मान रहा हूं कि आपको कॉंविडेंस है पुरानी कहानी इसलिए में आपको बारबर करता हूं जिसे दिन 50% से लेबस हो चुका होगा आपको पता नहीं पड़ेगा पर हो इतना ही चुका होगा खेर आगे बढ़ते हैं आई यह बहुत बढ़िया साब अच्छा ही बात अगर अगर सब्सक्राइब मनलट रेगल इसे चल रहा है विर अफ्तार से कितने हैं एक दिरता से बालेटें हुए है स्ञेस, चया होती है फिलीर है ऐसी टो है सिटा था अरक लिंप लेडियस सब्सक्राइबशे रिखनार है ओस लिख अहर फिर प्लisco Marketing है rapid DT upon 1 by R R R क्यों और आगया? constant R-land change होरी है? R-land वास्तिकत में कहा? distance travel, displacement travel rate of change of distance क्या होती है? speed that is V that is V that is V that is V then omega बराबर V मैं जानता हूं किया के relation जानते ओपर उसे P करो कि वो आया थित हो तो आर्ग लैंट अपने रिडियस से अरे नहीं आया यह यह युश्टर लिये साही है यह सही है तो इसको ऐसे लिखते नहीं है और वी क्या है अगर आप बहुत अच्छे से जानना चाहते हो तो इसको ऐसे लिखते नहीं है अरे यार मेंडिड़ ओओ ओमेगा एको सु मेंड़ीड़ ओफ वी भाई तुम्हें दू दूर तक समाझ आया नहीं आया सोच लो हम इसको एक लॉस्प्रोट के रिलेक्शन से भी लिख सकते हैं सरकल में देखी कैसे पता नहीं आप से सुना या नहीं सुना ली सोना तो सुन यह वेलाजिक्र ओमेगा किदः बाहर हुं मेंगा किदः अर तू दियान से देखे न तूदेखS ओमेगा in 2 r is V अब देखो ओमेगा किदर अरर ये से हैं और ओमेगा बाहर अगर तू बहुत ध्यान से देखो Ukraine और आर में कितना एंगल करते ना rape ओमेगा क्रॉस और क्रॉस तो इसको ऐसे लिख सकते हैं वी वेक्टर इक्वस्टू ओमेगा क्रॉस तुम्हें दूर दूर दुर समाज अलागी अपन ज्यादा इसको यूज नहीं लेते हैं अपन क्यार मुझे लगा नहीं तुम्हें आया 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 नहीं आया सोच लो ओमेगा सॉरी वी वेक्टर इक्वस्टू ओमेगा क्रॉस और अस्लिद में ओमेगा क्या है डी थीटा बाई डी टी और उसका सर्कल में रिलेशन है ओमेगा बराबर वी बाई पर यह वेक्टर रली सही नहीं, उताःणो, खिरा के बढ़ते हैं. एसे ओरिजनल तुर देखिए, यह दिर मोटा, साला तो अधिका वेक्टर बड़ा पर वेक्टर भाई यार सब ने बोला ठीक मैं नहीं बोला ठीक अगर सब्सक्राइब बड़ा जाए तो क्यों में बड़ा बड़ा वी भाई यार गुष में अच्छी चर्चा प्रल एक्टां फ्सक्राइब आओ तब ओमेगा की सब study of omega in non-circular path in study of omega study of omega in non-circular path non-k-n-o-w वाला नहीं नोन वाला तुम्हारा कोई भरुशा है तो study of omega in non-circular path जहां सी देखें माल लेजिए पटाइम होगे नहीं बाई देखो ओमेगा क्या चीजब ओमेगा सरकल में पढ़ी वाई भी पर हमने बोला तहाँ थीटा थीटा के एक जिल वेक्टर है रूज पेए पालेरें रागों पड़ने वाले हो मिवह अगर आ अगर आपने बात करें तो ठीक है ऐसा-इसा पैसे छोट बाइसे इसी का जो डी तीटा पर डीटी उता है क्या होता है उसे ओमेगा कहता है विए वेरिट्टर कोई वाली बार्द यहां तक ही बात आपन समझे कते हैं अब जैसे मान लीजिए कि अपने ऐसी बात करें कि ऐसे एक पार्टिकल है, जहाँ समझना यह अपना पार्टिकल ऐसे चल रहा है इस समय पर यहाँ पर है मेरे आपको पहले ही बता है कि यहाँ कोई आदमी कड़ा है तो इसे देखने के लिए मुंडी घुमाने की जुरत पर अगर यहाँ कोई है जो इसे देख रहा है तो क्या मुंडी घुमाने की जुरत है मुंडी घुमाने की जुरत है अगर आप बहुत ध्याद से तो आपको समझ में आएगा कि अगर यह पार्टिकल वी से चल रहा है और यह पार्टिकल ऑब्जरवर है कौन है अब जब अपन इसको माल लेते हैं पार्टिकल इसको माल लेते हैं अपन अब्सरवर तो ओमेगा ओफ पी विद रिस्पेक्ट तो ओई नथी थीटा बाइट अब बहुत लॉजिकल यह बात समझ में आती कि बाइसाब अगर यह अगल अपना थीटा है अगर यह अपना थीटा है तो यह भी अपना थीटा तो क्या यह भी थीटा यहार मुझे लगाएं तो आया पकी बात वी के दो कमपनेट करो इधर वी कौस थीटा और इधर वी साइन थीटा और वी सेंटर पता थीटा को घुमा कौन रहे गाएं वी साइन थीटा तो दूर लेज यह गाएं कहीं वी कौस थीटा ऑफ सर्कुलर वाला है अरे नहीं आया या कि मैं इसे सेंटर मानते हो इस सर्कल देखों तो कौन सी रफतार परपेंडिकुलर यह जो वंसुर्किल बुए सुख्यव टतलेंगि अरे नहीं आया अरे नहीं आया तो हमेशाद सभी वयोस्टी की दो कम्पॉनेंट करो एक प्रप्रेंडिकुलर और एक किसके प्रपैंडिकुलर उप्रपेंडिकुलर परपेंडिकुलर टू नाइन आया तो परपेंडिकुलर के दो परपेंडिकुलर लाइन करो एक वी कोसिता और है अब खुद गुद्धी से बता कि ओमेगा क्या लिखा जाएगा खुद बता वी परपेंडिकुलर बाई आर क्या है यार हा ना बोल नहीं आया तो परपेंडिकुलर टू आर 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 अरे यार हा ना बोल और इसे short form में लिखा जाता है V perpendicular by R V perpendicular by R बेसिकली नॉर्मल पात को भी हमने सर्कुलों से attach करके सीखा तो हमें पता-पड़ा कि अब वास्तविक्ता में ओमेगा इस बेसिकली V perpendicular by R मुझे लगा नहीं तुम्हें आया आया नहीं आया तो जनरल पात के साथ भी क्या ओमेगा जोड़ा जा सकता है तो ये ओमेगा डिपेंड करता है थीटा पर और थीटा डिपेंड करता है अब्सरवर पर थीटा डिपेंड करता है मुझे लगा नहीं तुम्हें आया सब्सक्राइब बात में जर्णली हम अब्जर्वर कहां पर मानते हैं सेंटर पर कहां पर मानते हैं पिर तो ये पिच्छर क्लियर होई उतार ले फिर मैं सवाल कराता हूं आपको क्लेरिटी आती जाएगी सुने ध्यान से जाने जिगर जाने मन फार या तो वेलर भाये तो अभेव पर पंडिकुलर भाई आप माली जी प्रकल को कर आ गया ऐक पार्टिकल को द्रॉक करा गया मां लो 50 मीट्र हाइट से किती हैट से 50 मिट्र हाइट से कर दिया गया बूड लियर एक ब्रॉट और यहां पर था मान लो चाली कि दूरी पर कि दूरी पर 40 मिटर की दूरी पर एक पार्टिकल को यहां से छोड़ दिया गया पूछ गया omega of the particle with respect to observer after two seconds omega of the particle with respect to observer after two seconds, omega of the particle with respect to observer after two seconds, omega of the particle with respect to observer after two seconds. कर सकते हो, तुम लोग करना ही ही है, वी पर्पेंडिकुलर भाई यार, कुई रोकेट साइंस नहीं है, तुम लोग कर सकते हो, वो उनर, वो कावलियत, वो इंसानियत, वो हैवानियत, वो दरंदिगी, वो गेंडापन, बोलो, 8 by 25, मुझे अंसान नहीं पता, वो दुमारे सामने बना है, वो पर्पेंड़ दो सेटिड़ बाग गिर किता जाएगा, चाहाफ जी टी स्कॉर, हाफ दस इंटू टी स्कॉर, इस 20 मिटर, नहीं आया, और रफ्तार भी हो जाएगी 20, रफ्तार भी हो जाएगी 20, जहां तक मैं समझ पहा रहा हूँ, क्या रफ्तार हो जी टी, अफ्तार हो जाएगी 20 मिटर, तो यह हो जाएगा 30 मिटर, कितना, 30, यह 40, यह ऐसे होगा, ध्यान से देगो तो यह 30, यह 40, तो क्या आर हो गया 50, आर हो गया 50, और ध्यान से देगो तो यह 37 डिगरी, यह 53 डिगरी, इस 20 का इ अरे नहीं आया तुम्हें दू-दूर तो कुछ भी समाया अरे कभी तो हां ना बोलो अरे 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 पका कितना अंसर आया आट बटे पच्शेश और देख नॉर्मल सवाल है कोई रॉकेट चाहिम नहीं है का गन्ट फ्यूज मत हो यहां सुन। मालने एक पार्टिकल वो पुजेक्टाइल से फेक है ऐसे 45 डिगरी पर विलाउस्ती है 100 रूट टू किती है 100 रूट टू 10 रूट टू ले लो 10 रूट टू ठीक है जहां से फेक है महीं पर अब्जरवर है पार्टिकल लुज अंच्छों माँ परिटीकल विड्र Τू प्रेस्ट जग को प्रेस्ट जग को डिगर को बाächlich षित है पिलू है when it is at the highest point हाँ भई simple है इत्ती देर क्यों लगाई यह ऐसे जाएगा ना तो इस समय रफ्तार कितनी होगी दस अर कितनी होगी यह अपना आर होगा यह अपना कोई छोटे तरीके से कर सकते हैं नहीं करना तो पड़ेगा तो र बाई 2 कितना है UX UI 10 इंटू 10 बाई 10 अरे 10 आया र बाई 2 कितना है UX UI बाई जी लिख सकते हैं न और हमेच्च क्या है UI स्क्वाइर UI स्क्वाइर मतलब 10 का स्क्वाइर 100 बटे 20 पांच बोलो गिलिए रहे क्या तो दस और पांच पांच कॉमन आ गया फाइफ रूट फाइफ अरे कितना है यह है फाइफ रूट फाइफ और यह टैन है और यह एंगल फॉर्टी फाइफ नहीं है भाई साथ अब कन्फ्यूज मत हो ना यह एंगल फॉर्टी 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 है तो साइन थीटा की वैल्यू है रूट फाइफ स्वरी टेन नहीं टेन वन भाइ रूट फाइफ अरे हाँ ना बोल भाइ फाइफ रूट थ्री का अंसर आया टू टू भाइफ का फाइफ रूट फाइफ होगा है फाइफ रूट फाइफ रूट फाइफ तो कितना है फाइफ रूट फाइफ नकर मरी गए तो दस बटे पच्चीस दो बटे पांच दो बटे पांच अब एक बताओ यह सवाल कोई कंसेप्ट है या यह कैल्कुलेशन है कॉंसेप्ट तो ओमेगा बरावर भी पर्पेंडिगुलर भाई आ रहे है वैसे सो दो सो कड़ो उसमें क्या है उनलोग गिसते रहो और गिजाओं की आगे बढ़ जाओं अरे बोलो पकी बाई एक थोड़ा से स्टेप हाय रहा उसमें भी ऐसी कोई खास बात मेरी बाद ध्यान सुन तुम्हें सवाल समझ नहीं आया है आया की नहीं आया है अब मेरी बाद बहुत जहां सुन टू बाइ फाइफ 10 बाइ 25 अगर सोच जित्ते भी दोनों सवाल मेंने भी करेया जो में अब्जर्वर रेस्ट पर था की चल रहा था मालों अब्जर्वर भी चलने लगे ऐसा भी तो सकता है कि उधर कार इधर कार उतरों कॉमन सेंस समझ में आजएगे कि है क्या मान के देख कि मालों यह पार्टिकल और यह उब्जर्वर है बुलो गिया मैं तो कि रहा है दस मीटर पर सेकेंड से कितने से दस से एंगल बना रखा है 53 डिग्री और मैं कह रहा हूं कि ऑब्जर्वर इदर चल रहा है और यह एंगल है 37 डिग्री और पांच मीटर पर सेकेंड से और यह दूरी है 10 मीटर कितनी है 10 मीटर आप से बुलो जाएं ओमेगा और पार्टिकल विद रिस्पेक्ट टू अब्जर्वर तो क्या करोगे कॉमन सेंस से पहले आंसर बताओ तुम लोग तुम बता सकते हैं कोई खास बात दी है अगर पार्टिकल भी अब्जर्वर भी चलने लगे तो ओमेगा कैसे लिखेंगे अगर पार्टिकल भी सॉरी अब्जर्वर भी चलने लगे तो ओमेगा कैसे लिखेंगे बोलो बोलो अरे बोलो भई चलो पिदर दो क्या दस का इधर component कितना है छे इधर कितना पाँच का इधर कितना चार इधर कितना तीन ये तीन और छे का घुमाने में कोई रोल अरे हाँ ना बोल इस पर बैठके देखो तो इसकी perpendicular अफ्तार कितनी है बारा इस पर बैठके देखो तो इसकी परणुलर तक इन नहीं है बारा इसको घुमा रहा है अरे नहीं आया तो मैं दूर दूर तक समाच घुमा रहा है कि नहीं गुमा रहा तो ओमेगा की वेल्यू क्या हुई बारा बटे यस 1.2 रेडियन पर सेकेंड कोई गुराई यार मुझे लगा नहीं तुम्हें आया सीखने ला एक बात के वेगा का रियल फामुला है वी परपेंडिकुलर रिलेटिव बाई आर वी परपेंडिकुलर वी परपेंडिकुलर तुम्हें दूर दूर तक कुछ भी समाच अच्छाया वी पर्पेंडिकुलर रिलेटिव बाई आड Constraint से एक अच्छा सवाल बता देता हूं Constraint से एक अच्छा सवाल बता देता हूं ध्यान सुनना याद कर ऐसा सवाल Constraint में कराया गया क्या ध्यान से सुनना यस सर के लेसी पता है इसे साथ दस मिटर की लेंध है ये वाला पॉइंट अगर दस मिटर पर सेकंड से भाग रहा है तो वाला कितने से भागेगा बोलो पता सकते हूं क्या कराया था पर उसने पूछा वाट इस ओमेगा ओफ ए विद रिस्पेक्ट तू बी वाट इस दो ओमेगा ओफ ए विद रिस्पेक्ट तू बी नहीं आया तो बी की रफ्तार कैसे लिख रहे थे कुछ यहाद है क्या विलॉस्टी अलॉंग दूर्ट सेम हो नहीं बनना कर रॉट टूट जाएगी तो दसका अगर आप हम भ्यान से देखे तो यह त्रेपन तो यह भी त्रेपन क्या इधर छे तो क्या यह त्रेपन यह से थीज तो क्या वी कॉस्ट टी सेवन फोर वी बाई फाइफ इकोस टू सिक्स यार हा ना बोल तो वी की वैलिव आई थी फाइफ जा फिटी सेवन पॉइंट फाइफ कितनी आई यार मुझे लगा ने तुम्हें आया या पंद्रा बटे दो जो आपको मानना है मान लो कोई बुरह वाली बाद नहीं पंद्रा बटे दो में ज्यादा खुश हुए लोग किवार बाद इधर देखो तह थे हैज़ा को फंद्रा बटे दोका इधर कंपोनेट और इधर कंपोनें ने ऐसे स्मृनेटी से समझें इस दस पर बेटकर इसको देख रहे हैं तो V perpendicular relative, 8 और 9 बटे 2 से ही मतलब है, 8 और 9 बटे ये जुड़ रहे हैं की घट रहे हैं, जुड़ रहे हैं, घट रहे हैं, तो मेरे हिसाब से answer आएगा 8 प्लस साड़े 4 यानि की साड़े 12 बटे 10, 1.25 radian per second is the correct answer, 1.25 radian per second is the correct answer, यार तुम्हें नहीं आया, आया की नहीं आया, कोई व्रहे वाली बाद, कभी तो हाना बोलो, अरे पक्की बाद, सोज लो, और कराओ समझ आया, आया क्या, अरे पक्का, बेसिकली अगर पार्टिकलर और अब्जरोर का पाथ सर्कुलर ना हो, कुछ भी हो, तब भी हम ओमेगा निकाल सकते हैं, और ओमेगा होता है डी ठीटा बाटी और उसका फर्म सकते सब्सक्राइब कर सकते हैं, और बेसिकली बाते करों, यह तो बहुत अलग टाइब कि बाते हों, वह अगर यह इन पर सब्सक्राइब, आप ने बोला ठीक है, पहला है, बताता क्या है, आप एक सकंड में इतना एंकल ट्रेवल कर रहे हो, नार्मल इंडस्टी एक और तरीक से दिये जरता है जिसे बोलता है आर पीम क्या बोलते हैं कई पर आपको आर पीम डी गिवन होंगे ओमेगा की बजय तो आर पीम क्या होते हैं रिवोलुशन्स पर मिनिट यार हाँ ना बोल आर्पी एम सब्सक्राइब मेरी मशीन चल रही है सो आर्पीम पर आपने देखा हो तो ऐसे कारों में भी लिखा आता है इत्ते आर्पीम का टॉर्क है और यह है अरे हाँ ना बोल भी एच पी सुना है इत्ते भी एच पी कि एच चोड़ो उस पर तुम लोग तो साइकल वाले सब्सक्राइब मातलब में 100 चकर करूं कितनी देर हैं एक लिवना किया होता है रेडियन पर एक चकर 100 चकर का मतनब 100 इन्टू टू पाई कितनी देर एक मिनिट तो 100 इन्टू टू पाई अपॉन साथ क्या हुआ हुआ तो अगर कभी भी nrpm दियो तो हुमेगा क्या लिखा जाएगा 2 पाई n by 60 तुम्हें नहीं आया 2 पाई n by इसे रखने की जरूत है समझने की जरूत है इसे कॉमन सेंस आरे यहां ना बोल यार कभी बोला जाए कि फैनीज रिवालिवेट दिस आर पीम तो अपने को में का निकालना बड़ी बात कोई कश्वाली बात लिख लो बहुत छोटी सी बात है अपने को आनी चाहिए अच्छा ओमेगा से ही क्या टाइम पिरेट जुड़ा हुआ होता है अच्छा ओमेगा से ही टाइम पिरेट में लगया है एक चकर ना टाइम पिरेट है समझ जाओं कि समझ आगया है अरे हां ना बोल्या ओमेगा क्या होता है डी थीटा भाई डी टी अगर में डी थीटा को पूरा चक्कर लेलों तो क्या टू पाई अगर डीटी तो क्या आपने आप टाइम पिरेट बन जाएगा तू पाई भाई टी अरे अग्यों सोचने अगर डीटी जागो पूरा चक्कर लेगा टू भाई तो टाइम पिर डीटी टाइम पिरेट हो या ना अरे हां ना बोल है अगरी शकल देखके लग रहा है तुमने कभी नहीं सोचा ऐसे कई लों कि रहा है बज़ कुन से चला फॉमला भी पहली बार देखा है है ना फेले भी देख रहा है ना तुमने कोई खास बात अब बैसे इसकी जाहर सवाल इस तरह ये जो आते हो रिलेटिव वाले वो अपन महां ग्रेविटेशन वगेरा आप में करेंगे बाट फिर भी अपन एकाद कर दालते हैं माल इसी अपनी हारते है अर्फ क्यास में से एक सट्रलाइट घूम रहा है वो सट्रलाइट का टाइम पिरड़िये है और दो कर लो लो मरो दो सट्राइट ऐसी घूम रहा है ठीचिक बोलो क्लियर याड घंटे हो रही है अभी सेम लाइन पर ऐसे देखा अरे नहीं आया वापस ऐसा कब होगा सवाल इसमन्नी आया इसका टाइम पिरोड है आर गंटे इसका टाइम पिरोड है बारा गंटे बोलो क्लियर है वापस यह से कब होगा जब एक दूसरे वाशी देख पाएंगे इसे छे घंटे ले इसे गंदा सा लेते हैं जज घंटे पहली बार ऐसा काब होगा बाईचा आप कल्पी उगों को चल्देंग से कद्गरों पहले आपने एक काम करते हैं सवाल समेदे हैं कुछ नहीं करना है इस पर बैट जाओ तो यह वापस एक चकर करके ही आना इसका बैटने का मला इसका omega relative अगा रिलेटिव इसका omega relative अरब आईचा तुम्हें नहीं आया नहीं आया नहीं आया तो इसका ओमेगा कितना है तो दोनों ओमेगा रिलेटिव ली प्लस होंगे माइनस होंगे प्लस मैणस ती कोसु टू पाई by ज को सिसक्स माइनस टू पाई बाई इन टू पाई टू पाई मर गया साथ मटे चार अन्दरा अरे आज पहली बहुत तुमेद को समझनी आया हमने क्या लेगा टी वराबर 2 पाई वाई Omega relative Omega अरे नहीं आया नो आँ तो मुझे लगा हिसन абंत जमें आया आया नहीं आया सोच अखर दोनू उल्टे चलते तो अ наж draft तो क्या अग्व से प्लस हो जाता क्या हो जाता था जबाओ पंचवालों आते है'm अंदर वाला मैं ते चल रहा है कौन जली ली घूम रहा है यह जब इच्छे गंटे में पहुंचेगा ना वापस यह आ जाएगा तो दस गंटे वाला बाप रहा है यह होगा अरे आ बोल यार वह यह होगा कोई बुरह वाली बाद अब देना दूसरी जब एक तकर अलेगा त अग्ले चार घंटे में यह ना यह कहीं होगा अ 걸े लगाएं तुम्हें आया अब आ देख्छ दोनों पहस आ रहे हैं रहें न 10 को यह कहीं पंद्रा पे वह हैं लगा नहीं यह नहीं यह नहीं आया तो करना तो और पैपै करूं बहुत अच्छी सब्सक्राइब कली में वो देख रहा था नेट जी ओ पर मंगलियान पर पूरी तुमने देखिए कर दोक्युमेंटरी मालो की बाइसाब यापकी कोई रॉड है क्या है कोई भी रॉड एक चुली वैसे रिजिट बॉड डायमिक्स पर इस इस रॉड जिट बॉड रोटेशन जैमाइब पढ़ाता हो न तो जो जब बाड़ी में हो लाऊ वह भी थोड़ा यहीं एक्स्पेंगर देदें कोई खास ने खुर ली जामने अगर उसको इसे रिया मालों में व्मेगा से घुम्री किते से उन्हें यह इसका पॉइंट रिया मैं तो किता है यह दूरी पर यह दूरी आल है लो गलिया यह जो भी तुम्मे ले ले लो उसम ऐसे फर्ग निपड़ता अगर आप द्यान देख अगर इस प्यार उम्मेगाइं डॉट सब्सक्राइर णरें नियुमारी एग सीणपन सर्फ 10 नियुक्त भी तर्फतार मिक्सित आटी अँब कितनी है और इस मिंद्ध्स अ करुगा आप ध्याद गें प्रबेदिफिल स्यप्टाइब इस प्रेटिफिलर कोई प्रेवाई बात बड़ी ऐसा कि में गविद रिस्पेक्ट्ट तूसी औमेगा एल वाई यार्वाइड यारा ना भुल्ट वटेज ओमेंगा उफ एप्ट वी एक यह थो सबती है जिए के इस अब्रेटिव सब्सक्राइब अपर इनके बीच दूरी क्या है अरे कोई भी पॉंट ले लो ओने का या याएगा कोई भी पॉंट ले लो टेडिए बॉटी है मैं तो किया भाग कोई भी डिस्क ले लो कुछ भी ले लगा है को एसे यह point A, अगर यह system omega से घुम रहा है और यह point B है, इसके respect में तो सब omega है ही, पर किसी एक पर बैठके देखोगे, तो वो भी? तो यह rigid body है, अगर मैं rigid हूँ, तो मेरे ऐसे की point के बीच की दूरी change? ने भी अपन rigid body है क्या? रिज़ट बॉन्ट का उती सर यहीं नहीं पता पर देखोगी पर पर बाद रिजिट बॉटी क्या होती है इसके दो पांट के बीच की दूरी चेंग? नहीं आया? पहली बात और यह खास बात कि रिजिट बॉटी के किसी पर बैठका सुस्क्राइब थे आपको देखोगी तो क्या ओमेगा सेम होगी? यह बाद तब भी सही है जब आप A औ और रोटेशन प्योर रोलिंग करेंगे है यार हाना बोल तो चलेगा भी सही और घूमेगा भी सही तब भी आप कोई भी पॉइंट डिलो P Q R S कोई एक शक्वाली बात सेंटर ओमेगा ओफ एस विद रिस्पेक्ट टू आरे ओमेगा अरे यार बोले तो प्रूव करेंगे बता दूँए थोड़ा चोड़ तुझे भी वह नहीं आता मैं तो इतना सम्झाना चाहरा हूं अभी रोटेशन माज़ेंगे डोल रहे हैं अभी से इतना समझो कि अगर को कोई भी घिजट बॉड़ी है कोई भी ठेट बोल पारद के वाली प्रूं K विच ए ओरिखेंट चेंज सेट जाल मुझे लगा पंबाव सारी करेंगे बन वास्तविकता में अमीक सोड़ेंगे हैं पर दो जो मैं बोला चमका उतार ले इसको और अब भाच्छा में लिख ले जो भी लिखना हो चल मैं तुझे एक क्लासिक सवाल करा था हूँ उतार लेगे तुम लोग ने चलिए अच्छी बात पूसता हूँ माल लो इसे माल लो एरिजट बॉनी है एक राण है ऐसे आप ओमेगा से घूम रहे हो यह ए और यह बी वोटिट जाए के लिए क्या भी घूम रहे है एक लिए भी अच्छा मेले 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 अच्छा एसे जूला है वो जिस पर आदे घोड़े हाती लगे होते हैं बैठे हों में जरूर यह बालक यह सुंदर कन्या तो जाहिट सी बात है कि तू बालक अगर तू बालक है तो तू सुंदर कन्या को देख रहां वो बले देख ही ने दियो पर अपन तो यह हमारा जन्से अदिकार है जन्से अदिकार है यह तूमारी जन्से आदत है बदलो वेटा सब बदली सर्फ में तो गड़के जेखता हम आज कर दो खुश्मदो सुंदर कन्या की बात हो रही है क्या केता हो यार अपना भी कोई क्लास है क्रासा में तो यहां बिचारी है तो भाज सब आप उसे दे अपतनों अब भाश्त भी में गोड़े बना आश पर को इन तो क्यों छक्र कारता है तुमारे कई तुम्झे अब वह टुमारे रहा है मेरा डाउट पूछ रहूं है इस डाउट बुलो यह जोड़नो को बच्चा मेरे पास या है सरी ओमेगा आफे रिस्पेक्टू भी तो मेगा है फर्चे जाने गोड़े पे बैठ के देखता हूं तो मुझे तो वह ऐसे ही रुख दिखती है यह मेरा डाउट है सवाल बना के डाउट लिख लो फिर सॉल्यूशन दिखेंगे पर जब प्रक्टिकली हम जूले पर बैठ के देखते हैं तो हमें पास वाली लड़की रेस्प नजर आती है और किसी और को देख रही होती है चलो मैं समझाता हूं अच्छे से तिरे सपना पूरा करता हूं मैं आजा जली जली फिटाक से तू आजा एक कोई भी गेनटाइब तू आजा जली जली अरे फिटाक से आए पिज एक समझने में इदर आजा तू तू बालत नहीं मैं देख नहीं तो पोल है क्या है तू तू सुन्दर कन्या है तेरे अटिट्वड तुछे देखना मेर को बिल्कुल नहीं तू अब अधर देखना है तू अपने गोड़े पर पठी हुई है अब मैं इसको देख रहा हूं हा ना बोलो याँ अब मालो की जान समझना है अम मला मैं मैं जो गोड़ा है मालो एसे मै अएसे पाघ़ा हूं आज आएसे देख पृश ऑसो तू अब मालो के मैं थोड़ा से इद्रा और एसे खुम देखना है मैं है च्टप और त्वह ंगम होगम चोटा सर्कल छोट़ा हुड़ा जो इसदे रहाजा है अब Kings Raad अरे चले इदर देंगे ना क्या मुझे ये दिखती रही मुझे ये और मुझे रेस्पर भी लगी कोई बुरे वाली बार चल वापस आता अब ध्यान समझना जब मैं पहली बार ये चली तो जब मैं चला मैं कैसे चला बोलो क्लिया रहे तो अगर बहुत ध्यान से सोचे ना तो इस प्रैक्टिकल सिचुएशन में मैं ऐसे था और जब वहाँ पहुँचा तो ऐसे हो गया मैंने दो तरीकी की रोटेशन करे जूले पे आप दो तरीकी रोटेशन करते हो क्या आप खुद की एक्सिस पर भी घूमते हो अरे जब मैं ऐसे आया तो ऐसे तो घूमा ही घूमा ज्यान सोच तो मैं ऐसे भी तो हो गया अरे यार मुझे लगा ने तुम्हें आया मतलब मैं असलियत में जब जूले पर जूलता हूं तो हुक लगा होता है उपर उसके अबाउट में ऐसे ऐसे भी करता देता हूं अब मेरे हुक को फिक्स कर दिया दिया लड़की मेरे का और जल जिए चकर काटा अरे यार, चकर, काटा की नहीं काटा, काटा, अम मैं बोल सतन, क्यों चकर काट रही भई, अरे हाना बोल, जो फिजिक्स वाली सिचुएशन है, उसमें ये माना गया है कि जिदर सरे उधर ही है, अरे यार, नहीं आया, और प्रेक्टिकल सिचुएशन पे आप एक रोटेशन कि वजे से आपको वो रेस्ट में, अरे मुझे लगाए नहीं तो मैं आया, कुछ समझ, आया, आया की नहीं आया, तो ये भी सही है और ये भी सही है, और ये रेस्ट में इसलिदें जराता है, बिकॉस, अब्सर्वर इस अलसों रोटेटिंग अवाउटेटिंग अटेशन जैसे सर्मा अर्थ में हो रहा है, कि अर्थ अपने अक्सिस में भी घूम रही है, और कि उसी अक्सिस में भी घूम रही है, ये रिल्टी है, अजय में वो सुलमर आया, तो मैं नहीं आया, अपनी भाशा में लिखो तो इंचाला इन चो लिखनी है, और पोल कैसा लगा है? हां एक्साइस्ट्री लेवल टू प्रेश्ट नमर एक दो दो डाउट है यह कौन से सवाल है एक्साइस्ट्री लेवल टू का प्रेश्ट नमर दो मुझसे पूछा जा रहा है क्या मैं बता दूँ एड डिस्ट्स एल इकोल्स तो 400 मिटर फ्रम ट्रेफिक लाइट ब्रेक्स और अप्लाइट तो लोकोमेटिव मुविंग यह शाइद पहले ही रुख जाती है यह फ्रम प्रेक्टी लिह YouTubers गमें बख्रिकाट है ना प्रवर ग कि उसको पहले ही अ कंचले टाइम दिया होए न उसके पहले ही रुख जाएगी तो बस तोने क्या फूर्थ वोई घिसना है इसमें घिस लेते हैं अरे बात नहीं जानते नहीं के तुम मेरे को सर हाँ वई जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जीवल में पढ़ाई का बहुत महत्व है बिना पढ़ाई के जीवन अधूरा है ऐसा मुझे लगता था अब ऐसा लगता कि पढ़ाई कित्ती भी करो कभी भी खतम साला बच्पन से गराले बेकू बनाते हैं बोड है दस्वी बस ये पार कर ले फिर क्या है क्या के तो यार है की नहीं साला फिर बोले के बार भी हो बार भी कर ले तो बोर्ड में अच्छी पर्चंटेज दियाएगा तो फिर तेरे को कोई तखलीव पिर साला सेलेक्शन के लिए तुमें डाल दिया पिर साला कोले में चलाई नोगरी डूंडले अब धंकी पिर पर्दे रो जीवन बार शाला जीवन बहुत कटिन वटन नहीं अच्छा है इसी कोई दिक्कत वाली बाद तुमारा जीवन बहुत कटिन है साले है ना रोज पतर दो उड़ते तुमांके साले ना लाक रही है आप लोगों को जेलना सर किसी पतर दोडने से कम है सर विद्वेट गंटे साला कुछ नहीं पसंदा रहा हो तो भी साला बैठे रहते हैं साड़े चार गंटे पांच गंटे रोज बैठते हैं और आप जैसे कूछ देखते हैं है ना बल बदे ना कुछ हमारा सोल हम को जैसे को देख रहा है जो वारे कोई यह देखो पीछे आले ही है तू इंकलाइन अलो तू इंकलाइन प्रेंस ओ एंड ओ भी है वी इंकलाइशन विद होरिजोंटल 30 डिग्रेंट 60 डिग्रेंट इस्पट्टिवली अरे बात नहीं इसा जेए में ब्याए हुआ है जेए काई सवाले शायद दसनंबर सब्जेक्टिंवें इसा सवाल जही में आया हुआ है दसनंबर सब्जेक्टिंवें आप 37 एर्स की बुक कर आओ है उठाओ लिए रही है रही है वैसे मैं वी डबल अपके पास होनी चाहिए अरियंद की लेंगे किसी लेंगे अरियंद की तो अगर ताइम मिला तो म पर हो जाएंगे उसमें कोई दिक्कताली बात नी हो थी क्योंकि उसमें बेसिकली सब कोर्स का ही होता है अरे हैं कि नहीं यार तो जो पुराने सब्जेक्ट वे अच्छे सवार अगर टाइम मिल जा रहा है तो उसको करिये जरूर है ना 30 डिग्री यह 60 डिग्री बोलब लिए अब उसमें बोला कि हम कितनी हाइट से फेक हैं कि यह से जाए मतला ऐसे परपंडिकुलर जाए तो ऐसे भी परपंडिकुलर टकराए और यहीं क्या रहा है ना हो अब उसमें रफ्तार किती थी 10 रूट 3 और यह कितना एच और यही तो निकालना है शायद इसको इंक्लेंट प्रेंट से कर सकते हैं कि आजसानी से यह देखना तो माल लो ऐसे टकरा रहा है कि यह एक तो कोडिनेट सिस्टम से करेंगे वह पर शायल दंबा होता ऐसे चोटा हो सकता है कि यह देख लो बस ऐसे करने से होता है कि कैसे करने से होगा ऐसे करूं कि छोटा होगा है किसी ने करा हो तो ऐसे किसी करा है ऐसे ऐसे करा है चोटा होगा बड़ा होगा है चोटा ह तो यह बहुत ध्यान से दो ते इसके इंकलाइन प्टेंट पीन पर एक रहे हैं यह 30 डिग्री यह 10-3 है तो इतो 10-3 रहेगा गर इसके इंकलाइन को देखे तो और यह वाला इसको X और इसको Y है न इसको X और इसको Y पर फिर वह पर देख के चलो ठीके मालने देक्ट है तो तो मिली गई न फ्राइन सिए सब्सक्रम ऑनला गर डोला कि are real तो गलाविस्टिक डेरेक्टब तो पता है नब इस समय अगर अफतर दिए है ये अंगल कितना है 6 ये अगल सब्सक्राइब दियांसे देखो इसे अफतर को बीडाइश बंद देख हो मैं को चोठा तरीकाउ तो पिर देख लेंगे ये वीडाष है ये अपन ने है तो ये तो यह कितना है 30 अर भी गलत तो नहीं बोल रहा है तो इसकी और लफतार इधर अच्छा यह 30 तो यह भी 30 तो यह कितना 60 अरे हाना तो बोल मुझे लगा नहीं तुम्हें आया आया नहीं आया और सिंपल सी कुछ भी खेल कर लेते हैं जो आपको अच्छा लगे यह 60 है तो बाद़ी ता 5 रूट 3 इकक्वस कौस 60 वी डैस वी कौस 60 कौस रटी के लिए हर लिए हमा में तो रूट 3 रूट 3 को मानतेगे रभी डैस कीे आया लिए अगर वी डैस किए तो इसे 5 में जो रुपतार आई वो कितनी आया कितनी आई 5 और वर्टिकल में दर कितनी थी ये थी 5 रूट 3 ये थी 5 ये क्या हुआ है मैंने कुछ गरबड करी क्या कहीं मैंने कुछ गरबड करी कहीं कहां 15 होगा ये 10 रूट 3 है ना ये 60 है ना तो 10 रूट 3 को 60 आएगा ना नहीं 10 रूट 3 साइं 60 तो 15 है कितना है हां बड़ बड़ कर रहा तर 15 और इधर अफ़तार कितनी है 5 तो कोडिनेट आगे ने इसके रिस्पेक्टर में तो बचा ही किया सवाल अरे यार नहीं आया कैसे आया य कोडिनेट चिंपली य बराबर अगर अपन बहुत ध्यान से देखें तो मिन अफ़तार वर्टिकल में कितनी है वाइ 5 और उपर कितनी है 15 तो वी स्कॉर 5 स्कॉर माइनस 15 स्कॉर रिक्वस्ट नूट टू इंटू माइनस 10 इंटू एच एच या हीट है अरे कभी तो हाँ यह इस ज़ेश जो भी मानना है अरे यार मैं अकेला ही सीख रहा हूँगा सोज लो तो जो भी वैल्यू है कितनी है 25 स्कॉर 15 कितना होता है 225 में 25 कितना माइनस 200 तो माइनस 200 इक्वस टू माइनस 20 इंटू है ह कि लिए यह कितनी है एच कि लिए दस तो यह 10 आगे है बाई साब अब मेरे हिसाब से अगर यह 10 आगे है और यह अपने को पता है तो इससे तो पता पड़िया है तो सब कुछ अपने को पस अब क्या बचा निकालना कहते है तो देखो अज़े टाइम आफ लेट निकाल लोगे गया और यज़े टेल सींपल है रफतार अगर आपनी 5 है माइनस 5 जैनी तो माइनस 5 ईप्छे बंद्रह माइनस 10 इंटू टी अरे यार तुम्हें नहीं आया तो टाइम आफ लेट कितनी आई बाई सर देख लो क्या अंसर दो सेkęंड है तो दो सेकेंड आगे time of light और क्या क्या पूछा है देख लो velocity पार्टिकस चाहिए रहा हूं जैड सी बात है तो निकाली चुके अपन वीड़ेश कितना है या 10 और क्या क्या पूछा है vertical height h of 3 maximum height from o o का है यहां से अच्छा यह कैसे निकालेंगे यह वाली height अच्छा यह वाली height h तो यह अपने को 30 दिया है और यह अपने को 60 दिया है तब मैं geometry लगनी होगी काही नहीं का ही यह height कितनी है 10 को यह कितनी है यह h plus 10 है ना यह तो और यह range अपने को पता है दूरी पता है न x अरे X तो पता है ना X कैसे पता है X अपने को पता है इधर अफ़तार कितनी थी है अरे मैं आके लाई सीख रहा हूँ या कितना है तो 5 root 3 इंटो time कितना है 2 तो 10 root 3 हुई ना ये तो ये 10 root 3 तो देख ये है H plus 10 तो 10 60 equals to H plus 10 upon ये और 10 30 equals to H by ये और इन दोनों का समोशन किया है एज निकला आएगा क्या निकला आएगा और पैपै करूँ सारे पाट हो गए और छोटे से भी कर सकते हैं वैसे ये भी छोटा ही है बड़ा क्या है इसमें और को छोटा कर सकते हैं देख लो कोई short trick inclined से मेरे को लग रहा है अच्छा तो छोटा करा है कैसे करा है अपर इसमें क्या छोटा करो मैं सुझे है दो लाइन में हो जाए मुझा आजा है चला ठीक है हो गया ना हाँ बोलो हो गया क्या चौटा पांच वा पांच वा चटा सोच लो चटा कितना 36.1 आ रहे है तो कोई बात नी ठीक है फिर अब ठीक है इतना तो चलेगा ना पांच प्रसंट का एरर इधर दर हो तो परिशान होने की जरत बाजो चटा साथवा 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 आटवा काम कराए आटवा नाइन सोज लो नाइत मैं कई बात प्रसंट टान एलएवा इलएवं मैं पटना पड्याइगा अप्रस तो ब हो उपरेंजिट हिसी ठीक हिवा स्ट आप होन तर अवा संट विचाएर इंयन अपर बॉर स्ट। an incline of 37 degree which starts from the ground at the bottom of the wall the line of greater slope of incline lies in the plane of क्या हुआ इसमें ये सवाल है मैं रिसाब से तो ऐसे पेगो तो इसमें प्रभणी लोग इनना ची तो में क्या बता हूँ इसमें में क्या बता हूँ भाई यहाँ पर एंगल पता पढ़िया रहा है विलोस्टी का कभी तो हाँ ना बोलो इंगल प्लोस्टी पता पढ़िया ना तरिके बारवा डाइग्रम देखके छोड़ दियो होगा ये ध्यान से देखो तो यही सवाल है इससे आसान है क्योंकि दोनों तरफ पहंता लिए अगर तुम ध्यान से सोचो तो यही सवाल है और इससे आसान सवाल है क्यों क्योंकि इसमें एक तीस से साथ है उसमें दोनों अरे नहीं आया नहीं आया तो डारेक्ट हो गया उसमें तो रेंज ही हो गई जो भी अपनी औरिजिनल तुम्हें नहीं चमका में क्या कह रहा हूं या या असान है बाहर वाद तेरवा तेरवा अरे काम करा है अरे तेरवा अरे फूर्टीन फूर्टीन का अंसर नहीं आ रहा हूं जो पढ़ लेता हूं करना पड़ेगा पूरा हूं मिलके करते हैं फूर्टीन आई है मिलके करते हैं सब लोग शाबाश मेर लाग मेरे पीले मेरे लीले मेरे एंबो मेरे केंडे ऐए क्या करा है कौन बोला है सालाँ the river has a width D a fisherman is in no boat crosses the river twice during the first crossing his goal is to minimize the crossing time crossing time time first time simple D by BBR the minute time other time equals to time equals to during the second crossing his goal is to minimize the distance that the boat is carried downstream in the first case the crossing time is t-naught is coming like t-naught is basically d by vbr d by during the second crossing is goal is to minimize the distance that the boat is carried downstream is that is that the boat is carried downstream is that is that the boat is carried downstream is that is that is that is the case if you are carrying down stream to minimize time for the time it means that is the case in which the vbr is small from vr which i understand that he said that we have gone a bit of downstream so do we have to minimize that yes sir remember two cases for minimum distance between two cases says there in substance which won directly here from instead isn't here agnerica right so I am afraid that during the second crossing whose goal is to minimize the distance that the boat is carried downstream if downstream bone is sticky and the distance is minimized हुई है तो मेरे हिसाफ से वहला केस है जिसमें VBR is less than VR पर कि दोनों केसे में sin theta is छोटा वाला अपान पर इन दिस केस क्या VBR अपान वी यार इसे आंसे निकाल के देख लेता हूं देखते हैं क्या होता है पर अगर ऐसा हुआ करता था तर वो याद कर इदर अपना VR हुआ करता था यह अपना VBR हुआ करता था यह अपना एंगल थीटा होता था मिनिम्मम टाइम के लिए sin theta equals to VBR upon VR अगर आप जहां से देखो जो टाइम लगेगा वो टाइम 3 T not असलियत में होगा D by VBR cos theta oh yes or no D by VBR cos theta cos theta की बाते में देखें D by VBR इस T not T not को मार दिया 3 equals to sec theta 3 equals to sec theta पूचा कहा है सवाल में पूचा कहा है अच्छा तो sec theta की value आ गई तो sec theta की value अपनी यह है से शेख theta क्या होता है high pot news by base अरे यार हा ना बो high pot news क्या है अरे सही तो बोल रहा हो यार है ना तो sec theta के लिए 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 अपन base, base क्या हुआ under root of VR का square minus VBR तो में दूर दूर तो कुछ भी समझ अब पूचा क्या है और क्या निकालना है तो इसमें VBR भी तो variable आ रहा है अच्छा VBR के लिए रख दो T not by D D by T not तो VBR के लिए तो रखी दो तो 3 equals to VR upon under root of VR square minus VBR के लिए कितनी है D square by T not square बते कि रहो सब तो रहाए ले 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 तो क्या 9 हो गया ये root काया दो गया अरे कभी तो हा ना बोलो तो VR square के लिए निकला है क्यों उसकता हो answer नहीं आ रहा है इससे तो तुमने ही तो बुला इससे answer आ रहा है यार मैंने वाला case ले तुम क्या गदे हो क्या बिल्कुल यार तो दूसरे वाले से आ रहा होगा answer उससे भी नहीं आ रहा है और करना दो यह है और और क्या करोगे इससे क्या रहा है इमें देख लो ना 9 vr square minus 9 d square by t naught square equals to vr square तो 8 vr square equals to 9 d square by t naught square तो vr की value कितनी आई d by t naught 3 by 2 root 2 पीछे क्या दिया है तो यह सही है सही कर दो सही कर दो इसको देख लोगे calculation error नहीं करी हो कराई नहीं सवाल करे होते तो पता होता नहीं कुछ है कर दिया सही तुम दोनों मुझे phone कर रहे थे किस वाज़े रहे है कौन सा 8 कहां से पीछे क्यों जा रहे है बबन अब पार्टिकल मुझे कॉंस्ट स्पीड यु अलाउं दो कर वाई को सु साइने इस दिवा इस इस को बता क्यासे कर सकते हैं कौन सा तरो याद कर एक चीज़ सिखाई है अभी नी सिखाई के तरो यह एक्सलेरेशन बेसिकली होगा इसको बता कैसे कर सकते हैं है नहीं आटवा पूछ रहाँ आटवा कैसे करा के सिने कैसे बता कि अधा है रेडियेश और वाइचर से करेक्ट करेक्ट तो रेडियेश करेचर कैसे नहीं काला है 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 कि वां साधी सेक्ट कि कई सब्सक्राइब विंग उपी dış रिखेंगे कि में आधी वे टो टीक है कि अन्तरों मैं इसाय कर विचर कैसे निवर गडिटा गारिध गड़ टाए अन्तर गारिग या किसे नहें तुट सब्सक्राइब का है थोड़ा सा कोई भी कर्वेचर है उसके अगर स्पीड कॉंस्टेंट है अब तुमने तो पिर कैसे कर लिए तुमने पूछा तो हैं नहीं तुम पर विश्वास करना एक परसेंट तुमने करा है ना काम तो यह यू है अगर यह यू है तो बिसके लिए इसका रीडियस कर विचर यहां का रीडियस कर विचर नहीं क्योंकि स्पीड कॉंस्टेंट है तो जो भी रीडियल एक्सलेशन होगा वो यह रीडियल एक्सलेशन क्या होगा यू स्कॉर भाई आर क्या होगा और आर क्या है रीडियस ओफ कर वेचर वहां से आएगा कांसे 1 प्लाइस दी वाई पर दी एक्स का होल स्कॉर की पावर 3 बाई 2 अपाउं डी स्कॉर लिखाय था मैने तुमें नहीं याद है मैं लिखाय नहीं लिखाया हो मैं रीडियस ओफर विचर पढ़ा दिये कि तुमको अभी सर्वुलर वाला रीडियस ओपर विचर थोड़ी पढ़ाया कोई बात नहीं और फील करा दूँआ टैंचो मलो और कोई तरीके से हो सकता है कि नहीं इसी से होगा और किस तरीके से करा है किसी नहीं नहीं पंद्रवा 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 का इंगन क्यों 14 क्लियर है सबको पंद्रवा का हिंट देता हूं नंग से समझ में आ जाएगा चुब पुरानी जीपे होती थी उनमें ऐसा हुआ करता था तो ध्यान से देखे हैं अपन इधर देग अच्छे से आप अच्छे समझो की जो जो बारिश की बूद्ने आपको आती हुँ लगेंगी अगर आप बस में उस काट में बैठे हुँ तो आपको थोड़ी बटिकल लगेगी क्या आपको लगी विलोश्टी आप इस इस प्रवें इस विस्टुमें निस्टुमें तो अगर आपने अगर आपको अपनी जो यह बेसिकली एक विंड़ी स्क्रीन है इसे विंड़ी स्क्रीन को अगर आप ऐसे पोलते हो यह तो सूच पानी कब तक एंटर नहीं करेगा अच्छे समयना जब तक मा लिए कि इसने अलफा यह थेटर जो भी एंगल लिया है क्या लिए अलफा यह एक लाइन एसे ड्रॉ करो क्ये परबंडिकुलर है नहीं यह लाइन परबंडिकुलर नहीं है कन्फूज मत हो यह आर है ये भी R है ये अंगल है Pi minus Pi By Two Minus Alpha अरे यार असलिएद में है कि रहे वाला इंगल वास्तविक्टा में हैं पाई बाई शॉरी एकर यह एक्स एक्स प्रस्ट पाई पाई अर्यार हाना बोल तो पाई वाई टू माईनस अलपा बाई तू ना अब सोच की देख कि अगर बारिश अगर जो हमें लग रही है वी आरेम अगर वो ऐसे की बजाए ऐसे तो बारिश अंदर नहीं अगर तूम्हें नहीं आया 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 वियारन की डारिक्शन ऐसे हो नि अगर यसे की मलत ऐसे की बजाए ऐसे हो जाए तो क्या अंदर आ जाए तो नहीं आया अब अगर पानी अंदर नहीं आना तो सोच यह X तो यह भी X अब देखिए अंगल थीटा अगर पानी अंदर नहीं आना तो थीटा X से छोटा होना अगर पानी अंदर नहीं आना तो थीटा X से तुमारे प्रांक रखे रूँ अरे कभी तो हा ना बोलो अब समझ आया है यह नहीं आया अब कर लोगे अब कर वोगे हैं पूरा तो बता दिया अलमुस्ट चलो उतार लो जो उतारना है लो भाई अब सर्कुलर निकालो क्या होगा कहाँ एडवार्ट में से एंगल अलफा तो दो वर्टिकल कें दर वेंड स्क्रीन भी प्लेश सो देट अब करके देखना रिस इस जो आ रहा हो यार अब तर मैं कुछ गलत तो नहीं बोल रहा है इसमें यार पाई बाई टू माइनस अलफा बाई टू रहा है बटा तू भूल गया होगा तू देखाएगा तरी अलफा बाई टू की वैल्यू आ रही हो कि देख दियान से अरे करके देख ले ना राम लाल सीट आगे वल्यों कितनी है टैनिंवर्स छे बटे दो छे बटे दो का हमने टैनिवर्स अरे सही है अरे सही है अरे सही है हो गया ना चुटेक प्रान नहीं ते रहा है हाँ भाई पंदर होगे लो भाई शीट पूरी हो गई अब आगे पड़े अपन बढ़ रहे थे अपन ने ओमेगा की बात करी किसकी करी ओमेगा की बात करी थीटा की बात करी ओमेगा पर अपन ने जो में फर्मला आया वो अपनने बोला कि ओमेगा इस वी परपेंडीकुलर रेलेटिव बाई र को गुरई वाली बात नहीं है थीग ऐसे आफ अपन बात करते हैं अंगुलर एक्सेलरेशन किसकी एंगुलर आजकर है बेसिक पर इंपर्टन थे अंगुलर एक्सवेशन angular expression क्या चीज होती है सब लोग जानते है alpha असकेज में अगर इसकी basic wise definition wise बात करी जाए तो alpha average is nothing but change in omega, change in basically अपन ग्यान से कि तो delta omega by delta t अगर अपन इसे instantaneous करना चाहते हैं तो alpha instantaneous equals to limit कह पुरानी कहान ही है limit delta t tends to 0 delta omega by delta t that is known as d omega by dt so the basic is alpha is d omega by dt it is rate of change of omega and the unit is radian per second square and the unit is अरे बहुती बेगार response यार and the unit is radian per second square यह ऐसी बात जैसे अपन एक्सेलेशन में करा करते थे alpha equals to d omega by dt alpha equals to d omega by dt basic सी बात करें again it's a axial vector again it's a axial vector थोड़ीशी direction की बात करनेते हैं कोई खास बात नहीं है अगर मैं आपसे बोलूं की एक particle है जो की ऐसे घूम रहा है ऐसे वीरफ्तार से और उसकी वीरफ्तार बढ़ रही है ऐसे उसकी वीरफ्तार प्रता omega किदर है omega किदर है theta किदर है alpha किदर है alpha किदर है alpha किदर है अगर omega बढ़ रहा है क्या omega बढ़ रहा है? बढ़ रहा है omega बढ़ रहा है अगर omega बढ़ रहा है तो logical बात है कि क्या alpha भी उधर ही होगा जिदर omega होगा तो इस वाले case में क्या alpha बाहर ही है alpha तो alpha again it's a axial direction या तो omega की तरफ होगा या opposite to omega होगा omega की तरफ तब होगा जब क्या omega बढ़ रहा होगा और opposite 2 omega होगा जब omega simple कोई rocket shines मालनो मैं आपको बोलूँ कि आपडिकल ऐसे चल रहा है और भी हट रहा है तो omega किदर है उमेगा किदर है अरे आना बोल omega किदर है sorry alpha किदर है ये दो लाइटन नी जल रही है ये वाली, ये वाली अनदर है पंकर चल जल जाता है आई है तो alpha xl vector ने बिल्कुल वैसे ही simple जिसे अपन बानते है alpha is rate of change of omega alpha is rate of change of omega कोई गुरह वाली बात तो alpha is rate of change of omega बिल्कुल clear है alpha की direction उधर ही होती है जिदर omega हो अगर omega बढ़ रहा हो और opposite 2 omega होती है अगर omega गढ़ रहा हो उसमें कोई खास बात चलो भई एक simple जी बात हम जान गए अच्छा मैं आपके एक बात पूछू simple जी कि इना circular motion इना circular motion alpha must be present इना circular motion acceleration must be present पैला true false पैला true false बिना angular acceleration के circular हो जाएगा ये सार्ट बिना angular acceleration के circular हो जाएगा ये सार्ट बिनास alpha के circular motion हो जाएगा इना circular motion alpha must be present ये true or false है ये इना circular motion से बिना इना को जाएगा इना खूछू जाएगा एंटी इए प्हूचू जाएगा तो जाएगा घ्रू के से जाएगा बटा साही तो ने बोला हो जाएगा तो बना इल्फा के से जाएगा सब्सक्राइब मुझल है तो है दर्मत दर्मत सही बोली है जान निकल गी तियार लगी इसकी अरे ओमेगा कॉंस्टेंट हो ओमेगा इसा भी तो बात हो सकता है बात हुआ súper कोंस्टेंट तो क्या है कोंस्टेंट अगर स्प्लीट कॉंस्टेंट्ट अंगर स्प्लीट कॉंस्टेंट है तो भी सकता है और तो फा मझें प्रिजन फॉल्स सेकिंड वाला बले सट्पूलर पांग कॉंसें स्पीड से चल रहा है अपर कि डायरेक्षिन चेंज हो रही है बिना एक्सेलरेशन के सरकल होना पॉसिबाल नहीं है पर अगर डायरेक्षिन चेंज हो रही है तब भी क्या एक्सेलरेशन है क्या विलॉस्टी इन उनिफार्म सर्कलर मोशन इस कॉंसेंट इसा बिल्कुल जरूरी नहीं है नहीं है और दो चेंज होरी डायरेक्षिन तो इसका प्लाइब यह ट्रू है बहुत बेसिक सी बात बात क्लियरेटी होनी कि बाइस अलफा होना जरूरी नहीं सब्सक्राइब क्या देखते हैं पहले सुन क्रिशन क्लियर फील नहीं आजाए ना टेंचन ही मतले एक दम तू जो लिखता है वो कहां तू गडबड़ कर रहा है सब बताऊं मैं एक दम चिंता ही मत कर आज ही के लेक्षर में क्रिशन क्लियर फील आजाए इधर को सुनता चल बस मेरी बात संना ठती ये रो जाएगा कि साल अपने को आहीं नहीं सकता ये आज़ी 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 क्याए पहली बात अगर मैं आप से बूलूं कि ऐसे सवाल है ठीटा बरावर ठीटी क्यों प्लस 2T स्क्वा फ्लस दी फाइड आलफा 2 सेकंड क्या कर सकता है ये टाइंपए सवाल करने का कोई मतला अगर मैं आपको बोलूंled ऑलफा उक प्शू प्लस अगल सकते हो तैप्ए करूं की समझा गिए क्या प्योर कैनेमिटिकस है मालनो में आपसे आपसे पुछु U M Har没有 पथारे ॥ी टा और रिलेशन बताओ यह करेगा अ में चरिंगे सर थीटाdongार में रिलेशन चाहिए ऐसा बहुत पार इंतीडे करे कहा चैनलेशन अलगी झात एक अलगीन के कर लेगा ती को नहीं आया कुछ भी बेसिकली खुब सारे सवाल में यहां पर करा सकता हूं जो मैं कराना नहीं चाहता किसी भी कीमत वरता जो मैं बोला चमका कोई ग्रह वाली बाई अगर मैं आपसे बोलूं की जो स्टाडर्ट फार्मेट एल्फा कॉंस्टेंट है एल्फा क्या है एल्फा क्या है एक्सलेशन क्वार्ट फॉर्मेटि Taylor वह सारय किया है यह सब्सक्कि एल्फा इक्षांशन हुन्डौ पास्ट rat तो पहले भी सुना हुआ या इसको लिको टी थीटा भाई डी टी इधर उदर ले जाओ फिर इंटिरेट करो कि थीटा इक्वस टू अरे मुझे लगा नहीं तुम्हें आया? यह फॉमले तब लगा सकते हैं जब क्या इलफा कॉंस्टाइंट हो इनमेसे टाइम इलेमेट कर दो तो क्या फॉमला है का ओमेगा फाइनल स्कॉरर माइनस ओमेगा इनिशिल स्कॉरर रिक्वस टू अलफा थीटा अरे भाई साम नही पालू पंखा चल रहा था हमने पंखा बंद गरा पंखा रोटेट कर रहा था 100 RPM पे आर्पियम बता चुका हूँ मैं, क्या रपियम का मतलब ओमे का, क्या रपियम मतलब 2.5N by 60, अरे नहीं आया, माल लो पंगा चल रहा था, साड़े सत्रा चक्करबाद रुप गया, साड़े साथ चक्करबाद रुप गया, तो अलफा केसे निकालों गए, कौन सीकुएशन, पंगा सो आर्पियम पे चल रहा था, पंगा सो आर्पियम पे चल रहा था, बटन दबाया, बंद करा, साड़े साथ चक्करबाद रुप गया, बताओ क्या एलफा होगा, कौन सीकुएशन, क्या उमेगा फैनल जीरो, क्या उमेगा इनिशले स्टू पाई, एन बाई 60, क्या अरे नहीं आया, मैं तो आपको के दू कि पंगा ऐसा, खुपाच, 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 पंगा, मोटर, स्कूटर, जो तरी च्छाओ ले यार, मालना इलफा मेली दे दी गई, पांच रेडियन पर सेकंड स्क्वाइर, आरे हा ना ब खिला खतम, खिला, मैं पर करूँ, समझ आ गया, पूरा लेक्चर भी इन सवालों पर में निकाल सकता हूं, निकाल लूँ, इमानदार इसे क्लियर है, बेसिक सवाल अगर एलफा कॉंस्टेंट पर और इनके आपस में रिलेशन होगे, क्या कर लोगे, ये बात अपनी भाश आते हैं, ये आरा अची है कि मुझे इसमें कॉंफिदेंस होना अची है कि थीटा, ओमेगा, एलफा में से कोई भी टाइम का फंक्चन हो, तो बागी मुझे दोनों निकालने आने, और एलफा कॉंस्टेंट के बेसिक सवाल होगे, तो तीनों एक्वेशन भी मुझे यूज करनी आनी चाहिए, तो write whatever you want to write, इमानदारी से ऐसा सवाल लेने की जुरूत, निया, पक्का ना, चलो डेकि, आए, आप देखिए, की, देखो चर्चा ओफ एक्वेशन इन, सर्कुलर, चर्चा ओफ एक्वेशन इन सर्कुलर मोशन, मैंने अभी दद एक्वेशन की चर्चा नहीं करी reindeer, सब्सक्राइब करें जब कोई पार्टिकल चलेगा तो चांग तो हम की स्पीड यहुंख लाएब से चल रहा है और उसकी स्पीड चेंज हो रही चंज चेंजेज चेंग बाई माल लेते हैं कि किसी यह ओरीजिन माल लो पूरा प्रोसेस समझे अच्छे से जो मैं कहा रहा हूं अच्छा आपको कुछ बाते याद है तो मैं आपको बात बताता हूं कि अगर कोई पार्टिकल किसी भी पार्ट में चलता है यह उसकी विलॉस्टी होती है ऐसे उसका एक्सलेशन होता है तो एक्सलेशन का एक कंपोनेंट ए पैरलल जो ए कॉस थीटा कहलाता है कि यह बता बट सर्कुलर एक संडर्ट प्रोसीजर है इसलिए इसमें उस ए पैरलल को ए टेंजेंशल बूला जाता है क्या बूला जाता है और इस ए परपेंडिकुलर को ए रेडियर है यह वही चीज़ और मैं आपको यह बता चुका हूं कि ए पैरलल विल बी रस्पोंसिब पर इस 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 इनिंशल डायक्शन को इन्हों नाम दिया इटी कैप यह मैं प्रूफ मी भी बताऊं तो काम चल जाएगा पर यह प्रूफ आपको फील दिल आएगा इस लिए में बता रहा हूं तेरे प्रश्णों का उत्तर सब इसी में अपने आप आप आजाएगा तो ईटी पैरलल ईटी पर पेंडिव एटी उनिट वेक्टर इटी कैप इटी कैप का मतलब कर एक से इस इनिट वेक्टर इन टेंशन डायक्शन डिया जो अधर आएगा क्या वो टेंशिल कहला है क्या एक प्रिस्टल ग्लियर है मुझे लगा नहीं तुम्हें आया मालो कि यह सचेशन तब की है जब पार्टिकल थीटा घूम चुका था अगर वो थीटा घूम चुका था तो उसके कॉडिनेट क्या आर कॉस थीटा और आर साइन यार मुझे लगा नहीं तुम्हें आया मुझे लगा नहीं तुम्हें आया तो इस डिरेक्षन पे थोड़ी सी चञचा कर ली जा है इंडार लिखा जाए, इंडार लिखा जाय है तो आपको समन्हें आएगा यह है ए र कैप क्या है एं Canadian Deutsch ये अ drug ये लगा मुणित का मतलब लगानी तुम्हें आया? E-R-Cap की दिरेक्टिशन आई, Cos theta I cap plus sin theta J cap. In the same way, अगर आप यहां से को, ET-Cap, which is perpendicular to E-R-Cap, यानि की ऐसे, this is 90 minus theta. And this is ET-Cap. Cap का मतनद 1, क्या इथर आया 1 sin theta? Yes sir. और minus की तरफ हे, तो क्या minus sin theta? Yes sir. और इथर 1 cos theta. अरे नहीं आया, तो 80 cap की value क्या लिए, minus sin theta i cap, plus cos theta j, क्या this represent the tangential direction, क्या this represent the radial direction, चेक करने के लिए दोनों का डग डग लो क्या 0 आ रहा है, क्योंकि 0 आना भी चाहिए कि दोनों, अरे नहीं आया, 0 आना भी नहीं आया, आया नहीं आया, तो भाई साथ दोनों का 0 भी आगए, आपने को दिखाई दे रहा है, सबने बोला, ठीक मैने भी बोला, so this represent the radial direction, this represent the tangential direction, सबने बोला, ठीक मैने भी बोला, ठीक, अरे पक्की बैद, अरे सोच लो, अरे गारंटी, चलिए बहुत बढ़िया, यहां तक अपने को बात समझ में आ रहे ही, बहुत सुन्द है, बहुत बढ़िया, मज़ा आया, आप देख, अगर आवन बहुत ध्यान सी देखें, तो अगर आवन यहां पे चलते हैं, कि किसी भी instant-based का कॉडिनेट, जो position vector है, क्या position vector है, r vector equals to r cos theta i क्या है, plus r sin theta j क्या है, पहला था, yes or no, yes sir, क्या मैं नहीं नहीं सही लिखा है, yes sir, this is the position vector of particle, this is the position vector of particle, क्या हम इस particle को अब डिफ्रेंशेट करें, मला इस position vector differentiate करें, then what we will get, velocity, yes sir, if we will differentiate position vector, what we will get, what we will get, so differentiate it, dr vector by dt, अच्छा, यहां पर time के respect में theta constant है, variable है, d theta by dt is omega, yes sir, हम दो बातें और जानते हैं, छोटी-छोटी सी, क्या चानते हैं हम, कि d theta by dt omega है, और d omega by dt, alpha है, अच्छा, नहीं आया, क्या cos theta का definition is minus sin theta to minus r sin theta d theta by dt, plus r cos theta d theta by dt, j क्या है, अरे मुझे लगा है, अरे मुझे लगानी, तुम्हें आया, what is d theta by dt, oh oh oh, तो क्या r omega common आगया, अंदर बचा, minus sin theta i cap plus cos theta j, कौन से direction है, एकका गया, यह कौन से direction है, हम जे सरा है, तैंजन से direction में रफतार r omega हो नी, आए ओमेगा E T cap क्या perfectly सही आया है अरे नहीं आया है अरे रफ्तार ओमेगा आरी तो होती है क्या वो टेंगेंशन डारेशन में होती है तो क्या वेक्टरी नहीं सबको सही आ रहा है चलो बहुत बढ़ी है साब यह बिल्कुल अच्छे से आया पर मुझे इससे मतलब है कि अच्छे आर कॉंसें की वेरियेबल हुए ओमेगा ओमेगा वेरियेबल हो सकता है अच्छे सब्सक्राइब करो अरे हा तो बहुत इसको इसको चौंसें मान लेते इसको वेरियाबल कर लेते है तो जो बीव वेक्टर वाई डिटी जिसे आप एक्सलेशन बोलोगे डीवेक्टर माई डीटी घिवस्यू वाट एक्सलेशन कॉन साहिए परफेंडिकुलार ए परलल ए नेट यह नेट यह नेट है बाई साब क्या यह पकिवार शाबाज बाई साब ए नेट अगरा को जिए विद्धिक वाई इसको इसको ऐसे रहने दे माइनस साइन थीटा डी ओमेगा गाई डीटी माइनस साइन थीटा आई क्या प्लस कॉस्टी थीटा जेग तुम्हें दूर दूर तक कुछ भी समाच्च आया नहीं आया अब ध्यान से देख एकसमेसे पर कोमक लेगा है nggak सिए ठीटों को मेगा मैनुस भी कॉमधा दिए अरे रहाँ ऑग हो नाँ फोले कि अब लिए खोएर पस्ति तीटा एकिर प्लस साइं थीटा यह कौंश डारिकिट है कौन सा यार कैप कौन सा अरे नहीं आया उधर देख क्या वो ईटी कैप है क्या डी ओमेगा में टी अलफा है अरे नहीं आया तो क्या आयगा आर एलफा कितना और दूसरा कौन सा यह कौन सा अगर अपने वास्तविक्ता में बात करें तो रेडियल एक्सलेशन का मैगनिट्यूड है ओमेगा स्कौर और तेंडेंशन का मैध्यूड है तुम्हें दूर दूर तक समय नहीं आया किया मिनास का मतलब कई क्या माइनस का मतलब तौज दोड़ूर्द दूर्टर माइनस का मतलब क्या इसी एक्षेराशन को हम संड्रिपिटल ऑड़ेशन कहते है इसली टीने इ fight थेorem ूपलब कई है टोगोंट इसे पोलते हैं सेंट्री पिटल एक सेलरेशन क्या मोदे हैं सैंट्री पिटल एक सब्सक्राइशन और यह आपका एट इंचे जो है आर अलफा अब तो यह वरावर तो यह यह होता है अलफा बराबर 80 बाई आर होता है गदोगुतरे सब अलफा बराबर ये बाई आर अट लेते हैं अलफा बराबर A बाई आर नहीं होता अलफा बराबर A नहीं होता वो कौन सा एक्सेलेशन है अलफा बराबर A बाई आर सुना होगा ना अलफा पराबर ए वाई-R में A क्या है? अलफा जीरो हो सकता है तो इसका मदलब A net 0 A net तो अभी भी omega square आ रहे है अरे तुम्हें मेरी बात समाच अब यह रहा हुआ कि नहीं हुआ अरे आना बोल या तो जो मैं बोला चमका कौन सा explanation circular के लिए होना आवश्यक है कौन सा क्या centripetal होना आवश्यक है उसके में पार्टिकल का circle करना possible नहीं है नहीं आया So which is the necessary explanation for circular path centripetal tangential हो भी सकता है और alpha बराबर a by r में a कौन सा है tangential और अगर a net की बात कर लो तो a net का magnitude क्या under root of a r square plus a d square और अच्छे से लिखना चाहो तो omega की power 4 r square plus alpha square r square मुझे लगा ही नहीं तुम्हें आया जो गोड़ पे लिखा pure feel है जो आपको एसास दिला दिए कि सर्कुलर में कौन क्या करता है और वास्तविक्ता में क्या करता है ये feel आती है अरे यार प्रूफ बले उच्छा नहीं जाएगा पर इससे feel इसले feel लो थोड़ी ज़र अराम से फिर उतार पांच साथ मिट दे रहा हूं उतार लिया क्या तो बेसिकलिए अगर आगर वास्तविक्ता में बात करता है तो real kinematics of circular motion की feel यह है जो बोड़ पे लिखा हुआ है आपको बिल्कुत crystal लिया समझ में आज़ी की कौन सा explanation क्या काम करता है और वास्तविक्ता में क्या होता है कुछ इसकी basic basic चर्चा है करता हूं फिर दो-चार सवाल कराता हूं देखिए अगर आपन बात करें तो अगर आपन जनरली दो टाइप के circular motion की बात करते है uniform और एक non uniform basic basic से उन में difference uniform circular motion में uniform circular motion दो टाइप अगर आपन आपन uniform circular motion की बात करें uniform circular motion और non uniform circular motion non uniform circular motion में आप ऐसा माल लो कि alpha है पर वो constant है alpha है पर वो constant है भी आपको मान ना मालो जो भी एको माननों अगर आप बात करें तो युनिफर्म सप्लिव भोजन में अगर में बात करूँ तो ऐसे कम बोलेंगे तो अपनी जो विलास्टी होगी वो कॉंसेट होगी की वेरीबल एmm टिजाट वेरीबल इसमें भी तो चेंजिंग है और क्या मौड़ आफ वी भी चेंजिंग है मौड़ वी भी अरे नहीं आया पर इसमें मौड़ आफ वी कॉंस्टेंट कोई दिक्कत अरे पकी बाद इसमें डी आफ मौड़ वी डीटी की वेली क्या है यहां पर इसमें यहां पर जीरो की नॉन जीरो क्या एटी और यहां पर एटी की वेली के अलिफार यहां रहे इलफार जो मान हो रहे हां ना बूल है कोई ब्रही का नहीं जीरो होडव। इसमें बात करूँ То थे गडिजने वी कर इन वएव टारू नहीं तरू लिए यह तो खोकें तो एक है कि अलब अलग? एक अलग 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 एंजनेंजसिन और अनえて है और अपूल है कि मुं है अलत हुआसर का ओं जिर्वेंजियूंल includes यार मुझे लगा निए तुम्हें आया तो सिर्ट्रिपिटल एक्सिरेशन है और यहां पर इसकी बैलिव कितनी है अंडर मुटा ओमेगा की पावर फोर आर स्कॉर प्लस एलफा स्कॉर आर्स यार मुझे लगा निए तुम्हें आया नहीं आया और बेसिक सा अंतर अगर समझ में आ जाए तो इसमें कोई खास बात क्रिस्टल क्लियर होना उतार है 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 बोलना है तो अच्छे से बोलना है से इस क्यों लग रहा बैसे नहीं है हाँ हाँ तलाया प्रता के युनिफॉर्प सब्सक्राइब पिल्कूर पिच्छ लियर है मालों में आपचे चुड़ा स्वाल ज्यान सुनना सब लोग कर सकते हैं कि मालों एक रॉड है यह दो मेंटर बोलो लियर यहां पर प्रवाइं ते इस रॉड स्टार्ट्स विद इनेशल अंगला एक्टों सब्सक्राइब लग पूज तो टी अविविवर राफ टो सेंगि इनेशन ओमेगाइब जी रो डाले सिल्स छाएब डापटो सेंग्टों सेंग्टों हैंस चलता हो, acceleration जब पूछागे तो कौन सा? 80AR की नेट चलता हो, acceleration जब पूछागे तो नेट की बात है अब लोगिकली बात है कि इसकी तो acceleration एक 80 और एक AR 80 की यह लिए तो चपचाब alpha r है, alpha की value कितनी है 2t into 2 यानि की answer 40, 40 की यह लिए 2 seconds यानि 8 meter per second square is the a-tangential acceleration yes or no? is the a-tangential acceleration अगर अपन a-radial की बात करें तो a-radial है omega square r क्या है? क्या में omega निकाल सकता हूं? omega पर omega initial plus alpha t क्या में omega निकाल सकता हूं? omega initial plus alpha t क्यों तब लगाते हैं जब alpha यहां पर alpha constant तो क्या alpha को लिखें d omega by dt equals to 2t dt limit 0 to t हा ना बोल limit 0 to omega पहले जो बोला चंका तो omega की value है t square by 2t square कभी तो हा ना बोल 2 seconds पर बोला जा रहा है तो क्या value 4 radian per second सबने बोला ठीक मैंने भी बोला omega square r की value का 4 का square 16 into 2 32 32 मुझे लगा ही नहीं तुम्हें आया आया नहीं आया 32 का square plus 8 का square प्रता yes or no 8 common आ गया तो 8 forge है 16 यानी की root 17 मेरे इसाब चुता answer 8 8 root 17 is the correct answer तुम्हें दूर दूर तक समाज आया अरे कभी तो हा ना बोल इसलिए क्या रहा हूँ एक्सलेशन का घ्यान धंक से होना और बात समझना आपको एक्सलेशन का घ्यान नी होगा तो आप कैसे force की बात करोगे इसके बात जो dynamics of subtle emotion पढ़ोगे क्या पढ़ोगे वह बिना एक्सलेशन के समझाने वाली एक्सलेशन होगा बेसिकली किसी से force को एक्सलेशन को मुट्रिप्लाय करतो तो फोर्स आजाएगा मास से किससे मुझे लगा नहीं तुम्हें आया चलो मैं थोड़े से फीक लगे एक और ऐसा का ऐसा सासे किटाता हूं कोबाज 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 के पाइंशन कुछाया तरा चुकी है किट वोले दिया हुझा दृ फॉन आँगल से फंट यह बेन ने चैनल ड़ीर और नचैनल यह ग्सटर्स फाइंड एंगल बेट्वी रेडिल एक्सेलेशन एंड रेडिल एक्सेलेशन एंड नेट एक्सेलेशन एंड टू सेकंड PA Grill क्या नेट का इंड ने में लोकिए थीट नेटे जाम लोकिए गृषा किया गिए यहां से ने तु पर較D equality सब्सक्राइब इकोस तु तु थी निवर्स वन बाई एट तो में दूर दूर तक समाज अपे एनेट बूस लेता तो भी कैसे सवाल कर सकता था तो मुझे लगाने तुम्हें आया माज़ जी सवाल को मैं ऐसे पूछता ध्यान से सुनना बस बता देना तू कर सकता या इंपी नहीं कर सकता ए इस वाल में ऐसे ही पूछ सकता हूँ, find out the time, find out the, when angle between a net and a i is 45 degree, तो क्या ये 45 हो जाएगा, क्या 8 एंगे शिलार एलफा ही रहेगा, क्या omega की एलफा T रख देंगे, तुम्हें नहीं आया, क्या T निकलाएगा, किसी भी time T पे angle पूछो ये angle दे के time पूछो क्या सवाल कर सकते ह मुझे लगा नहीं तुम्हें आया, आया नहीं आया, क्या पूछ लेगा inet के बारे में, alpha के बारे में, ध्यान से देखो तो alpha बराबर 80 by r is a relation between angular variable and linear variable, angular variable and linear variable, यार मुझे लगा नहीं तुम्हें आया, आया नहीं आया, पक्की बार, सोच लो, guaranteed, असलियत में ऐसा एक और या बात समझा गई, थोड़ी सी और फील कर लो, याद कर, theta equals to, arc length upon r लिखते थे, arc length distance थी, फिर इसे differentiate करना है, d theta by dt, तो distance का differentiation is speed, is speed, तो omega है था, v by r, ये v क्या था, speed, speed को differentiate करना हो, तो क्या हैगा, 80, इसलिए वो alpha बराबर 80 by r आता है, ये क्या चीज़, speed की velocity, नहीं आया, तो इसमें पर differentiate करो, तो यहाँ पर rate of change of speed आयेगा, rate of change of speed क्या होता है, omega का real formula, तो mod of e vector by r है भाई, अरे तुम्हें नहीं आया, डिफरेंशिट करो वे d omega by dt, जिसे आप alpha कहते हो, क्यों alpha d, mod of e vector by dt upon r, and this is what, 80 by r, तुम्हें दूर दूर जग समाय, theta equals to arc length upon radius, theta equals to arc length, arc length is again, what, arc length is basically distance, arc length is basically, distance, so देकि theta का linear variables relation, ये omega का linear variables relation, ये alpha का linear variables relation, ये अपस में ऐसे connected है, आपको एक दूसरे को एक दूसरे से निकालना आना, चालिए, थोड़ा से दिमाग लगाना आना चीए, क्योंकि इसमें एक श्कॉर रा यह फ्टार्ट दो तो यह बात्तों में समझ में आगई कि इसके 2 थैड ओमेगा स्कॉर आर यह वी स्कॉर वाई आ, पुरैक रिर यह फिस्षा एसे जो एल्फा यह ले जा रहा है कि अपके अपर कि आपके लिए थेए अर्ट से स्थर्कल्र मजशने घुमाता रहता है मैं स्थ इसे तोले दाउग। स्ट्रीट लएंगे। सेफार लोव वागों टेंजेंचमरा तेंजन को सिर्ट लोलो मांदो कि उस पार्टिकलर आपकुललर थिशननल अलफ ऑर at any instant you can write down the speed equals to v equals to u plus 80 where a is the initial yes sir where a is the initial there we can apply v equals to u plus 80 in case of alpha constant that is a short trick which you apply you cannot apply v vector equals to u vector plus 80 in any case of circular motion because acceleration is not constant in any case of is it possible to revolve a particle in circular path in constant acceleration constant acceleration means two paths are circular sorry straight line on acceleration magnitude constant ho sakta v square by r but its direction continuously change ho rhi hai in a uniform circular motion in an explanation is constant or variable magnitude is constant yes sir but direction is changing में अंपे अए अए हाय की नहीं कि नहीं आया गाया तो ऐसे लिखने अटने को यू मान लें और एलफा के लिखते हैं ए टेनेंशल इंटू आर इंटू टी आर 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 वी इकोस टू यू प्लस एटी आर तुम्हें दू दू तक समाय यह का लगा सकते हैं जब एलफा कॉंस्टेंट हो जब एलफा यह इलेशन सही है क्योंकि यह शॉट्रिक है यह सही नहीं बोल रहा हूं मैं यह गलत है यह मैगनिटीव वाई सही है क्योंकि सिर्व आप टेंजेंशल देख रहे हो तुम्हें मेरी बात समय आई नहीं आई अगर ध्यान चे सुना और तो आजके लेक्चर बहुत अच्छा था और रियल फीर थी सर्गुलर की आपको किताब उठागे पढ़़ा आपको समझ नहीं आ सकता है इसे जैसे मैं बोलाँ इसलिए आजके लेक्चर पर बहुत अच् आई की नहीं आई उतार लो सर्गों इशीट देना सर्गों इशीट सेशन ए और बी दोनों कर लो एक्साइज 1 के सेक्शन एबी एक्साइज 2 के सेक्शन एबी एक्साइज 1 के सेक्शन एबी एक्साइज 2 के सेक्शन एबी दोनों कडा लो तुम कर सकते हो कॉन सा श्पीड चेंज करता है कोई शक्वाली बात कर चुके थे रिडिल एक्षिजन टूबर्द सेंटर होता है कोई दिक्वाली बात नहीं है तो अगर श्पीड चेंज करता है जो तेंजें डियरेक्शन में लगता है सबने बोलो टीक मैने इव पोला यह आपन कर चुके थे उसके बाद अपनने उसके पहले एपन अपन थीटा पर चुके थे अपनने पुरा प्रूफ एक्सलेशन का पड़गिया था अलफा बराबर फि externally को जिकात नहीं यह कर मोने आल्फा कॉंसेंट पीघोश्तो का यह किस टी ती कि डॉमेगा छौन सापकोर है ऐ तो फिस्कृष इन श्कार अगощnight इसका यह रजिय हो baru कि अगलबागन टो तो बताओ फंट शकेंड बात क्या होगा किया बता है मैं यूराओ ऑस देख एलेंसाओ दूबशाओ तक में सबस्क्रणra , ये ह Вас है घृ अ कर ल successful election ये मालो मैं आपो बुलूं की मालो मैं आप बुलूं की थोस अच्छा का राते वी क्या चीज V आनिकी स्पीड V इकोशो स्पोज आइसा है K ROOT S V इकोशो अशा है K ROOT S वेर और पार्टिकल सफल कर रहा हो हो तो है इक पार्टिकल सफल कर रहा हो की एकोशोन है बिए कोशो के रूट S वेर S जिस्स ट्रवर नियुआ बूलो कियार है distance traveled आख सर पूछा जाए find out the speed as a function of time t k कोई constant है root s में s is the distance traveled v equals to k root s में 5 5 v speed as a function of time t find the speed as a function of time t find speed as a function of time t । speed is related to what a t or a r is related to what a t or a r 80 और यार it is related to 80 तो असलिए में यह है असलिए में जो V अपना 80 है वो होता है बेसिकली DV by DT where V is the speed एट असलिए क्या होता है DV by D where V कह है बोलो के यह रहेगा वही पुरानी कहानी DS by DT DS by DS what is DS by DT V what is DS by DT V Speed, speed, V बोल yes or no yes तो 8 अच्छों की value चाहे 8 अच्छों की value चाहे DV by DS और यह और सलाव V तो मुझे पता है और क्या V वे ज़ने पता है तो DV by DS निकलाएगा DV by DS निकलाएगा तो यहां से DV by DS निकलाओ DV by DS अगर निकलाओगे तो DV by DS तो आपको सब रूट से में मन चाहिए नियार क्या के राई टूरूट आस कृ किया अंतर रहाए क्या अंतर अ क्या उंतर आ है क्या इंसर और टूरूट आज अगा टूरूरूट सब्सक्राइब किसका सवाल तो रहे हैं और एल्फा कंस्तन एक सब्सक्राइब तो आप देखो अगर अलफा कॉंस्टेंट हो तो किसी प्टानिटी पेश्वीड क्या होगी कि अभी इको सू यू प्लस एट है उमेका फैनल इको सू उमेका नीशल प्लस अफटी लगा सकते हैं यह लगा नहीं तुम्हें आया आया की नहीं आया अब तो कोई खास बार पहल यह बिसकली प्योर कानेमिटिक से सब जो मैं आपको बोलना हूँ और देख उना एक्सेलेशन करा दिए थे तुम्हें बहुत सारे फाल तो टाइम पास नहीं करते हैं अप फिर तुम्हें पूरे एक टाइम पास उता जाएगा था नहीं दोचा सवाल करा दिए ना एनेट वाले कितना एंगल होगा क्या टाइम होगा इनेट के बार में चर्चा कर ली थी हो गयादा है सेक्शन चुला हो आपकी इच्छा हो तो दो चार और पेंपे कड़ मला कर लग रहा होगी ऐसे भी दिक्कत है तो यह आगे बढ़ जाओ आगे बढ़ जाओ पकार इसे सवाल बहुत सारे बनाए जा सकते हैं में लिए उसमें कोई घास बार नहीं है नहीं है यह अलपाइक कशू कि के ऐस लेलो तो भी सवाल तो हूने वाला या कि खोखा़ बात लूब जैसे कभी अभी क्या रते हैं कि k香港 कानेटेख एल्रजी जैसे इस सवाल को एक पर सबस्क्राइब यह फोब्काइब अच्छे से अच्छे से एकलियर है तो कई तरीकी से पुछा जा सकता है तो में सब कुछ निकाल सकता हूँ यहां तक आपने बाते करी थी एलफा पता हों तो अगर अलफा पता हो तो पीकल सकते हैं अगर आपस बैसेकली तीन बात अपसमें आपको रेलेट करने वी आने जैसे मालों मैं दोल्चक्निट गूंगने वाली है ठीक इसका एक पॉइंट एक बी है बोलो क्लियर थीटा ए और थीटा भी में क्या रिलेशन है थीटा ए और थीटा भी ओमेगा ए और ओमेगा भी एलफा ए और एलफा भी अरे पक्की बाद अमना पूछो इसे अगर मैं बोलो ए टेंशन किसे जएदा है एक बी का जएदा है यहर आघना बोल और किये जएदा हाँ और यह बी इसका मलब अकम है कि लगा ने तुम्हें ज़ए ज़ए कि ये वाली ज़ए तो क्या a radial of a is less than a radial of b क्या a of a is less than a of b क्योंकि a radial भी कम है और a तो इन दोनों पाइट पॉइंट्स के लिए बले अंगुलर वेरियबल सारे बराबर हैं पर लीनियर वेरियबल बराबर पर मुझे ये पता है तो में निकाल सकता हूं ये पता है तो ये पता है मुझे लगानी तो मैं आया है ओम इन छेओं में आपको नाचना आना तक सब कुलोता हूता है और यह पता औराची की Axial Vector's है, यह क्या है, जो इन Normal Vector's की तरह नी चलते, और जो relation हमने इनमें पढ़े हैं, वो इनके Magnitude वाले relation है, कॉन से लेशन है, क्या रवाल नी यहार, कौन से वाले हैं, Nye Nature? पिचल ख्लिर है और गोदू के पार चुटी बाते याद रहे कोज़िंग नहीं करता है आईए अधिया हो गया गया एक और छोटी सी बात देखो से हम कहते हैं radius of curvature क्या कहते है radius of curvature सुनाएं किया ये ये radius of curvature वाला segment है ना जनरली basically अगर आप ऐसा समझो तो ये सर्टलर में पढ़ा जाए इसा कोई जरूरी ये गणित में भी पढ़ा जा सकता है radius of curvature पढ़ाया थोड़ी में अभी ये बढ़ाया ना सुन लियां सुन radius of curvature एक्चुली ये किसी भी जनरल पाथ के लिए डिफाइं है radius of curvature से हम ये एसास लगाते हैं कि अपना जो पाथ है वो कितना करुप है वो कितना इसे मालम में को भी पार्टीकल नो है ये यह ऐसे जल रहा है मालम में दो पॉइंट एक पॉइंट एक पॉइंट बी कहाँ पर है बीपे और बीपे जहां अगर तुम बात करो तो basically radius of curvature tells you about the current of the curve tells you about the radius of curvature is के अपारत है जिसके हर पॉइंट का रीटिए अपनी गुमाओदार घर रडिए से 10 मिटर तो कहां जदा गुमाओदार है जाए नहीं आए नहीं आए नहीं आए नहीं आए नहीं आए तो सिंपल सी बात बैसिकली करती क्या है सबस्का को इस आर्क को लेते हुए एक सर्कल मानते हुए बोलो कि यह रहे इस सर्कल का जो रेडियस आता है उसे क्या बोलते है रेडियस ऑर बसे यह ज़्यादा करुड़ ए मुझे लगाने तुम्हें आया नहीं आया तो गुमा हो इस जैनली प्रोपोशनुमन भाई हार सी तो रेडियस अप्रविचर क्या चीज इस पहली बाद फील अन्टिये चे रेडियस अप्रविचर क्या बताता है रेडियस अब बेसिकली लेश्चर के दो से हैं एक मैथमेटिकल की इसको निकाला जा सकता है और दूसरा है फिजिक्स से अब यह कहां पढ़ेंगे नहीं है नहीं है तुमारे कोर्स में नहीं है वाला प्रेडियस अप्रविचर की इक्वेशन होती है वन प्लस दी वाई बाई डी एक्स का होल स्कषे एक आउं कि पावर 3 by 2 अपाउन डी स्क्धार उइ भाई बाई गॉस्क्कोर फेर को पता हो, Y is a function of X? अरे नहीं आया? र्वायज़ दिया हो, तो पर यह बहुता है, 1 बढ़ने रोडिक से whole square कआव थी पाँ 3 by 2 by D square by D x square सब नहीं कोरा टीक, में नहीं बहुता है? D अरे हा ना बुल? Yes, sir. कुई अरह बाढ़ कोई? नहीं है. चलो. तुम्हाने भी रीडिजे करें चरह वह सवाल आए था के एक्जाम में एक बहुत सुंदर सवाल था हूँ आई कैफ जी कैफ वहला एडवांस के टेस्ट था ना तुम्हारा शायद है अभी पूछ नुमाना है एका इसे प्रजेक्टेल जा रहा है उसमें एक्सलेशन दिया है कुछ में था या किसमें था मैंने वी डॉबल श्रू निसस्ट कराए शायद इसलिंगे याद आया जलो मैं उसमें चल्चा करना ठोटो वन काशी अवर डी स्कॉर इसकोर सबने बोला ठीक मैंने यह बोला इसका बहुत बढ़ी है आप फिजिक्स में पिजिक्स में कैसे और यह एक्सलेशन ऐसे अब लॉजिकल यह थीटा है तो यह परपेंडिकुलर है और यह यह पैरलल यह जो भी बोलना को दिकत नहीं यह परपेंडिकुलर यह आज जो आप बोलना चाहो अगर आप ध्यान से देखो तो एका एक पर लेला अगमोलन के इसकी स्पीट चेंज अगर मैं इसे एक instantaneous circle बाणनों चेंटर तो क्या यह यह वाला एक्सिरेशन कैसका AR radial है यह जो भाएं इस instantaneous circle का radius of curvature ही तो मुझे निकालना है क्या मैं बोल सकता हूं कि AR at this instant यह परपेंडिकुलर एड दिस इंसेंट इस बेसिकली स्पीड का स्कॉयर बाई आर सी और मुझे लगाएं तुम्हें आया आया की नहीं आया अगर हम फिजिक्स के हिसाफ से चलें तो क्या रेडिश ऑपर वेचर एफ परपेंडिकुलर इस वी स्कॉयर बाई आर सी क्या तो पीचिक के केसमें क्या निकालते स्वाइ पर्पावीं कि यहारार आ जो क्ष magist्व के दो प्रमकों कर सकते हैं वह इस पर्पोनेटी स्पूइर बिश्टकिंट संप क्या संव रेश ऑपाउं ऐस ङाल में प्रपारिशंगे एट एंश्य Harbor Photoshop इंग है नहीं आया में में पहल तो आर्सी को सु वी स्कारवाई पर पर विचर क्या होगा इंफाइनाइट क्या होगा क्या हम बोल सकते हैं कि स्रेट लाइन इस अ इसलिए हमें धर्ती भी तो देख स्टेट नजर आती जब की अर्थी स्टेट बहुत उपर से देखो जो गोल है हमें कैसी लगती गोल अब जिसे तो गोल समझ रहा ग्लोब है के वाली वास समझाईए पतार दोचा सवाल करते हैं मिकलारेटी आजाएगी जोनल रख करियों कि उन्हें बहुत बढ़िया सवाल मिलाओं का क्विस्ट में था किस में था उस वाल जाए पेपर में था चाहिए प्रवाल यह तूमे था चाहिए इसर चला जाओ तो इस जो में बूला चमगा तो इस फ्रसिंपर एक सवाल पूछता हूं आपसे जान्स देखो फिर उल्टक्ष पेपर वह सवाल है वह सब्सक्रों के साथ बढ़ी अधिस करूँ आपको बौट चाहिए तो मापसे सवाल प अधिन पाटिकल फेका मानलो ऐसे बुझे आपने पाटिकल फेका यह 53 दिगरी कितना यह 50 मिटर पर सेंद बोलो क्लिया या ना अचा हूज जाए फांड वुझे दो दो डाइडिस अफर पर वेचर यह प्रोजेक्टाल करेंगा प्टिटल करेगा प्रोजेक्टाल करेगा है और तो सरकेत थोड़ी यह वह हां हां पूल जहां ना इस एक पूचों फाइंट फइंड पॉराःश्न हैनो स्रेच आफटर फेंड हश्वाफटर फबार फने कुछ फाइंड काईर भी दहुटा हां तेरे सामने साल्व नाया है, कॉंसप्ट पता है तेरे को भी कॉंसप्ट सीखना है, दंसे करो इधर लेगा, फरिजोंटल में रफथा 30, वर्टिकल में रफथा 40, एक सेकंड बाद क्या चेंज होगा, ये 30 चेंज होने वाला, क्या 40 चेंज होगा, अरे हा ना बोल, तो वेलाउसिन वाइड डिरेक्शन इन बाद, आपर फन सेकंड क्या होगी, 40 माइनस 10 इंटू 1, क्या 30, उत्यान आं, हथा, ना बोल, मलगत, जिस समय की में बात करना हो उत समय इधर भी रफथार 30, इधर भी 30 तो तो एक कभी तो हाँ ना बोलो जिस समय की बात करी क्यों मैंने ठटी रूट्टू डार्ट लिखा क्योंकि मुझे स्पीड चाहिए मुझे क्या चाहिए अरे हाँ ना बोल यार रेडियस ऑफ करवेचर कहता है कि वी स्क्वाइर बाई ए परपेंडिकुलर वी स्क्वाइर बाई अरे प्रजेक्टायल में तो हमेशा एक्सलेशन नीचे ही रहता है और उसकी वैल्यू टेन रहती है और कैसके दो कंपोनेट करे जाए विलॉस्टी के करे जाते है एक्सलेश यह फॉर्मला नहीं है वी परपेंडिकुलर स्क्वाइर बाई यह गलत है और यह लगाएं तुम्हें आया एक्सलेशन की कंपोनेट करने अलॉंग व्लॉस्टी व्लॉस्टी बोल यस और नो बढ़ी असा बाब एंगल वेंगल देख लेते अगर हम बहुत ध्यांस देगे यही है परपेंडिकुलर कहलाएगा चैश्पी 30 रूट टू है तो रेडियस अपर विच्छ निकल के आया 30 रूट टू का होल स्पायर बाई 10 बाई रूट टू यह आंसर अब जू भी आ रहे है अरे कभी तो हाना बुलो 180 रूट तू 180 रूट तू ध्यांस देख वे तो कोई रॉकेट शाइंस ने राउन प्रखेरू ने रहे है ने रहे है ने रहे है एक आसान कर लो लो को करना तो हुई है इगल दोनों ना भूसा मार दूँ हूँ नहीं तो मैं 10 रूट 2 मीटर से फेगा 45 डेरी पे नदे इस अगा रिचे ने टामस प्राइंड क्या ही आसान है यार हा ना बोल कोई गुराही हे जहां देख और तेन रूट तो ए फॉटिफाइड डिगरी ध्यान देगी दाइज देखिए उन्ना ध्यान से यह देखिए खुपाच्छ चुपाच्छ चुपाच्छ चुपाच सब्सक्राइब कर लोगे कोई इस प्राइब कुछ दे जाए तो कोई खर्ष्ण वाली बात नहीं एक और बात सुना करना मैं से सुन बता दे कैसे करें कोई पार्टिकल एक पार्टिकल एक पार्ट पे चल रहा है बोलगे है उसकी विलॉस्टी इस समय पर है 3 i-cap plus 4 j-cap बोलो गलिये और बोलिये जाए कि acceleration है i-cap plus j-cap बताओ radius of curvature at this instant क्या तू कर सकता है पहले बता क्या करेगा इस समय स्वीड पांच है नहीं आया इस समय स्वीड कितनी है तीने चारे पांच है तो क्या पांच स्क्वाइर भाई ए परपेंडिकल एक प्रपेंडिकल निखा सकता है a.v upon mod of v और क्या a net square equals to a parallel square plus a perpendicular square क्या a net square root 2 पता है ये क्या है component of acceleration along velocity एक मिनिट तुम्हें यही लग रहा है नहीं मैं revision करा रहा हूं मैं तो यह कैफ ही पहली बार देखिए मैं आया मैं किसी भी इंसेंट में velocity reaction बता हो क्या radius पर विचे निकाल सकता है यह सब्सक्राइब कोई गुरही वाली बार नहीं है और प्रोजेक्टाइल किसी पात में पूछ ले कोई दिखका है चलो पेपर का सवाल करा ही देता हूं यह ना बढ़िया सवाल था पेपर 2 में था न शायर नो इसका हिंट देता हूं बढ़िया अच्छे से ध्यान सुनन मनलत तुमने पढ़ा हुआ तो हो गई सवाल क्या है था पेपर 2 में 11 वार को मैं प्रोड़के बताता हूं ध्यान सुने ऐसा एक सवाल आपकी शीट में भी मैं उसके बारें बोल ली रहा पर इससे कम अच्छा है वो यह और अच्छा है है ना बी वाला सवाल एक ही मदुमक् की को बोलते हैं तो हनी बी क्या होती है जग अगर उसने शहाद भर रखा हो तो हनी बी और ठाली होके जारी हो तो भी सबस्क्राइब जयां सुनना कर दो पता ही पड़ा हुआ क्या होगा इसका इस इतिया है समझना और जोन्टल अपर जोन्टल इस फोट्रव टोनिम्हीं पर चेंट जर्च विश्पिट्री अजर्च पुट्री अधर पर गजेटरी अधर पॉस्ट तो जो फोव अलाउं देग आप सुनना इजा सुन उसने बोला कि अबने अच्छी शी इंग रहो ज्यांस देख आप ने फिर अब प्रेटेल फेका जब आपने अपने उस इसी जिए प्र में पता है न पता है कि जैसे मैं तरों सिखा दिया कि तुग आइसके किसी भी पॉइंट पे रेदियों कर विंच इन लिए मैं निए को प्रॉट्पर आपके Hall कितो इसी ट्रेक पे चल अनने दोनों का सेम रहे इन दोनों सबस्केट है radius of there is a common radius of our vector in both the particles the particle which is known as a projectile and the particle which is supposed to move as per our expectation another particle piece now force to move along the same trajectory as another projectile when the particle is at O V naught O O initial point which was the fact so 3-10 not the first part of the part is the second part is it is this part of the goal it is the part of the fact that the particle can be removed from the radius of the region is not coming to us but it is here it is here it is here it is here it is 60 तो यह 10 का इदर कंपूरन के 10 को 60 को 60 की वेल्यू वर्बाइट क्या पांच है तो क्या यहां पे इस जगे पे तो यह पे पेंडिकुल सही बात और पॉला कि एक्सेलेशने टाइस तूपोइंट फई यह कौन सा है रेडियल परपेंडिकुल निखाल सकता हूँ उसका मतला इस उट वी इक्वल टू टू टैनि स्कुयर भाई ए परपेंडिकुल है तुमहारे प्रांट तखे रूँ प्रा जहाए चीज़ सीख रहे पहला जो बोला चमका इसे यह परमिदी लिकलाया चाहिए और हो एंप पता है इनेट पता है इस पता है यह परमिदी लिकला ऊप इंप अचिछिन की डायरेक्षिन अफ नगला ही घला के लाकटम और बैसा तुम्हें दूर दूर तक मेरी बात समा य कि पूश्कम लाए रहा था नहीं अधिक एफ बहु है नएए नहीं अधिक सवाल था बढ़ी जोड़ार काही लोग कहने चला पड़ा नहीं इसके पहले दिया चला पड़ाया होता हुथ थे चल पॉझ सब्सक्राइब देता तो मैं नहीं होता तुमसे इस ओके इस एक मन में होता है क्लियर है आज का इंपॉर्टन कॉंसेट है रेडियो कर विचर अच्छे समझ आया सवालों की कोई कमी कॉंसेट डिलीवर होना चाहिए पिचर क्लियर चलो आके बढ़ते नेक्स लिखो नेक्स ब बात रहे ही फोड़ी और अच्छी चल्च अच्छी के बिला बेशिक पडिउसी चल्चा इसे बिदीन एमसे और मोशन क्या बोलते बैसिकली डामीक्स ओव सब्सक्राइब अवरी केर्फुली इसिए आप सभलाउशन बढ़ते हैं तो दिसमें यह बीकिश्या थे अरे तेय अब हम यह समझते कि यहां में पता पढ़िया है इसलिए इसलिए है इसलिए तो इसलिए इसलिए पढ़ रहे इसलिए इसलिए पढ़ नहीं कौन सा फोर्स चलाता है वो तो ना में centripetal force दो कौन लगाता है पर ये बास है क्या centripetal expression को देने वाला force जो minimum required force है क्या उसे centripetal force कहता है मालनी बार बिल्कुल क्या इसका मैंट्यू dv square by r होता है कौन देता है क्या ये कोई भी दे सकता है बात समझने वाली है बिल्कुल ये force कोई भी डिफ्रेंट डिफ्रेंट तरिक डिए करेंगे मैं आपको एग्जाम्बल दो एक रस्ती बांदो एक रस्ती बांदो जो गुमाओ कौन देर है कौन देर है को दुरेव लीवा यांगे पो एक रिंग लो चल्ना डालदो रिंग रफ्तार देदो कौन गुमाओ कौन गुमाओ कौन गुमाओ Normal will provide you centripetal force YES or NO ै spring lock फिर particle बांदो गुमाओ क्या spring force कौन सा force क्या spring force उसे गुमाओ कुछ ब्रेवाली बार SUN क्या च्बास आप गुम रही है इसके आसपास इलेक्ट्रोन घूम रहा है कौन सा पोर्स घूमारा है एलेक्ट्रोश टेडिक्स कौन सा अरे नहीं आया कौन घूमारा है अगर अपनी ग्रेविटेशनल फील्ड ऐसे हो और पार्टिकल को ऐसे क्यों से छोड़ दो क्या सरकल करता है क्यों सब्सक्राइब क्यों सब्सक्राइब कार्ण जो है वो ट्रेक पे चल रही है उसे कौन घुमाता है और पमाता है यह वो सब इलुस्टेशन जिन से आप रूबरू होंगे अलगलग चेप्टर में कुछ में इस में बाक्यों में अलगलग में आदर अरे हाना बोल सायदी बात ही बात है सब्सक्राइब को भीर है और यह जो पिर क्रेंदा में पर हमारी सर्थाणडर है जिनसे हमारे 99% सवाल बनेगे वो सब यह है पर अधा जो गोला चमका यहार मुझे लगानी तुम्हें आया तो basically there is a requirement of minimum requirement of force that is centripetal force that is mv square by r that should be radial that should be radially invert जो है हमारा acceleration जो है हमारा acceleration जो है क्या वो रिडियल इंवर्ड है समझना चीकि there is a minimum requirement of force there is a minimum requirement of force to move a particle in a circle that is radial force that is and that is known as centripetal force that can be provided by different forces that can be provided by different forces that can be provided by और वो एक्जामबस यह है जो तुम्हें दूर दूर तक समाया है लिखनो तो समझाया है अपनी बाशा में मैंने लिखा रहा है कि भी दिखलो अपनी बाशा में और अफ्तार देश पागल हो जाओ उलक लिए रहे क्या है आपको लिखना क्या है जैसे minimum requirement of force to move a particle in a circle that is radial force and that is known as centriptal force उसको लग्यूट कितना होगा every square by r कितना होगा that force can be provided by different forces for example बुलोग लिए रहे ऐसे लिखना आपने शब्दों मैं कुछ लिखा रहा है आपने शब्दों फुद को लिखना है आपको करते हैं कि हमें समझ में आगया minimum force चाहिए यह चाहिए वो चाहिए अगर मैं आप से सिंपल सी बात करूं कि एक particle है जो रस्ती से बना हुआ है और उसकी रफ्तार वी है और वी कोई बुरही वाली बाद स्पीड कॉंस्टैंट है स्पीड क्या है इसको अगर श्रुटी बनाओ तो कि अंदर सिर्फ है टी अंदर सिर्फ है यह वह चल्य चल एसे रहा इस लाइक्स वर्स इदर है यार हा आपल अब न सब्सक्राइब कर दें खायर किई अग्णीश की अपार्स टाहि ठीड इस विल्कु द पार्णी जाए अर्णीश topics जो है T, तो क्या simply हम लिखे हैं, Tension equals to, force equals to mass into acceleration, force equals to, mass into acceleration, क्या हमारा particle रेच्परेंगी accelerated है, इसलिक हमें F परावर में लगाना चाहिए, क्या F की जगे T लिखना चाहिए, क्या T और mass की जगे M और B square by R, that can also be written as M omega square, that can also be written as M omega square, that is the requirement and that can be fulfilled, that is fulfilled by Tension, tension equals to M B square by R, जो मैं बोला चमका, जो पासाथ मिनिट सुन लो, उतारने ही जल्बाद ही नहीं है, क्योंकि ये feel करना है, जो मैं बोलूँगा, और उसकी थोड़ी feeling आपो सवालों के साथ आएगी, सुनें है बाचे से, ऐसा पूरी कहानी मेला है करी, ये कौन से frame में है, इसा कुछ ग्राउं मैं बतातू, आप चाहूं तो सारे सवाल सब्सक्राइब कर सकते हो, कोई आपको रोगने वाला, पर जो concept लाया जा रहा है, centrifugal force, क्या चीज, वो आपको डराने के लिए नहीं है, बच्छा उसो डर जैते, centrifugal force समझ भी आया, अब उसको feel करके वो इसलिए लिए लाया गया है पर जो समझते वागने थोड़ी से तबलीफ आ सकती है, पर वास्तविक्ता में हो, लॉंग तम में हमारे सवालों को आसान, यह मन में बिठाओ पहली बात तो, है न, खेर, अब मालों में इसी सवाल को, मालों ऐसे frame में करूं, जो भाई साब, फार्टिकल कहां बैठा हुआ ब्लॉक परी, तू कौन? चीटा फ्रेम, चीटा कहां बैठा हुआ है, तो इनर्शिल नर्शिल नर्शिल, नर्शिल में सेकंड लाँ अप्लाई एक रिए, तो अगर में चीटा फ्रेम में पार्टिकल को एक्सलेशन का डाइगरम बना हुआ हूँ, तो एक्सलेशन के ता है चीटा के लिए पार्टिकल का एक्सलेशन किता है, जिरो, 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 जिरो तो चीटे के लिए पार्टिकल बनाओ चीटे के लिए इसका या मास एंडर लग रहा है यह तो हैंगी बढ़ चीटा चूंकी नौनिश्यल प्रेम है और हमें पता है और हमें पता है कि अगर चीटा कोई बिए पार्टिकल नौनिश्यल फ्रेम में हो तो कि सेट्र लगाने के लिए कि सूडो चाहिए यह सूडो की क्या सूडो अलवेज एग सब्सक्राइशन क्या मैंटू इस मास अफ द बाडी इंट एक्टेश्यल अट अब्डेश्यल फ्रेम अब चूटे के लिए एक््सक्राइशन गिता तो चूटे के लिए net force क्या होना जी इसको लिखने का और सोचने का तरीका अलग है इसको लिखने का और सोचने का तरीका नहीं आया इसे सूडो फोर्स जिसे आप क्या बोलते हो संत्री फुबल फूर्स क्या बोलते हो इसे बच्चों को जिस जिस नाम से पढ़ाया जाता है सर्नी तो सुडो है यह तो क्यू दिया का चारान बताता हूं क्यूंकि हमने स्पेशल केस लिए है सपोस्बेश सब्स पार्टिकल कि अब्स कर अगि कर सकता है या एक्षैट सकता ह हम्बारा पारिकल इधर की तरफ दी है और वो बढ़ा रही है तो इसका अरे टेमिशन दोनों माल लेते हैं तो इसका अगर आपन ग्राउंड प्रेम से देखे तो इधर ए रेडियल है इधर एटेमिशन मालो आरे इलपा कितना अब अगर तु चीटा फ्रेम में चले अब पर जब तू FBD बनाएगा जब तू FBD बनाएगा जब तू एक बाद और अच्छे समझ अगरी पार्टिकल ऐसे चल रहा है तो इसका AR इधर है एट इधर है क्या एनट इधर है तो तो इसमें नेट फोर्स भी यहां कहीं लग रहा हूं कोई भी लग रहा हूं मुझे नह अश्कार इसमें सुड़ो ना ची मैं एट फूडो ना ची ए टो टेड़ा तुम उसम दो कमपोरेंट कर लो एग यहां पार्टिकल यह एप डेट को बैलेंस करें अश्कार असलियत में वी स्कार बायार इससूडो फोर्स कंप्लीट शूडो फोर्स और पार्शल अगर रिय तो centrifugal force is nothing it is a pseudo force of radial acceleration यह किसका सूडो यह किसका किसका तो अगर फिल करो इसलिए उसे नया नाम दिया गया कौंसा फोर्स कुछ लगा ने तुम्हें आया कि नहीं आया प्रांट निकल गए नो सब्सक्राइब नहीं है वो रेडियल इसलिए वह बेस्ट कॉम्बिनेशन तु सॉल्ट अप्लेशन के सवाल को दो इसों में तोड़ लिना चाहिए एक रेडियल और एक रेडियल में तो कसम खालो की व विल अलवेज अप्लाई एफोर सेंगी स्क्राइब या रेडियल इसलिए आउटवर्ड जैसे यह लगाया क्या तुम्हें रेडियल डारेक्शन को सूड़ फ्रेम में सौल करा तो रेडियल डारेक्शन प्रोग जीरो होना चाहिए एंड सॉल टेंशन डारेक्शन नॉमली अगर आप चाहते हो आप स्वाल को आसानी से करो टेंशन डारेक्शन को सूड़ो से सौल अमत करो इतना आसान सवाल को का बेस्तरी किसे करना है तो आलवेज अप्लाई सेंट्रिफ्यूगल फोर्स विच इस डेडियली आउटवर्ड इन एडियल डारेक्शन शुद आसा समझे तो आप एक ही सवाल को दो दो फ्रेम में सौल करोगे रीडियल को सौल करोगे चीटा फ्रेम में और टेंशन को सौल करोगे अरे नहीं आया यह यह मुझे पर याद क्या रहना है सौल करने का तरीका कि आलवेज अप्लाई सेंट्रिफ्यूगल फोर्स विच इस कि आलव में खरवी आप गया नहीं लुडब आप एक्षर नवें अच्छिव पार ने ओने बिडियूग तरीक्शन एक होगे इकवारश्य विच्छ सौल ध लिए प्र विचान प्लें नहीं आया यह और नहीं अग्या स्ट करने काए लिगुए क्या वोर्स है लिए टेस्क तुझे मेरी बास समाझ आए पक्तू नया नाम लिया क्या यह समझे आया क्योंकि बैसिकली संट्री कुझा इन फोर्स पॉर्स ओ रादी अग्षिकली तुछ भी समाझ राइद वाट्भ वाट्व टो राइड वाट्व आई आपको लेकना इसें पुझाली सुड़ा अध्या पिल इकना समाल को आसानी चे वावडने का तरीका है कि सेंट्रिप्यूल को फोर्स लगा लें बिच दिए डीयले और दिए बदिटूद आपटीटूद अप्लेट अप्टीटूद आपी स्क्वार आखो अर् है आए माली जी में आपके बिल्कुल बेसिक सिंपल से समाल कूछनू देखिए कैसा बिल्कुल ऐसा पूछनू लोलू साथ की रफतार दो मिटर पर सेकंड है फिर भी सिंपल ही पूछना से को रोकेट सेंस की है एक दो इसे मंदा हो इसे पार्टिकल एको में यह दो गडीन पर सेकंड़ स्वयर वह लूंग यह मास दो किलो का है दोनों ऐसे बंदे हुए है यह बनमाल मेंटर की लेंथ है स्विंक सी दोनों स्विंक पर टेंशन बदाओ टी सिंपल सवाज शर्म आ गई इस वाले केजी को देखो इस ओर सिर्फ अब्दर्टी टू लग रहा है और सब्रबुक ये जिट्रिफिकल फोर्ट्रास बहुत लिए जिए लिए minor silence दो केची वाल के FDT बनाओ, इधर लगा है T2, इधर लगा है T1, और क्या संट्रिफिगल भी इज़ लगा है? संट्रिफिगल की वाल कितने, M, 2 इंटो 2 स्क्वार इंटो 1, तो नहीं दूर दूर कर समा है, M, ओमेगा स्क्वार आर, स्क्वार आरा, तो त1 इक्वार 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 एक्वस के वाल कॉए दिखिए क्वार इन दूर। कि पर बड़े नहीं कि पर रहा है इसे रशी से बंदा हुआ है इसका मास्क दो केजी कितना है दो केजी का है यह बताओ यहां पे टेंचन क्या होगी अपर यह इसका डिएस दो मिटर है कि आपकार आं हुआ आप पने कासे एडाइस से डाइस सबस्केश भी विए निए प्राइश सब्सद्टा हुआ हुआ है इसकार व और यह इसकार ओ आच्छे तो इसे वह ना वर्टिकल तो यह लगा है तो इसे लागा या इसे लागा है नो ने कौन है तो एमजी प्लस मी स्कॉर माई आर एगर बहुत यहां से ज़ोड तेंचल कि लिए डिये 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 डियेक्शन में जैसे लिए अहीं प्लस जी रोला कि टैंचर की विलि एमजी के लिए भीटी 20, Md2 को अगी लगदो? 100 100 100 120 120 Yes sir कितना? 120 सुपर दूदूदूदक समया? Yes माल को एन पटिंगे कितने सकते हैं, बटिंग को पडाए जायागा, शयद महीं पडावो और पालें, कितन होने के बाद ? Yes मेरे के टाजी आगया है वो तो आजा ही इदे धे इक माल को पाटिंगे को ऐसा जो इस समय यहां बूदक से दोर रा है और आपने ये 1 मिट्र ये है और ये इंगर 53 डिवी है क्या आप टेंजर बना सकते हूं मास बन के जी बदा दो जली से रफ्तार देच बहुत बेसिक सी बात पर आनी चाहिए क्या बात सिखा चुके है कि हमेशन दो डारेशन मिजवा बनाची ये रेडियल आवार क्या इधर ऐसे क्या इधर लगना है इधर लगना है रहा है तो क्षके था तो तुम्हें नहीं आया एक राएघ क्या कर रहा है क्या श्कुर्ण कंशफ अकुर्ण में अरी चीज़ पता हो तो बैड़ि नहीं पाद सब्सक्राइबρίल दो इक्वेशं गांगी एक व्यक्री सिक्मिशन दूसरी होगी है एग पर जिए और कहते हो क्या कहते हो फिस अब दोन के सवह पड़कर को ही दिटीकल सब्सक्राइब मौशन प्रेडा होता उसको फूरा डिटल में पड़े हैं पर दाता जो में बोला चंहा या, सब्स कि ये तो दुसका स्वाल है रिडाभ में भी पूचा चाए कर या कि तरह कर रहा है रहा है कला न कि दूलिया है उसा एक्स्ट पोजिशन पे टैम सल क्या होगी इस एस मिल भा वशन अब यू अपे ऐसे करो इस जगे एक्स्ट्रीम पोजिशन पर टेंशन क्या होगी। एक्स्ट्रीम पोजिशन पर। सर्कल का समाल नहीं हो एनिलाम भी बोल सकते हैं। जो नहीं बोल। अगर नहीं सोना है तो सोना हो। मेरे सवाल नहीं जंबात हो। एक पार्टिकल पंडलों किताय कर रहा है। एक्स्ट्रीम पोजिशन समझते हैं। एक्स्ट्रीम पोजिशन समझते हैं। एक्स्ट्रीम पोजिशन पर क्या जीर हो जाना है। एक्स्ट्रीम पोजिशन पर क्या जीर हो जाना है। मैंने कुछा टेंचन क्या है उसे लिए नहीं कुछा टेंचन क्या है उसे लिए क्या से क्या है यह ऐसे लुटार टेंचन काकट Park फर्स सेकंड जाई है फर्स गलत है क्यों है मैंने बाल दिया से लोगे से यह तुमने बोला मने माल दिया गलत है यह जो मैं बोलो पहली बाद यह सही है यह गलत है गलत हो समझ लोगे कि एक्स्ट्रीम कोशिल पर पाड़ें गाएक्शन जीरो होता है बाई साँ अगर एक्सेशन जीरो होता तो वापस क्यों आता क्या एक्समाचना फटीकल एक्सट्रीपोशन इस जीरो यह शेशन डूमें डूट्ट्रीटम चैप यह थीटा नौट्टीव एंच्यू सितिस्क्क अब जहां दो तो डुश्का इड़नेशना अशे यह एदर है हां इस समय centrifugal force नहीं दिख जरह रहा है तो आपने तो आपने एक क्वेशन गलत लेखती क्योंकि एक इस एक क्वेशन का क्या एक क्वेशन गलत है इसकी करेक्ट एक क्वेशन क्या है सुनना Mg-e cos theta naught equals to mass into अगर यह theta naught है 90 is 90 minus theta naught Ma sin theta अगर वर्टिकल में एक क्वेशन लेख नहीं है इस वाल है कि इसमें इसमें इधर कोई acceleration यह रेडियो डैरेक्शन में कोई acceleration मियां जबतों मैंने बुलता है रिज़्टियो डैरेक्शन पर छुट लगा वर्चंटियो करता है यह ही तो फिर पहिए इसमाली डैरेक्शन में रेट फोर जीरो होना सिखाने की बात हमेशा सरकल में दो डारेक्शन कौन कौन सी जनरली रिजवाल करो हमेशा 99.9% सवाल इसी से अच्छे से स्वाड होगे पहरता जो बोला चमका तुम्हें समझ दिया है जो पर जे इन एक बार एक सवाल और पूछ रहा पर बार पाटिकल क्या होगा तो पातिकल क्या होगा तो पातिकल क्या होगा रोने चार अश्र दिये वन 2 3 सितंड़ कि हम लग दो को अग्युटर अग्श्टिर नियो पेसरocraticा पिसलम आ यार कंव्ध, और जयरोफ और भाट क्स्क्राइव सकतर नहीं का? नग्यू डाह। करना ने फ्क्रहण से कहसी? टू कि ढोगे है थो आणसर है इयुए। इंसी आश्री एश्रपल्ट कांथ है। का इंस जो का इंसे विंदी पिकाथ है। भी यह जो का इंस हॉआ। इसमें अफ्तार चुला है, डारेक्शन नहीं का, इन तो काउंस ही विलाउस्टी है, एक्षी पूश्टी पर क्या रफ्तार है, काटते एक्षिशन के, जी, तो जी से नीचे आ गया, कभी तो आना गुल, काटते तो simple motion to gravity हो गया, AT इधर वाला नहीं था क्या का, नेक्ष तो यही था, बेटा, इधर AT था, तो इधर भी तो था, पर कर रेजल्टेंट नहीं था, तो इधर भागँगा, AT या, रेजल्टेंट, यह, नी आया, नी आया, नी आया, कि बाता कि इस प्रिंदी की इस चीर हो जाता इस लिए चीर चीरीच जाता है जाथ इसु gefड़ जाए जिए्ट कोरिशन करके शुक्षा जो जिरो कर देता है करते हैं जो मासले से उस पर लगेगा तो तो उसे रेस्पे आने में मलब रेस्पे या उसका फोर्स जीरो पंडे में कोई समाए है एक तुम्हें समझनी आए या यह लोगी डूल रहा है पूल रहा है इसी को आगे बढ़ाऊगा और आप इसकी सर्फूल भी वो सेक्शन यह और भी है आपको पेंडूलम पेंडूलम की सिंपल सिंपल बाते बता चुका था मैंने आपको उसमें टी को स्टू एम्जी प्लस एंवी स्कार भी लिगना सिखा दिया से बीसिंपल पेंडूलम थोड़ी पढ़ाया वी सिंपल कौिकल पेंडूलम पर बात करें जो आपने लास्ट फार्ट पशेद यह संपल पेंडूलम था कैसा था में इसका सरकल होता है उसका सरकल होता है किया मेरी बात लिये रहे उसका यह कैसा होता है होड़ी चलो बहुत बढ़िया आप चलो पर मैं बहुत बहुत बढ़िया बहुत मज़ा है वावा कैसे ध्यान से देखें माल लीजिए कि अपना कॉनिकल पंडला में उसकी बहुत बेसिक सी एक्वेशन है उसे समझे अच्छे से सम मिलके और फिर आके बढ़ जाएंगे आज में पागल हो रहा हूं पढ़ाने के लिए इसलिए बिल समझते हो तो डॉट का मतला वो भी बाहर अच्छा बहुत बढ़िया वी बहार है सबने बोला टीक मैंने बोला बढ़िया सब सोचो इसका जो सरकल है वो हॉरिजोंटल है इसे टरीफिगल फोर्स किता लगेगा किता लगेगा क्या सेंट्रिफिगल फोर्स डिदियले आउटवर्ड लगता है और इसका सरकल हॉरिजोंटल है कि वर्टिकल है तो सिंपल भाई साप्रेश इसेंट्रिफिगल फोर्स इतर की तरफ लगेगा जिसकी वैल्यू है एम बी स्कॉयर भाई क्या सेंट्रिफिगल फोर्स इसेंट्रिफिगल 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 फोर् अब ध्यान देए यह दो एक्षिशन होती अभी और यह पाच वेरीबल कितने इस दो निकाल सकते हैं पांगी से कोई प्रता और बाकी दो कितने आग अब उसमें कोई रॉकेट शाइंस मुझे लगाएं तुम्हें आया नहीं आया इसके और पहपे करूंगी बात लिये रहें चोड़ी सेटिंग डालो कॉनिकल पंडल लो रागे बढ़ो और पाकल हो जाओ आज आज़ो पाकल हो जाते हैं पीक उस्ट्रेक उस्ट्रिफिकल फोर्स जो बात बहले बता हैं इसा और इसको लगाने के बाद के नेट फोर्स जीरो कर लिया जाता है और टेंजिशल डिरेक्शन को नॉर्मली सॉल करा जाता है इसमें कोई शकवाली बात कोई वर्यवाली बात नहीं चलो अप्टोड़ अच्छे चले स्ट्रेशन की तरह बढ़ते धीरे इस तरह बढ़ाते जाएंगे आई यह देखते हैं कैसे माली जी मैं आपको बोलूँ कि एक होरिजोंटल प्लेन है क्या है और बने ऐसे अपनी सर्फेश है टेबल रखी हुई है उसमें फ्रिक्शन है मूँ कितना है मूँ फ्रिक्शन है साथ हम नहीं इस पें लगाई कील से रसी बांदी और उसके ब्लॉघ लिया एंग और उस ब्लॉट को रिफतार दी वीनॉट एक कील लगाई ऐसे सर्फेश्टी कील ठोकी रसी बांदी रफ्तार दी वी नॉट क्या पाटिकल सर्फल करेगा करेगा की ने करेगा वी नॉट कॉंसेंट रहेगा चेंज होगा पकी बाद शोज लो आप से पूचा गया टेंशन इस फंक्शन ऑफ टेंटी सवाल इसमनिया है आप से बुचा गया टेंशन इस फंक्शन ऑफ टाइम टी देखते हैं अभी देखते हैं अच्छा मेरा पहला प्रशन मेरे सवाल में पहला प्रशन की फ्रिक्षन लगेगा की नि लगेगा पक्किवाग, दूसरा प्रशन, स्टैटिक कानेटिक, स्टैटिक कानेटिक, बुट, तीसरा प्रशन, कैसे लगिएगा? इस इंस्टैटिक करें? अब आज का लेक्चर अच्छा है, अक्कल लगा के रखना एट, सेवन, सिक्स, पाइव, अजब वन अगर किसी का अंसर आ रहा है, तो उसके लिए भवानी मालिक है अजब कितने लोग बोलते हैं, वान, टू, मैं बेकू भी बना सकता हूं ऐसे टू, त्री, फोर, फाइव, सेक्स, शर्मावाद, सेवन, एट, हैई निया प्रिक्षन के बारे में आप समझें, अब आपन पढ़ने वाले थोड़ी देर तक फ्रिक्षन प्लस सर्कुलर, क्या पढ़ने वाले, तो मैं फ्रिक्षन के सुभाव के बारे में पता होना, फ्रिक्षन अच्छी चीज है की बुरी? अच्छी चीज है, अच्छी है, हमार लिए अच्छी ही है, फ्रिक्षन बहुत अच्छी चीज है, भई फ्रिक्षन के वह से चलते हैं, हमारी कार फ्रिक्षन के वह से चलती है, अरे हम चलते तो फ्रिक्षन के चलते हैं, अपन दर्दी को पीछे देखलता है, हट, हट, हट तब तो पना के चलते हैं वह पुरही वाली बार इंजन की वेशिए टायर गुमाता है और फिर दर्दी की पीछे दखेलता है तो फिर फ्रिक्षन इसे वह पड़िए रोटेशन में करेंगे बाट डिटेल में डोंट वरी अबाउट इट पर ज्याद रखेंगे फ्रिक्षन अच्छी चीजई जो बैसिकली दो प्रेमी आपसेज पर अचीजिय शुड़ाओ है जो दो फ्रेमी को साथ और यहां सुनही तो सवाल में उसको सब्चनई प्रिक्षन और सर्गुल निकाडब इसे सवाल होगा क्या मेरी बात अच्छा सवाल मतला फ्रिक्षन होगा सब्सक्राइब अच्छा सवाल मतला गारंटीड और रियल स्ट्रिक सिच्वेशन में भी होगा तो जाहिट जिवाते कि अपने ऐसे मालू वो फ्रिक्षन क्या केता है दो प्रेमी रहें तो जैसे एक ब्लॉक रखो आची तरी में अब मालूमें से ड्र छला रहा हूँ यह चल और देना पूरी कोशिश करता है कि साथ रहेंगे तब भी कोशिश करता रहता है कि दोनो जब स्लीपिंग होती और तामना कानेटी फ्रिक्षन लगता इकौन सा लगता है और अगर दोनों तो चेंड सासे इन दोनों बीच में हाथ और इनके बीच में वाला है क्या चीज पर में नीचे वाला जो जादा इह पाइव मांप पर फिर वी उसने कोशिश करी कि मूमेंट आया में चाहता है इसमें ब्लों में भार चाहता है मान कह संतए नहीं करता है। पर तिब्चों के बारे के बहुत अच्छी है कि किने अच्छी है कि त्टिक्स कुर्ण कर और जो प्रोपर मुझे लगाने तुम्हें आया दो बात क्यों दू प्रेमियों को साथ रखना चाहता है ये बात सचाई है और साथ रखने लिए कुछ भी कर सकता है और तीसरी बात उसे फिजिक साती है अब ध्यान सुझ इस पटिकलर सवाल में आपको तीन इलस्टिशन आएंगे जीरे-जी करें अभी इसी के सीक्रीश वह बहुत सही से कॉंसेप्ट समझ में आगा दस बार कह चुक हों क्या रिपीट होगा सवाल कॉंसेट वह बहुत बढ़े हैं यहां पर प्रेमी कौन है यह दोडी प्रेमी लॉग और सर्फेस अचा सर्फेस जीट है तो चली नहीं सकती जो प्रेमी साथ कब रहेंगे जब दोनों ब्लॉग जब दोनों रुख मलब एक तो रुखा होई क्या बना इनके साथ होना पॉसिबल क्या यह फ्रिक्शन अपनी पूरी ताकत जोग देगा इसको रोगने में तो वह सेंटर की रेडियल लगेगा टेंजेंशल रेडियल पर लॉजिक ऐसा ही होना चाहिए उसके सोचने के बारे में मन की फीलिंग के लिए नहीं क्योंकि आगे बहुत अच्छा होता जाएगा पर जो मैं बोला चमका मुझे लगा नहीं तुम्हें तुम्हें आया फिर से सुने फ्रिक्शन चाहता है दो प्रेमी साथ रहें यहां प्रेमी साथ तो फ्रिक्शन लग चाहता मुझेम कि इंसेट वात करें किसी बात करें किसी बात करें रफतार कि तो रफतार किसी इस इंसेट यहां। पूर्स लग नहीं रहा तो किसी भी इंस्टेट पे जब पार्टिकल पारिदा देखे ध्यान से जब कोई भी पार्टिकल अपना मास मैं है इसकी रफतार होगी अंदर की तरफ अपना टेंचन है बाहर की तरफ लग रहे एक एक सवाल है तो अगर काउंसांटेंट मपराबर ऑमेगा इनिशिल प्लस प्लस यह अ प्रेक अना बोल तो पूरे वाली बार पर मेंगा पेनल पडिक आर्फ फैनल की वैलिए डिडियो डिटा भी वैलियो चिडों एक स्ट्रेक्श मालों टेंजेंचली सॉल गरो क्या रेडियल एक स्ट्रेक्श मालों टेंजेंचली सॉल गरो पर पर प्राटिकल की रफतार V नॉट है और उस पे एक स्ट्रेक्श पीछे की तरफ लगा दिया गया मुझे लगानी तो मैं आया नहीं आया बहुत बढ़ीया बाई साब आप देखो ट्रेंशन गी वेलियों क्या आगे वाई वाद सब्सक्राइग गया T equals to M V naught minus mu G T Ka whole square by R This is tension as a function of time T Sir, छोटा से सवाल नहीं यह concept है जो बताता है कि क्या इस वाले सवाल पर friction tendential लगाए? Yes, sir The response Friction कैसे लगाए? Intential कैसे लगाए? Intential पैपे करूँ, समझ आ गया आ गया एकदम बक्का Yes, sir सोच लो Yes, sir उतार अब देखते हैं उन्हें बहुत शरीव दाएक Yes, sir पर्ड़ने अब? Yes, sir चला आजा, अब देखते हैं चलाए सवाल गूलियां में सवाल Actually, क्या है जिसे मालीजिये की अपने ही है ऐसे एक डिस्क है क्या है? एक डिस्क है जिसका रिडियास आर है जिसका रिडियास? आर है जहेर सी बात हैं हमें फ्रिक्शन है कोफिशन व्यू इसका टॉप यू ऐसा है वो उसका साइड यू है टॉप यू साइड यू समझते हो? Yes, sir शाबज इसका टॉप यू है में मासम रख दिया ठीक इस दिसको हम कॉंस्टेंट ओमेगा से घुमा रहें ओमेगा कॉंस्टेंट पर ओमेगा ही पूछी गई है सवाल समझना अच्छे से क्या है? हम चाहते हैं इस सिस्टम को कॉंस्टेंट ओमेगा से घुमाएं Omeaga change निकर रहे हैं पट Omeaga है constant और उस constant की भी हम maximum क्या value रख सकते हैं कि sleeping सवाल समझनी आया what is the maximum possible value of omega so that there is no sleeping सवाल है what is the maximum possible value of omega so that there is no sleeping what is the maximum possible value of omega so that there is no sleeping देखते हैं बिलकुल अभी वहह जिह बहुत थफ नीए दिहां देवर बहुत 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 बाहु निकाल आएगा what is the maximum possible value of omega so that there is no sleeping what is the maximum possible value of omega so that there is no sleeping अचा मेरा पहला सवाल क्या फिक्सिन लगीएगा स्वेका इटक इनिटिक स्वेका इनिटिक स्वेक इनिटिक नहीं हो रही है भाहि है प्लॉंकि ब्लॉक और सुख कि बीश में कुछ के लिवेक्ट फिसली तो अपिसे मेरे बाध करें, कैसे लग नहीं तोым सिल अभग एंग किैसे लग रहा है ईसमझ किदा USA पाटिकल की रफतार चेंज हो नगने की आप शकता गते ही यह होजाएगे नहीं ही आया पर पार्टीकर चलाने के लिए क्या रिडिया है चाहिए अकर फ्रिक्षन अंदर नहीं लगेगा तो क्या अलग हो जाएंगे सभुकि पार्टीकल और गभी जो इस ढिना चाहिक है कि जो इस डिस्क में पॉइंट है उसी के साथ यह ब्हे ब्लॉब इस ब्लॉग के जस्ट नीचे अब रहा बोर सब्राइब तो जो खांसे लॉख को पता है कि ब्लॉट इंदर चंछ दिएन पड़ेगा जैसे तब आ इदर लगेगा 5 अंदर की तरफ 5 मल अंदर की तरफ friction इसे नहीं सोचना पहले समझ यह यह कुछ मींहीं हो सकता है जीरो से लगार सुझा कि इतना प्रिक्षिन गॉद्सक्राइए घॉच्छा ओंड़ टरेकरण शॉच seems के रिखक्ष एक शॉच्छी ए औट जो चाहिए वह टोटısı प्रिक्षिन सेय। से कम हो ना चाहिए तब तो सेफो बनना से इतना फ्रिक्षा है जो चाहिए वो maximum possible से कम होना फ्रिक्षा है जो चाहिए वो maximum possible से हमेशे बाद रेको F required should be less than F max for the condition to be feasible for the condition to be this is the requirement of friction what is the maximum possible mu mg what is the maximum possible normal action mg है yes sir normal action जो पर समझ नीया या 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 यू एम जी एम ने एम को ओमेगा सुवीड इस देली को दू रुत व्यूजी भाइ आर ओमीगा इससे कम हो नी शोंकियो तीस थे मैक्सिमुम एलिए फिर बेकर राइस पांट सिस्जिश्ण प्लूगा एंट शॉना रहें उस्पर आरस फट इसमें अश्चियों उसमें किसे लिए प्रीक्शिंगा प्रीग है इसमें फिक्सिंग आती है व्रिक्शन प्रीजिशिश चांसी महभूबा हो मेरी कब ऐसा मैंने सोचा था हां तुम बिलकुल उल्टी हो आये फिर से यही डिस्क यही ब्लॉक यही सब कुछ पर थोड़ा सट्विष्ट अब उमिग इनीशल जीरो है बर मनेसे भुमाना चालू कर दियाался एलफा रेडियन पर से केंड और स्कटाए़ से उल्टी हो mun Singing ट्रेक्ठीक्री कर लिगते हैं गां एलफा रेडियन पर से कंड वही ब्लॉक न confジャ Bunu करोगे किया कि तुस्क्रेंगा धीदे MC उत्ती रही एक में एक इसा इए उद्धर तेरे नीचे एक ओमेगा एसी आई एक ओमेगा एक ओमेगा एसी आई जब क्या इसलिप कर गई अब एक टाइम एसा है जब ये उड़ा नहीं आया आया की नहीं आया आप से वह पुछा गया अब टाइम आएग्ड़ था यह एक में इस्टार ओमेगा नहीं अब विगा चेंज हो रही हो यह एक आप को दिए हब ज़िए हम पाल कि ओमेगा स्फिंक्स्ट में किसी फोर्स किया विशकता है नहीं गिरता अगर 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 हम रसी से बांग दें और फिक्शनले सर्फेस पे डिस्क को रख दें तो तेंशन अपने ओर रेडिया देगा और दोलों को तीर अफ्तार दें जितनी डिस्की है तो चलते रहें चलेंगे ही निचलें हाँ भाई है क्या रहा है हाँ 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 चलो मैं बताओं आईए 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 चलो इसे देखा इस ब्लॉक को पे फ्रिक्शन के लावा होरिज्टल में और कोई फोर्स है क्या है अगर यहीं तो दिरा था तो थैंक्यू अगर रखन भूद ध्यान से थेखें तो इस ब्लॉक पर फ्रिक्शन के लावा और कोई फोर्स है क्या तो अबेकार रेस्पॉंस दे रहे हो या तो अच्छी सवाल करांगो भाई अचान असन सब हो गए इस फिक्शन के लावा और on the fire और उने का इसका काम चलने वाला अगर साथ रहना है तो इसके डो इसके लोड़े हैं जहां पर जघन नीच वालिसके पांट को तो जो और रहा है को इसको भण्टना पड़ेगा तब तो साथ रहेगा बना साथ जोने, तो इसके निचे पांट, इसके नीचे पइंच ल अब देखो तो इदर ओमेगा स्कूरर और इदर इलफार और अगर बहुत ध्यांग को तो इसका इनेट को कौन दे रहा हो तो बास्तर दिकता में इस ब्लॉग पर फ्रिक्शन ऐसे लग रहा हो और यहां पर रेडियल एक कौन दे रहा है कर दो इतना प्रिक्शन चाहिए इतना प्रिक्शन नहीं आया इतना प्रिक्षन चाहिए तो M into A net A net is Omega की power 4 R square plus alpha square R square और omega असलियत में है alpha T तो कि इनिशलो मेंगा 0 है तो कि ओमेगा फाइनल इको सुए alpha T या मटफ बढ़ा रहा हूं इतना फ्रिक्षन चाहिए जो चाहिए वो maximum possible से maximum possible कितना है तो मैं दूर दूर तक समाच और देख दिया हैंचे दों दरफ square ले लो तो omega की power 4 r square should be less than mu square g square minus alpha square r square बुल yes or no? r square को आण नीचे ले आओ कभी तो हाना बूलो यार कि power 1 by 4 बुल yes or no? omega की value alpha t alpha को भी नीचे दे आओ t this is the answer time इस से कम होना ये वो time है जब हम sleeping start ये अब आज साब ये समनाटे में पहुँचे ना तुम लोग जहां सुन सिर्फ तीन illustration नी करा है मैंने friction का साथ बताया circular के साथ पहला illustration जिसमें friction के टेंडिंशल दे रहा है दूसरा illustration जिसमें तीसरा illustration जिसमें मुझा समझ में आना चाहिए कि friction तीनों दे सकता है क्योंकि उसे physics आती है जैसी जरुत पढ़ती है वैसा फिर अथा जो मैं बोला चमका पकी बार उतारो अरां से देखो कोई तकलीफ हो बेज या पूछो मुझसे फिर भी वापस करते हैं वैट से गूड इलस्टेशन उन्होंने क्या करा जिए ने क्या करा उन्होंने एक रॉट ली क्या लिए रॉट इसमें जी कंचिडर नहीं करना दूना उट पंचिड़ जी ऐसा समझवाब तेकर है अन बोलने क्या हुआ ऐसा क्वेशन में हाँ अब याद जो बोला हुआ अधर सोच के बोला कर दो आइंक रा मत करा को क्लास को पिछली उन्होंने क्या करता था ना एक रॉट ली थी क्या लिए एक रॉट और उस रॉट में ऐसे एक चला पैसा दिया कॉलक मैं पाइं टिक होए टिक और उसको ऐसे बूमाया fel है सटाट करें अललफ़ा इधर सेकंड box इसका मांस एम और उसकी दूरी एल है उसकी दूरी एल है उसकी दूरी एल है बोलो क्लिया अभी चला भूम रहा है आपको लगता चला फोरी दिर बाद स्लिप करने लगे है वह पुचा फानल टाइंड इस्टार स्लिपिंग उसमें लिख लेक तो एस्टीपी एस्टीपी नहीं क्विज 1 3 4 इस पूर तो नॉर्मल फोर्स बिना एम जी के नहीं आ सकता है जबाल करें नहीं सबाल करें नहीं सबाल नहीं आए तो पार्टी बात नहीं लिखन टूम्य वेरी केरफुली पर आप एक बात सम्झो इस रिंग को कॉन एक बीड कर रहा है नोर्मल एक्जर्टेट वाइड थर नहीं हो रही है तो जो रोड का ये वाला पॉंट कर रहा है वो यी बीड भी कर रही है यह वीड के सपॉंगे दो एक्सेलेशन हैं रेडियन जट इस ओमेगा स्कॉरर आर इंट इस अलफा आर यार मुझे लगा निटुम्हें आया राइट विड को यह ओन देगा नॉर्मल वीड को टेंगेंशिल फोर्स कौन देगा बाइदर रॉट अरे कभी तो हाना गुल यह और एक्स्प्रेइन करूं तो भाइच साथ इस पर इधर लगा एक नॉर्मल और चुंकि बाहर जाना चाहेगा तो इसे कौन रोकेगा फ्रिक्शन हाँ अब नॉर्मल म्यू एमजी नहीं है हमेशा नॉर्मल एमजी हो यार्य सा कोई रूल हमारे सब्सक्राइश वालों म रिखतार हम फ्रिक्शन से कहलना आपको आना वह तभी आपको सर्कुलर रोटेशनल सेंटर अपाज अच्छा हो सब्सक्राइब कर देदा विलडियों फ्रिक्शन इसा अच्छा मानो उसके बिना जीवन हमारा अधुरां शाय बिलींकर पातिया और फिक्शन होता तो इसने please consider the good thing cap yen or yeah now get N equals to mass into a tangential initially so far to me about somebody I can II and get fiction equals to centrifugal force that is can be square by R the M omega square a job for it now it's not friction it's not friction to China who maximum say maximum is mu Mg mu in maximum is new into an N is what M alpha M name call get omega is alpha T omega is alpha square T square R less than equal to mu alpha R may I am these less than equal to mu by alpha to me do the work of Samaj again friction but for a different again friction but are thoda different तो यहां पो काम कॉन कर रहा है नॉर्मन कॉन कर रहा है इसी नहीं कह रहा हूं फिजिक्स सीखनी तो दिमाग चलना बिना चले नहीं आ सकती वह अच्छा-चैस सवाल कराएंगे प्राहन निकल गाई भाई वो समझ आया है पकीवा उतार फिर बढ़िया करते हैं आईए ओप तेरी की तेरे मेरे बीच में कैसा है ये बंदन क्या कर रहा है गाट माइप पाइट और लिस्टिशन करते हैं ये सबोग एक स्ट्रिंग है क्या है क्या है एक स्ट्रिंग मासवाली लेंडा केजी पर मीटर किते वाली मासवाली है एक स्ट्रिंग लीजो मासवाणी है उसे जुमाना चालो पूर्ली लो साप ओमेगा से यह उसे ओमेगा से मांलो की लेंद्ध किई की तुमेट लू है कितनी है वह बढ़ी है साब हर्चे के टेंशन से मालग वाद खूल मास ले खूल आ पोचा गया है पुचा गया है अधी पसक्शन of X आप लोग कर सकते हो चलिए मिल के करते है आजब पहुकता हो कि ये मानलो सेंटर ईह है और ये बी है मेरा पहला क्षक जब आप ऐसे हुआ है गड़्रा भर रहे है ते इंचन क्या और हो रहा है बढ़ के लिए यह घड़ के अपय आस में से तो मायंचो जनदे सवाल कुछता हूं करकास मेरा प्रज़ेब आप ऐसे भी जा रहे हो, टैंशन बढ़ रहा है, घट रहा है, बढ़के घट रहा है, बढ़के घट रहा है, बढ़के बढ़ रहा है, बढ़के घट रहा है, बोलो, सब लोग गूलेगे, बोलो, बढ़रा है, बढ़के घट रहा है, बढ़के बढ़ रहा कितों लोग बोलते हैं अनीथा कितों लोग बढ़ रहा है कि अधिन लोग अनीथा के साथ और उन्हें जानके खुशी होगी कि वो सभी लोग गलब हैं गटरा अटेंचन नाव लिसेंट भी वेरी केरफुली एक्सपी जाके डी एक छोटा से अलिमेंट लो इसका मास होगा लेमडा डी एक्स कितना होगा इस चोटे चे पार्टिकल के लेफ्ट वाला हिस्सा इसको इधर के हैं चरा है इस्वाले टैंचन को इसको अगर आप मेधी बनाऊ तो इधर आया टी इनिशेल और इधर आया टी फाइनल अगर मैं इसका पूरो ड़े करफ मनो तो इधर है टी इनिशेल इधर है T-final के साथ इदर एक centrifugal force भी है DM omega square X DM प्रता कौन जादा T-initial T-final सब लग बोलो T-initial कौन? T-initial इदर वाले हिस्से के उधर वाले को यही tension गुमाता है तो जैसे से दूर जा रहे हो यह हिस्सा छोटा होता जा रहा है लोजिकरी भी देखो इदर अगर equation मनाई जाएगी तो ऐसे ही तो लिखी जाएगी तुमारे प्रांट टकेरू फिर से सुन हमने एक्षब जाएगे D से चोटाशा element लिया सोचो उस चोटाशा element को समझो उसके इदर एक हिस्सा है उसके इदर एक हिस्सा है और यह वाला हिस्सा इसको नहीं आया यह जो टेंचन है यह क्या है टी फाइनल और यह क्या है अरे पर एक सेंट्रिफुगल भी तो चाहिए बाहर मुझे लगा नहीं तुम्हें आया तो कौन जादा होगा टी इनिशल की टी फाइनल टी इनिशल और ऐसे हर जगे होता रहेगा तो टी इनिशल के टो टी फाइनल इसंप लिए एक टेंचन डिक्रीजेज लिए भी तो बी थेंचन डिक्रीजेज फ्राम घट नीजा है बड़ नीजा है उगार रा है यान सुन आग्छा सवाल है बढ़ीया क्षै कुछ समझ नहीं है बेज़क पूछें शर्माएं नहीं अभी कुश्यन के लिए थे T initial minus T final equals to lambda omega square x dx पले ता yes or no what is T final minus T initial dt रे x में जागे dt आएगा ना मुझे लगा हैं तुम्हें आया so this is dt or minus dt minus dt this is dt or minus dt मुझे लगा नहीं तुम्हें आया this is dt or minus dt this is minus dt क्योंकि dt असलियत में है T final minus T so this is dt minus dt lambda omega square x dx अब लगाओ limit x की limit कहां से कहां तक 0 से x 0 पर tension क्या है 0 फिर ग्रत कर दीए तुझे पता ही नहीं है तुझे जब x 0 है तो tension पता नहीं है quality सवाल है ध्यां से समझो limit लगा देगो न 0 to x तो यहां पर आएका tension at 0 जो तुझे पता नहीं है और यहां पर आएका tension at x दोनों ही variable हो गए अरे हा ना बोल इसलिए 0 से x limit लगाने से फायदा होने वाला तुम्हारे प्रांट टके रूँ अरे कभी तो हा ना बोल अब सोच limit कहां चका लगाँ x से l जब l है तो tension क्या है end पर tension क्या है क्योंकि उसके आगे घुमाने के लिए कोई भी अरे हा ना बोल लिया उसके आगे घुमाने के लिए नहीं आया नहीं आया प्रांट निकल गए बाई चाप तो limit क्या लगाई जाएगी वो सुने सुम्दर्था से limit लगाई जाएगी x से l तो यहाँ पर आएगा t is a function of x और यहाँ आएगा 0 तो मारे प्रांट प्रकेर हूँ अरे हा ना तो बोल अब देख 0 minus of minus t x क्या this is t is a function of x this is t is a function of x अब जहां सो लम्डा ओमेगा स्क्वार x का integration x स्क्वार बाटी तो आंसर आया लेम्डा ओमेगा स्क्वाइड एल स्क्वाइड माइनस x स्क्वाइड वाइड टू this is the answer this is the answer ऐसे मत देखो पर ने सही करा है तुम गलत सोच रहे थे इसी दिए सवाल कराया है सवाल सुन्दर है तुम्हें समझ पुता है ज्यादा समझ आजया का तरीका और बता सकता हूं इसका पर समझ दो यसको तुम्हें सके बाद बेसिकली टेंशन क्यूं आएगा क्यों कि आगे वाले को घुमाना इसके आगे को दूजी नहीं तो कोई संट्रिक प्रश या संट्रिकल फॉर्स एक रिक्वार्मेंट इस इस पॉइंट के बाद कोई भी हैं तुद्ध टेंशन लग जाए कि तो इसको घुमाएगा हवा को इसलिए महां पर कोई टेंशन कि आप चाहो तो उसका एक बड़ा सॉलिशन और देता हूं हाला कि सॉलिशन तभी समझ में आता है जब अपने को बेसिक वाला समझ ऐसा समझों कि वो इसका चोटा तरीका निकाल दिया गया आंसर देखके पर उसकी डिरेक्ट फील आए ज़रूरी हमें इसकी कोंची डिरेक् करता है कि आप टेंशन का क्या हो रहा है पर दा जो मैं बोला चमका कैसे सो सकते नियान सुना अगर आप और ध्यान से देखो तो सब्सक्राइब कि यह आपकी रॉड है वो ही घुमरी है कर दी वह ही सब को एक स्थूरी के बाद वाली इसको देखो सिर्फ अगर इसको देख पूरा इसको बॉडी ले रहा हूं और इधर को अटेंशन है नहीं अर्यार हाना बुल मुझे लगाएं तुम्हें आया कि नहीं आया यह टेंशन जो इसे गुमार पर यह पॉइंट मास नहीं है इसका सेंटर मास का होगा इसके सेंटर पे यहां जिसकी बास्तविक दूरी क जिнего रीयां समझना इसका सेंटर यहां से होगा ल माइनस एक्स वाइंट तो इसे दूरी होई यह ठीक दूरैंत message of L plus X by 2 of mass जो इस पूरे सिस्टम का मास है यह दूरी यह L minus X तो इसका मास है लेम्डा L minus X लेम्डा अब इसको घुमाने अले सिर्टी इस फंक्शन आफ से जो बन लिख रहे हैं तो ती इस फंक्शन आफ सेंपली इस M M is lambda L minus X omega square अरे हा ना बोल इंटु आर कितना L plus X by 2 answer अरे भाई साब तुमारे प्रांच रखेरू प्रांच रखेरू प्रांट हेरू इस कोई गुराई सोचुलो आ तैसल स्टम्ण यह प्रांच पक्की बाद सर्पुलर रोटेशनल सेंटर आफ मास वर्पर नरजी जितना मैं और सर यवी सर बढ़ा रहे न आपको जितना हम बोले हैं उसमें ज़्यादा अक्कल लगाने की आवशकता बहुत ज़्यादा ही पढ़ाएंगे आपको पर उससे भी ज़्यादा बहुत है वास्तविक्ता में पर जितनी रिक्वार्मेंट उसे बहुत ज़्यादा बढ़ाएंगे क्यों रोटेशन तो आप चार मेरे पढ़ लो तो भी हो खतम नहीं इतना बढ़ा है गुड इलाइशन अगेल इसकी फॉर्मेट इसलिए उस सवाल को समझें भी सही और उसकी फॉर्मेट को याद भी रखें सवाल कैँ ध्यान से समझें आप सबाल कैता है कि अगर आपके पास एक रिंग है क्या है यह लेंडडा केजी परवीटर तुम लेंडा सिग्मा रो समझते हो जब भी पढ़ेगी जब भी लीनियर वेरिशन अगर पढ़ेंगे बहुत सारी बाते तो लेंडा सिग्मा जब एरिया के साथ वरियेशन हो इसके साथ और रो जब वाल्यूम जैसे अगर आपन रिंग ले रहें तो इसमें लेंडा लेना सिग्मा रो उसारि लेंडा स्वेशन हो बैसे सब्सक्राइब ल्यूमें गंगे रिंगा मौन भी बैसिक बात है तो हमें एक ring जे दिगाई जिसका radius R था जो Sigma lambda kg पर meter की थी और बोला गया कि ये ring गूं रही है omega से कितने से कैसे intention develop होगी किसमे string जरुरुरुरुरुरुरुरुरु 1 तो इसमें क्या develop होगी tension Warning वो ही पुपचे गई tension in the ring अगर कभी नी सुना हो तो मैं चालू हो जाओ फुदी भरता ना इसे रिंग में टेंचन वाले कई चेप्टर में सवाल आएगा फ्लूड यहां पर ग्रेविटेशन इलेक्ट्रोस्टेटेक्स मेंगरेडिजम कई जगे यह सवाल चमका एक रिंग लिए उसमें क्या पूछे इस रिंग में एक छोट असा एलिमेंट लूँ ऐसे डी थीटा डी थीटा यह इतना चोटा है कि इसको में पॉइंट मास मान सकता हूं क्या मान सकता हूं खेरी थुरा चोटा दिख रहा है मिनो और चोटा लिया आई इसको अपन जूम कर लेते हैं 8X आदो को पता ही नहीं 8X 8 गे रिये बले स्टेट लाइन विल स्लोप एट शाओट अपरीका वालों की बात यह लगे रिया बेटा यह पत्ते नहीं चलते तुझे बहुत पता है बटा तुने खाये डी थीडा डी थीडा कोई बुराई नहीं फुड़ा बड़ा कर दिया अगर आप ध्यान देखो तो कि अगर यह एक रिंग है जिसका रिंग का पाट है तो इसमें टेंचन लगेगी इसकी इधर वाले हिससे द्वारा इससे वाला तो ऐसे लगेगे लॉंग इस टी ओर टी विच वी अश्पोस्ट टू कैल्कुलेट विच वेज़ए इसे हमेशे डाइगरम मनेगा कोई भी चक्टर हो यह एक एक्षिन कौमने सब चक्टर में इसे जब भी हो सवाल है आपको दिमाग में सेट होना उपर कों कों से फो सकते वो अलग बात है आप प windows चप्ट प्रव-एवश तो यह और द nel क्ट अअगर दो आएका टी कौस्टी अजे़ा क्या आएगा थी कौस्टी खी दर भी क्या अगा चैसी चँना इधर वह लीचान ब्ले ऑघे नु मारली कि नेट फोर्फ तो दे तंटर 2T sin D Theta अब इस फोर्फ को बैलेंस कंटिक लिए उपर कोई फोर्स होना जो हर जैटर में अलग अलग होगा ग्रेटेशन होगा तो ग्रेटेशनल फोर्स उसमें क्या करेंगे यहां पर रिंग लगे आपर माश देंगे फोर्फ लगी जब जी तक याद रही उस याद आए गा सर नहीं इंवा civ वाली बात निया इस प्रटीकुलर सवाल में सुर्टिकhी इस मास धीम दिश्मात जाइट था ये लैंडा इंटु लेंट्ट यानल कितनी हुई di m omega square r this is balanced by tt sin d theta this is balanced by two D sin d theta मेरी बात याँ सुनना we solve करना इसे बल ड़ी हो कितनी लेमडा 2R square omega square d theta equals to 2 t sin d theta सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तो में दूर दूर तक कुछ भी समाझ आया की नहीं आया अरे सोच लो तार लो गोड़ बहुत सुंदर लग रहा है तो अब वह बहुत संदर लग रहा है है यहां से लग पीछ वालों का अनांद है बढ़िया चिंद एकडम कमरा असला यह बिल्कुल तीन पत्ती केलते हैं कसी लो का बद्यों वहां बहार किवार है मुत पत्यों का यहांद है भी वहां वहां यहां टू यहार है उल्चे हूारा ओपा लुग अजया है बहांद है एक ऐसी जीज पे सवाल जिससे तुम बहुत वाकिफ हो, कटोरा So here comes कटोरा सवाल Suppose you have a कटोरा Of radius R Of radius R बोलग लिया अभी पहले सवाल में मानते है कि कोई फ्रिक्शन नही है Mu is not present Suppose there is a block of mass M There is a block of mass M At an angle theta बुल गलिया और बुला गया कि ये constant omega से system घूम रहा है और ये भी बुला गया कि There is no slipping There is No slipping किसके बीच में कटोरे हो फ्रिक्शन नहीं है हमने कुछ ऐसा arrangement पहले चे रफ्तार दे के रखी कि इनके बीच में कोई slipping अगर ऐसा है तो आप से पूछा गया find omega in terms of R Theta G N वे बहाँ चलो पर आपाँ इस पाटिक्वर सेंटरिफ्यूल किदर है तेड़ा कि सर्कल इसका ऐसा है तो कि सेंट्रिफ्यूल इसका इधर है M omega square R कितना R कि इसका radius R साइन दीता है M omega square R साइन धीता नीचे लग रहा है M G उपर लग रहा है Normal यह सारे force मिलाकर net force 0 होना क्योंकि कोई tangential explanation नहीं है और radial के लिए क्या हम centrifugal लगा चुके हैं तो इन तीनों का मिलाकर net summation 0 होना Simple equation कोई खास बात नहीं यह थीटा क्यों N cos theta equals to M G पहले बता yes or no and N sin theta equals to M omega square R sin theta मुझे लगा ही नहीं तुम्हें आया पकी बात sin theta ने sin theta को मार दिया इधर से N के रहे रख दी गई M G Y cos theta equals to M omega square R M ने M को मार दिया omega की value G by R cos theta का root root of G by R cos theta का root G by R cos theta का root तुम्हारे प्रांग ट्रकेरू ने उड़े तुम्हारे प्रांग ट्रकेरू ने उड़े अब उड़ जाएं क्योंकि real सवाल यह नहीं है real सवाल अब है real सवाल यह है कि ऐसे कटो रहा है वो ही अपना इस block इस situation में रख दिया गया है M यह theta इसका radius R वो ही omega constant है पर यहां पर coefficient of friction है मिउ पूछा गया फाइंड रेंज ओफ उमेगा फॉर नो स्लिपिंग पर इसा एक और बार आएगा बैंकिंग के टाइंपे जब तुमसे कराओंगा थोड़ा सा दियान सुन फाइंड रेंज ओफ ओफ ओमेगा फॉर नो स्लिपिंग अब एले सुन लो जब friction नहीं था जब friction नहीं था तो इतना omega चाहिए ताकि कोई स्लिपिंग सोच अगर omega सोच अगर omega इससे जादा होता इससे पार्टिकल किदर भागता किदर भागता किदर भागता ऊपर तो friction किदर लगता तो किदर फ्रिक्शन लगता Umie гa बढ़ाते जादे तो कि 1 limit ऐसी जादे जमा भी से अगता किदर नहीं रहागता वह क्या होता मुझे लगा हैं तो मैं आया अगर omega इससे कम होता तो क्या नीचे जाने की कोशिश करता तो friction की दे लगता और omega गटाते तो कैसे नीचे नीचे टेंडिनिसी बढ़ती एक value ऐसी आती जब क्या slip कर जाता उसके corresponding आता omega minimum ये omega minimum से omega maximum की range इसका answer है तुम्हें मेरी बात समझ अरे आई की नी आई? आई आप सुन यानि कि अगर पहला case मैं लूँ जब omega greater than under root g y r cos theta है तो you need to understand कि इस का diagram ऐसे बनेगा कि mass m इदर normal इदर mg नीचे m omega square r sin theta इदर उपर जाना चाहता है तो friction friction इसे ध्यान से देखो तो ये theta तो ये भी theta तो ये भी theta बोल यह सौंड ना equation लेकरना चालू करता हूं ध्यान से सुनना n equals to mg cos theta plus m omega square r sin square theta सुन लो समझ आया है क्या समझ आया है क्या पक्की बाद m omega square r sin theta क्यान के बराबर है ये इदर friction निकला आयेगा क्या निकला आयेगा समझना अच्छे से m omega square r sin theta cos theta minus mg cos theta तो में चमका की नीचमका अगर साथ रहना है तो इतना friction चाहिए किस किताब चमका प्रिक्षन चाहिए किताब में इस वर्टिकल अरिजुनटल रिजॉल करते हैं सवाल लंबा हो जाता है गरद नहीं अगर ऐसे से रिजॉल करोगे तो थोड़ा आसानी से आएगा इतना friction चाहिए इतना friction चाहिए जो चाहिए वह maximum से बहुत ही बेगा रहसपांस जो चाहिए वह maximum से मैं चाहिए थींसए क्वान इस कंटग में इसन आप ऑनचे घ्र साइंग पल्योस ओम मेंगा स्वार त।ाbook interessant अगर सब आया नहीं आया? M ने M को सब तरफ से मार दिया M ने M को सब तरफ से मार दिया विएन से ओमेगा स्वार वा लिट आम इदर लियाओ तो मेगा स्वार आर साइन थीटा common आ गया बचा कॉस थीटा माइनस मुउ साइन थीटा मूझ कॉसथीता प्लस स्टीटा प्लस आएगा निदर आएगा? मुझे लगा निदुम्हें आया तो अमेगा की वेल्योन मेगा शूड बी अमेगा शूड वी लेसदेन रूट ओफ जी वाई मू commence थीटा प्लस स्टीटा अपॉन र स्टीटा cos theta minus mu sin theta तुम्हें दूर दूर तक समझ क्या omega इससे कम हो ना तो ये value omega max है ये value ये value omega max अब तुम बता omega minimum कैसे निकालूँगा क्या omega should be less than under root g by r cos theta इससे कम हो तो सिर्फ क्या change आएगा friction इधर की बजा है तो सोज नॉर्मल में कोई change नहीं आएगा अरे हा ना बोल यार नॉर्मल इधर friction उपर ये omega square r sin theta इधर mg नीचे अरे हा ना बोल दर्फतार में बोलो ये theta ये theta ध्यान से देख तो normal में कोई change नॉर्मल अभी भी उतर रही है क्या मैं तेज बोल रहा हूं या समझ आ रहा है mg cos theta plus m omega square r sin square theta कोई बुराई अब friction की value हो गई mg cos theta नहीं mg sin theta minus m omega square r sin theta cos theta तुम्हें लगा ही नहीं आया अरे आया कि नहीं आया इतना friction होना चाहिए जो होना चाहिए वो maximum से कम होना चाहिए mg cos theta plus mu m omega square r sin square theta रहे कभी तो हाना बोलो त्राम प्रकेरू नहीं उडे नहीं उडे m ने m को m ने m को फिर से वह भी बात देख इज़ है omega लिटम सुदर लिजाओ तो इज़ जी साइन थीटा गया g sin theta minus mu g cos theta अरे हाना बोल less than equal to omega square r sin theta mu sin theta plus cos theta अरे कभी तो हाना बोलो बोलो चमका तो omega should be greater than equal to under root of g sin theta minus mu cos theta upon r sin theta mu sin theta plus cos theta this is omega minimum omega इससे बड़ा होना चाहे प्रांग लिकाल लिया no sir omega इससे बड़ा होना चाहे उससे छोटा होना तो omega की range है omega minimum से लेकर omega इससे बड़ा होना यह answer है इससे बड़ा होना अच्छा था अच्छा था अच्छा था कुछ भी हलका पढ़ाया नहीं गया नहीं गया सबसे अच्छा लेक्टर्स में से यह कही है मैंना इसमें जो आपने अभी तिक पढ़ा है उसको बहुत अच्छे से अप्लाई करा है कोई भी हलका सवाल ने लिया गया तो आच्छा जरूर गर जा गया डंक से वापस पढ़ें है कि नहीं तो आपने बाउल वाले सवाल कर लेते हैं अपने यह भी समलिया थे कि फ्रिक्शन जो होता है वो अच्छा अच्छा था तो अपने बुला थे अच्छा आदमी जो दो प्रेमियों को साथ रखना चाता है दो प्रेमियों को साथ रखना चाता हूं हाँ है अब अक्छे जानते है नसे भी से भी सुरुपर ले लिये जाएं दस अ दशा दस अने कर जाओ तो अबपन वो पण रहे हैं और वे उनित्शें श्क्छा एंपने रीडिन कि दे सकता है है दोलो सैकता है इस्में को शंक्व लीडाइस मेडैप से वह रातलु आ याड़ा यह गण को आफ वा इसलेे से पीसिंटमेर गणिछ है उने को इसमें सब्सक्रांचर इसपार इस को लोगी अपने इसमें स्ट्रीम में करा एंग में करा है इंग में घुमरत रहां कि अधिर तूटी साइन दीटा क्या थी तूटी साइन दीटा और बाकियों मैं ऐसे आई थी चलो बटी याद आपन बात कर चुके तो और आगे बढ़ते हैं समाल ही अच्छे-च्छे कुछ-कुछ एक साइक्लेसिस करड पात में चल रहा है से समझो कि इसका ये अंगल अलफा है ऐसे ही ये अंगल भी अलफा है आपने अगर कभी सुनाओ तो जहां पर अपनी नेचर कॉंकिविटी से कॉंवेक्सिविटी में करवाद करनें इसे बोलते हैं पॉंट ऑफ इंफ्लेक्शन पॉंट ऑफ इंफ्लेक्सिविटी में चाहते हैं हम यह चाहते हैं कि साइक्लिस्ट कि एक दिशल्टि से चल रहा है सिप्ट पॉरा ऐसे पहले ऊपर फिर बहुत लिए रहिता हुंट यह चानल प्रवेश्य पर मैं आपसे बहुत बेसिक सवाल पूछता हूँ जो जेई में एक बार जेई में में फ़र पूछा जाए चुका है मेरे साब से सब बता पाएंगे एक कार ऐसे निकलती है एक सीधी चलती है गड़े मुसे निकलती है कहा नॉर्मल जाता है क्यों आपको mv2 by r provide नहीं कर पाता अरे हा ना तो बोल या तो इसमें लग रहा है नीचे mg क्या लग रहा है mg उपर क्या लग रहा है mv2 by r और क्या लग रहा है उपर n क्या लग रहा है n यहां पर mv2 by r का कोई बतल नहीं क्योंकि r tending to infinity तो mv2 by tending to 0 तो यहां पर चुप चाप n किसको balance कर रहा है mg को मुझे लगा लिए नहीं तुम्हें आया और यहां पर भी n उपर लग रहा है mg नीचे लग रहा है पर क्या mv2 by r भी नीचे है तो यहां पर n है mg plus mv2 by r यहां पर m g है और यहां पर n है mg minus mv2 by r सकता है यस जब अप जीरो हो जाएगा तो अपन इसका साथ चोड़ जायेंगे mg2 by r equals 0 mg । इस तरह की सिच्वेशन में अगर आपन रूट आजी से जएधा क्रॉस कर जाएंगे तो क्या अपना पार्टिकल जो है वो क्या हवा में आ जाएगा जाएगा अगे ने उस वाले सवाल पर आते हैं सवाल यह कहता है कि अगर आपा साइक्लिस इस पर चल रहा है ऐसे ट्रैक प है ना ऐसे अपन पॉइंट मार कर लेते हैं कि चलो मालो यह पॉइंट A, पॉइंट B, यह पॉइंट C, यह पॉइंट D, ऐसे हैं हम से पूछा गया कि इस V की मैक्सिमम पॉसिबल क्या है वी मैक्स फॉर नो स्लेपिंग तू बोल रहा है सारी जो कॉंस्टेंट इस मैक्सिम कि मैक्सिमम डेड़ी उक हो सकती है कि चिसलेपिंग 9 कर सवालिया और कि où की मैक्सिमम में और की स्लेपिंग 1357 ट्र钥 चलनला चाहता है बतां क्सिम Áंस्टेंट की मैक्सिम डռीओ क्या हो सकती है उस्लेपिंग 10.5 यह सोच लो यह बइस किली सnn सवाल जब था मुंने सवाल कि अगर कि अगर हम उस पॉइंट पर भी स्लिप ना करें जो सबसे खतरनाक हो जहां पर स्लिपिंग के सबसे ज्यादा चांसे हो अगर मैं उस जगे भी स्लिप नी करूं तो कहीं और पर स्लिप मुझे लगा हैं तो कहीं और पर स्लिप अब भाइसाफ खोज शुरू हुई उस पॉइंट की जो सबसे खतरनाक है मुझे लगा नहीं सबसे ज्यादा चांसे हो क्योंकि अगर आप बज गए तो क्या बाकी सब जगे बज जाओ होगे नहीं आया बहुत बढ़ी असा अब खोड़ चुरू हुई उसकी देखो ए और यहां से देखते हैं बी सी और डी यह और यह जैसा ही होगा अरे यहार ना बूल बैसे कि उन्हों चप्छा करनी है बी सी डी के बीच में कहां पर इस लगा नहीं तुमें आया है चलो मा सालों कि आप यहां पे कहीं पे हो अगर आप यहां पे गए और भी रफ्तार से जा रहे है तो एं तो उपड़ लगेगा साथी साथ के एंबी स्कुर्वर भाई आर भी थर लगेगा यह जी नीचे लगेगा यह अवाज नहीं आ रही है तो यह थीटा कोई गुरह वाली बा यह है कि बेलंसिंग जबना हगा तो यह यह सत्य के गारेटिक है यह थीक्ट अव्य है दो तो तरीकी फ्रिक्टिन होते है एम रुटायद और फ्, में चाहते हो तो यहां पर रिक्वार्मेंट ऑफ रिक्षन है एम जी साइन थीटा क्या है यह रवान यह क्या है एम जी साइन थीटा और क्या एम की वेल्यू है एम जी कॉस्ट थीटा मइनस मitted स्वेड भाईए मुझे लगा ने तुम्हें आया आया अरे पकी बाद जैसे जैसे आप B से सीटा बडेगा घटेगा गटेगा DCC आवी खिटा बडेगा गटेगा बडेगा गटेगा बडेगा गटेगा खिटा बडेगा तो N N N N N सबश Required friction Required friction F-Max F-Max Mu N होता है F-Max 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 पकी बात पहलों तो परिशान है यह दो friction के चावए यह required है और यह maximum नहीं आया F required बडेगा पर F-Maximum घटेगा तो खत्रा खत्रा बडेगा requirement बड़ रही है और उपलबगता घट रही है नहीं आया requirement बढ़ रही है तो खत्रा बड़ा घटा खत्रा बड़ गया बाइट साथ यानि कि BC में कौन खत्रा C BC c करना है तो सी से सी पे बच जाओ का बच जाओ चादो भाई अब सी से डी चलते हैं सी सी डी नहीं मालो आप यहां पर हो एस एम इदर मुझे लगाई थी तुम्हें आया एम जी क्या में थेच पॉड़ा रहा हूं मालो यह थीटा तो क्या यह भी थीटा कूई बैलेंसिंगे में इसे इंड़ा प्रिक्शन शाबाश के एम की वेल्यू है एम जी कॉस थीटा प्लस एम जी स्वेर बाई आर नहीं आया क्या रिक्वाइड फ्रिक्शन है एम जी साहीं थीटा अरे कभी तो हाना बोलो अरे पक्की बार ओहो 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 एफ मैस अगेन यू एम सबने बोला ठीक मैने भी बोला ठीक जब आप सी से टी जा रहे हो तो थी थीटा बन रहे हो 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 थीटा थीट थेर आटिम ए परसालब सी 2 गुला है क्या है एज क्योक कर एक इधर है सी और एक सी पोइंट के दुष्सके जस्ट ओर झुए के डिसातर्स है बीसा कटरना कि दीमें सल्छा पिएजी सी पर ही उनी है जल्छा पीजी छाफ्र और जज बिफोर और तो शाला उसी दो वार चर्च अगड़नी पड़ें Let's come to the point Just Just before C Just before C Just before C का मतलब B से C वाला ये वाला C ये alpha बोल ये सोनो तो M इदर M E square by R इदर M G इदर Alpha इदर बोल ये सोनो क्या N equals to M G cos alpha Minus M B square by R नहीं आया Required friction is M G sin alpha अरे नहीं आया दिया सुनना विजी कह रहाँ सुनना ऐसे ही Just after C ये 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 M ये M B square by R ये M G ये alpha N की वल्यू M B square by R अरे नहीं आया अरे नहीं आया और F required is again M G sin alpha अब बता हिन दोलों में कौन ज़्यादा खत्रा है ये M G अरे नहीं आया नहीं आया नहीं आया नहीं आया बै रिक्वाइर्मेंट सेव है तो कौन से पॉइंट पर खतरा होगा जहां पर N N कम बाइं तो इस हुरे ट्रैक पर सबसे खतरनाग पॉइंट को अगर just before C पे आप slip नहीं करें तो कहीं और slip नहीं करें तो कहीं और slip नहीं करें तो यहां slip बद कराऊ ये है requirement ये है this should be less than equal to mu M g cos alpha minus m b square by a मुझे लगा नहीं तुमें आया क्या यहां से तुम v ki value निकाल सकते हैं पिर दो पूरा ट्रैक समझ में आया है कि एचेंट बीफोर सी सबसे खतरना के समझ आया है सबसे नहीं यह उतानगा फिर यह सवाल उतानगा को समझ नहीं आए तो मुझे पूछ रहे और है इस देज़ दालना है साइकलेस्ट ओना करूड़पाथ कया है से हाएं थायाँ थायास नहीं में डावर तो मुझे वावर हैं तसीन सथैंख़र हैं आयाहन इस और देख जैसे बालों की आपकी का है क्या है का सिंपल एक सब्सक्राइब ट्रैक पर चल रही है वी स्पीट से वी कॉंस्टेंट है सब्सक्राइब चल रही है जिसका रिडियस एकाई कौन इसको सेंट्रिविटल फोस दे रहा है तो कारी तर मूरती पर ऐसे मूरते चल एसे रहोते तो अश्टना चाहते हैं अब अब करते हैं तो ऐसे फोर्स लगाती है अरे यार हाना हो एंड़ पोई ज़ता है अब यह संजो आपको समझ में आथा कि आए यसा तो आप पर बाइसा तो आड़ी सी रोड पे जारी हो पिर मोड आ जाये तो एक रसी बंदी हो रसी से बाद फिर गूम हो या चाहते ल ब स्कारे पाको इसर य हो यार है तो अब इटना फ्रीक्शं अफरे यह गयूम चेंग समें गुज़ लगानी लगानी तुम्हीं आया in this case maximize mu mg the velocity should be less than equal to root mu rg यानि कि ऐसी track पर हमारी रफतार root mu rg से कम होनी हम चाहते हैं हम चाहते हैं कि हम बहुत रफतार में बुड़े हैं तो हमारा radius of curvature बड़ा होना और mu बी जदा होना mu जदा रखने के लिए हम नहीं आरी गरिप अच्छी रखते हैं मिह दो थोडा फुराज बनाते हैं को बहुत खुदड़ा फुरा बनादो के रफ बना दो पे हो रोड खांवा पर फिर भी बारिश वारिश वारिश गई तो यह उसकता है इसलिए क्या जज़ा रखते हैं इसलिए आपके हाइज़न के तर्ण चोटे होते हैं की बड़े काफी बड़े पर इसका मले नहीं पांच क्लोमेटर का एक तरन है अरे आर हागोल ऐसा नहीं बाईसा आप तो देड कि अधिना सोटें खड़ा कुछ भी हो सकता है जाहिए इसी बात है को अलग बात है पर हईले जो बनाइज जाते हैं अर का ध्यान रखा जाता है सिब बन सी बात क्या है बेसी की बात समझाएं ये हैं फिर आगे बड़ते जैसी बेसी बात स्टाप करके शों किरते हैं हां व Capitalelle एक नोमेंगे हैं आईएmodern प्रिकार अब टी कुस्ट जीरो पर उसकी रफदार जीरो है और उसका एक टेंजिशलेशन एक्सिशन जापन रहे है कार में एक्सिलेशन कौन लाता है इंजिन इंजिक्शन वास्तर दें ग्राउंड प्रेम में लाता है इंजिन में टायर ऐसे वूंता है वो फीछे बाता है फ्रिक्शन फारता है तो एक इंजिक्शन कौन ला रहे है इन जी बहुत बड़ी आदा है प्रेंजी लग रहे ना रीचे सर्थ सर्थ तुमारे गावं में काले यह से कती हो यह चौक यह जैसी बात करते सर्थ यह उन्जी लग रहे यह वो लोग में जो कहते हैं दर्थी पे मंद्शू नहीं किरते अब गर जाके गंते बुद्धी लगाएं तो पता पड़ेगा कि क्या हुआ कि अधिन दो प्ताइन नहीं कि गरनी तो यहाँ पर क्या रेड़ियल इसलेशन फिक्षिन देगा और टेंजेशन ने कि फिक्षिन दों काम करेगा यालिकी प्रिक्षान दों काम करेगा अगर मालो ऐसे इसे इसे देदी गई, तो पुछे जाए, find time when it starts slipping, या find time when it starts slipping, या find velocity when it starts slipping, कुछ भी, बेसिकलि अगर अपन दियान से देखे हैं, तो अपन लिख सकते हैं, अगर ऐसे इसे इसे घुम रहे हैं अपन, मैं ही कहाता हूँ, इसे ध्यान से सुनें आप लो, कोई ऐसे rocket science नहीं है, तो अपन बुलेंगे, बाच सब में का final equals to omega initial plus alpha t, अरे कभी तो हा ना बुल, omega equals to b by a, कभी final velocity b by a, अरे कभी तो हा ना बुल, omega initial is 0 by a, plus alpha, alpha is a by a, अरे हा ना बुल, आ ले आपको मार दिये, क्या b equals to 80, क्या किसी में टी में रफ्तार 80 होगी, क्या होगी, अगर मैं बात करूँ तो इस ब्लॉग पर अगर आपन बहुत ध्यान से समझें, जब इसकी रफ्तार होगी, तो इसके दूए एक तो है a, क्या है a, एक के इसका अंदर की तरफ है b square by r, अरे क्या है, जो इसका जो innate acceleration है, क्या है, जो इसका innate acceleration है वो असलियत में, क्या under root of v e power 4 by r square plus a square, मुझे लगाने कि वह आया, आया, आया कि नहीं आया, बहुत बढ़ी आसा भी लिख दिया हुए, क्या ये innate acceleration सिर्फ आफ सिर्फ friction दे रहा है, कौन दे रहा है, friction, इसके लगा और कोई देने वाला, ये है, tangential पी गोई दे रहा है, radial पी गोई दे रहा है, मतलब असलियत में a, नहीं दे रहें, तो क्या friction यहां कहीं लग रहा है, यहां मुझे लगा नहीं तुम्हें आया, तो बहस्त विक्ता में requirement of friction है, mass into a net, that is b की पावर 4 r square plus a square, बोल यह सब नो, इतना friction चाहिए, इतना friction, जो चाहिए, वो maximum से, यह maximum possible is again less than mu mg, M ने एम को, M ने एम को, बहुत बढ़िया साथ तो v की पावर 4 by r square should be less than equal to mu square g square minus a square, अरे हां आ तो बोल, less than r square, r square यहां था ना, r square किंपावर, तो मैं दूर दूर तक समाए, आया, नहीं आया, अगर तु बहुत ध्यान से देख तो यह value v, इस root mu अरजी से कम है, यहां से कम है, मतब क्या accelerate करते हुए, मुडोगे, तो क्या जल्दी रफ्तार में slip कर जाओ, तो याद करते हैं, कुछ-कुछ वैसा है, मैंने दर्गोए न, डिस्क के उपपर एक block रखके दो सवाल कराये थे, पहले constant omega फिर alpha से, यह वैसे ही सवाल है, तो block basically car है, अरे भाई नहीं आया, आया की नहीं आया, तो basically आप ध्यान से सोचो, तो अगर आप car को constant रफ्तार से, नहीं, अगर आप car को constant रफ्तार से दोडाओगे, तो ज़्यादा रफ्तार तक दोड़ पाएगी, पर अगर बढ़ाते हो यह दोड़ाओगे, तो ज़्यादी रफ्तार पे slip कर जाएगी, नहीं आया, इसे तो car चलाने वाले होते हैं न, रहिसर, उनको बोलते हैं कि अगर आपको जब भी मोड़ना होना, क्या करना हो, मोड़ना हो, तो ज़्यादी रफ्तार बढ़ानी हो उसके पहले की बढ़ा दो, उस समय आपको उसकी रफ्तार बढ़ानी के आवशकता, क्योंकि फ्रिक्शन यह उसे सपोर्ट करता है, तो अगर आप फ्रिक्शन की एनरजी कैसे यूटलाइज करना चाहते हो, मुझे लगा नहीं तुम्हें आया, आया की नहीं आया, तो यह कहानी है, अगर अगर आपन बहुत जहां देखें, अच्छे समय टाइम निकाला हो, तो भी को 80 रख दो, भी को क्या रख दो, तो निकल आया, उधार फिर आगे बढ़ते हैं, मैं कुछ और बात समझाता हूँ आपको, उताल लेगे तुम लोगाने, कोई बढ़ाई बात, नहीं है, चाहे, चाहे, हो गया है, अगर हमें समय के साथ, हमें समय में आया, कि हम इन सब चीजों से, एक वैल्यू तक ही रफ्टार रख साथे, क्योंकि हम म्यू एक लिपिट से जादा बड़ा, म्यू हमारे बहुत ज़दे रखने हैं भी बार ही हो जाए कि तो म्यू लग हो जाए कि तो अच्छा, जब हमें लगा कि हम थोड़ी और रफ्टार से घूमना चाहते हैं अबर रेडियेज भी हमें लिमिट के आगे नहीं बढ़ा सकते, तो हमें एक नहीं सुल्यूशन के बारे में सोचना पड़ा और वो सुल्यूशन था बैंकिंग ओफ रूट्स, बैंकिंग ओफ रूट्स, चक्कर यह हैं कि जब हमारी कार बिल्कु सीरी चबती है, तो नॉर्मल ऐसे लगता है, हमारी कार बिल्कु सीरी नॉर्मल ऐसे लगता है, कोई भी कंपोनेट कभी भी होजोंटल में और सेंट्रिप्टर फोर्स की रिक्वार्मेंट तो हमने बैंकिंग ओफ रूट्स करा बैंकिंग ओफ रूट्स का मतलब तिल्क करा उसे क्या करा तिल्क अमने पहाद बना दिया स्लाइट, बहुत जद नहीं है, से लिए साला इतरा कर दिया, कार वहां से निकल जाए तो ही गिर जाए नीचे, अरे हाना बोल या, फोरा से बना ठीक भासा, डीसेंट, तो मालो हमने ऐसे, इसे बोलते हैं, बैंकिंग का मतलब एंगल पर देना, ये एंगल तीटा, बोलो को ही हम बच सकते हैं, कैसे सुनें, मालीजी के आपकी कार है, क्यों बार, अब उसका पिछवरा आया है, तो तहर ऐसे दिखेंगे ना, चौक्यों के बिल्कुल, के रे इंसानेट आया भी बनाने नहीं आते, रेक्टेंगल बना है, अब समझ में आया, नबर प्रेंट लगी क्यों पीछे, अब यह थोड़ी बता कि नंबर प्रेंट पीछे ही लगाते है, मारे आतो साइट में लगाते है, तो अपकी कार, अबसेडर है उसमें क्या है, कार लगी यह क्या, बाते करणी जैसे खुद तो यहलोग नेम पर आती हूँ, आया, बाते करणी है, तो ला यह सहिए, एच से दिकार, वी से, ठीक, जब कार लगी वी से, यह इसका रेड़ू परवीचर, क्या जाइजी बाते है, सेंत्रीफीगल फौउस बहार की दरफ लगी-घा, बाते है, दुट दि पाया है, मई नीचे क्या लग रहा है,ании कं दॉइँ जिए, इधर क्या लग र मुझे लगा है तो ये थीटा तो ये भी थीटा तो ये भी थीटा तो ये भी थीटा बोल यह सौन ओ तो हमने लिखा N cos theta equals to mg और क्या हमने लिखा N sin theta equals to md square by r आना बोल यार 10 theta equals to v square by rg तो क्या V equals to under root rg 10 theta अरे कभी तो हाना बोल V equals to under root rg 10 तो ये इतनी रफ्तास अगर आप निकलोगे तो आपको कोई friction की आवश्यक्ता और नॉर्मल आपको centripetal force प्रोवाइड कर देगा इसमें कोई दिक्कत वाली बार वीक वस्तों under root rg 10 theta पर वास्तर इता में friction होता है की नहीं है अच्छा ये तो ऐसी बात है कि सोच अगर फिक्शन नहीं आओ तो अगर फिक्शन ना हो तो हाइवेस पे शायद ऐसा लिखा हो कि माला अडिरूट आपको पचास किदिनी आई तो इसे लिखा हो पचास किलोमेटर पर दिया से निकल सको तो निकल लो नहीं तो निपट ले अगर तो हमें तो हमें हुआ है इसके ऐसे सम्झाए जयता है कि इस लोड उड इस बैन नहीं होगा है इसके ऐसे सम्झाए जाता है कि इस लोड इस बैंग पोर 20- 20 पर से कि अधर आपको 20 लिखा हो न रोड इस बैंग for 20 mt. यह जब तो हैं रही हो थाए नही ड्या 50 km per hour, it means at this speed there is no requirement of friction. There is no requirement of friction. समझ नियाया? Now let's come to the reality situation. कैसे? वो वाली बाद कि अगर friction भी है, तो हमें समझ में आया कि इस रफ्तार के तफ्रिक्शन की कोई आपशिकता नहीं है. सोचो अगर रफ्तार, अब मेरे को range of velocity चाहिए. क्या चाहिए? मुझे इस बैंकिंग पर क्या चाहिए? range of velocity. सो अगर तो मेरे को अमेगा की range निक्यों आपशिकता नहीं कुछ कुछ वैसी कहानी है. हमसे बेसिकलिए पूचा के range of velocity on this track. सो देर इस no sleeping. सो देरे इस no sleeping. यानि कि mu है, यानि कि mu है. तो अब हम पढ़ने वाले हैं banking with mu. banking with mu. सुने, reality तो वो यह होता है, इसा ही समझाने की बनाया है. So banking with friction. banking with friction. सिंपल सिवाद mu है. अब अगर हम बात करें कि अगर हमारी रफ्तार under root RG 10 theta से ज़्यादा हो, तो बताओ कार किदर भागना चाहेगी? अगर मेरी रफ्तार under root RG 10 theta से ज़्यादा चाहेगी? तो friction किदर लगेगा? इसे. किदर लगेगा? इसे. कोई पुरानी कहान नहीं है, अगर सक किसी को याद होगी वो omega वाली, तो ऐसी कहानी चलेगी. अगर आज ध्यान से को तो मैं ऐसे बनाता हूँ, देखो, ऐसे. कार को ऐसे ही वापस. इधर के लगेगा? इधर के लगेगा? नीची के लगेगा? फिक्सिन कराएगा? मुझे लगेगा हैं को यादा है? अरे पक्की बाग? अभर कारी कुराणी बापस करें देखो के लगेगा? यह थीटा, यह भी थीटा, यह भी थीटा, यह भी थीटा, यह भी थीटा. सही कर रहांगा? nggak, सब सही सब चले। अरे एक के बाद, एक के लगद थीटा निची कर उत्किणा है भी चले। I the direction ng cos theta मुझे लगा नहीं तुम्हें आया अभी तो हाना बोलो बहुत बढ़ी असा और F की वैली कितनी है देखो Mb square by R cos theta minus mg sin theta इतना friction जो चाहिए वो maximum से कम होना चाहिए maximum mg की mu n? mu mg की mu n? mu n अरे हाना बोल यार this should be equal to mu n and what is n? n is mg cos theta plus m v square by r sin theta यार मुझे लगा नहीं तुम्हें आया? m ने m को सब तरफ से मार दिया v square by r common ले लो तो cos theta cos theta minus mu sin theta cos theta minus mu sin theta less than equal to g mu cos theta plus sin theta मुझे लगाई नहीं तुम्हें आया? so we should be less than equal to root of rg mu cos theta plus sin theta upon cos theta minus mu sin theta velocity इससे कम होनी चाहिए तो क्या यह v max हो गया? yes sir अचल बेकार रेस्पॉंस यह क्या हो गया? v max this is v max इससे जाजार अफ्तार चलाओगे तो क्या slip कर जाओगे? yes sir व बाहर के तरफ इदर की तरफ? r के दर की तरफ? r अब v minimum के लिए क्या करो? देकार रेस्पॉंस आ रहा है या? v minimum के लिए क्या करो? yes sir क्या v minimum के लिए velocity to darges and rade से का बोनी चाहिए? yes sir तो v minimum आजाएगा पर practically इसमें v minimum zero होता है सोचके जेख ऐसे track फूड़ी बनाते हैं कि ऐसा लिगा हो कम से कम 10 km प्रती आस से निकलना बनना ऐसा लगी होता है? अब पता लगा इंजन खराब हो गया निपड़ी प्रैक्टिकली आप अगर ट्रैक्टिक सर्कल पर जाके खड़े भी हो जाओ भूमते हों तब ही आप गिरोगे? ने क्यूकि प्रैक्टिकली थीटा इस लेस देन अंगल ऑफ रिपोस तुछ नहीं परता है थीटा इस अंगल ऑफ रिपोस क्या होता है? तुझे आद है आपको? तो इसलिए मैं इसको वी मिनियों निकलवाने को बहुत है प्रैक्टिकली थीटा इस लेस देन टैन इन्वर्स म्यूँ देरफोर वी मिनिमूम इक्वस जीरो इंप्लाइब तो फिर वी की रफ्तार मूनी चाहिए जीरो से लेकर वी मैक्स तुम्हें मेरी बात समझ है? क्या मैं तेज पढ़ा रहा हूं? क्या बिपो अच्छे समझ आ रहा है? क्या लिक्त आ नहीं है? नहीं है इस पर आलागी मैं थोड़ी चचा और करूमा ट्रैक पे क्या अश्कषा है अंचिकर कार सकती अच्छाने चांच पर ढ़ने करेगे यसरों कार स्लिप नहीं प्रनट जाती है जैसरा क्या करते है आउन दो और बेन हम ट्रैक जाती है अरे हाना गोलिया तो आपको तब जब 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 आपको बताओं वापर कि भी देख लिए कंडिशन में कार फर्स टॉपल से शिपिंग और फर्स लिप्स दें उसके लेलग कंडिशन हो हाइट ऑफ पर डिपन करता है उनके बीच की दूरी पर डिपन करता है उससे दीचे भी नहीं उतारते है किससे लोड से जाजकर आपको ऑटेख करना हुआ तो अट भराव अपर तो नहीं उतारेगा निए उसे पताई कि तोड़ा भी देड़ा होगा तो टॉपल सेंटर मास बहुत रसे निया शिप्ट कर जया था खेर आपको बगाज बिधे अ तो आपको पूरा बढ़ाया जाएगा क्या मेरी पात यहां तक लिए अरे हाना गुल एक दो चोटी-चोटी चीजे हैं लिखो बैंडिक आफ साइकलिस्ट बैंडिक आफ साइकलिस्ट अब इसमें थोड़ा एक यहां पर सवाल आ जाते हैं बढ़ना इसको पढ़ाना रूटेशनल में चाहिए बैंडिक आफ साइकलिस्ट को क्योंकि थोड़ा सा टॉर्क आजाता है बहुत हल्का सा अलागि यह सब समझ आ जाएगा इसको समझ आ हां अज़ने हैंगेसरह मन मैं चबरल मर्सलिय को लिएल्या मान्री झूरणीश्ट हरूदेश्ट हम चुटेशनल में साहिए फ्रैकिरज करें टर्ब्र में चुन आउर्णीन शेद सयुक्ता है जादा कई ऐ सब स्कतर एससा हुको दो ऺड़े, जैसे आपको मूड़ इसे अपको मूड़ाओ, ता आप कैसे मूड़ूंक, देखल नाप ऐसे तेढ़ा ओक yağ और यहminister जैसे अअ जैसेए करना जो गिला द्रीम मूड़ बीसी अ जाना को अनल्क सी नहीं आ जा जा का देख़ाना एअ ऐभा क्या हमें मोड़ते बात कर raise ऐता हैं में गुटने जीकर को छुट कि याहर हाना वो, मैं को थो बैंट लिए वह क्रते हैं कि वह घ्लैंदा कृए क्में पता हैं कि झासमें मोड़ना एंच कर invasion हमें centripetal force चाहिए अब centripetal force जेता को है धर्थी धर्थी को बढ़ना पड़ेगा मुझे चाहिए चाहिए ऐसे असाई से तो लिए लेगी तो अपन क्या करते है एसे जल रहे तो ऐसे बिजर एसे गूंद ऐसे करते है तो धर्थी मातन को कहते है यह मैं तो किर रहा हूं फी दर्थी मात यह अदिन कि इदा वोर्स लगा तीयों घर्थी कि ट्राइट इसकिट आउट संब्स हैंन को रासटरल मोर्स कवा बट्री का तो ख़ hacemos कर लेटा था है कि ही जोब्ड़ेश्वाग्सरिव थे 괜찮 यह चैन बाइट करता है सेंट्रेकर दिन करता है अब कितना बोलो क्लिया तो यह अपना यह अपनी क्या है गुला जिए वन्हीं सैट्टियू है सबने बादी मने गोला एए बहुत बडिया साब जब आ पर बैंडिर आशी नुच ने बने पर ध्यान कि वोरे एप फोर्स का यह शोंग रहे हैं पर तो यह दो सेंटरी ऐंगे का लगे गा मैंज़ चाहिए अच्छा लगेगा इसेंटरी पीटर फोर्स ना लगता है को कि बाड़ित कर दियुत सड़्दीं को जग कर लुगशन को एक संदर आखीelle को प्राइब इसे जब्याति सब्सक्राइब और नॉर्मल लगेगा ऐसे अब नॉर्मल चट्रवास पर लगेगा नॉर्मल महां पर लगे है जहां पर बोड़ी मुझे लगानी तुम्हें आया है अग सिंपल सी बात अगर बैलेंसिंग हो नी तो यह तो समझ में आता है कि N इकोस टूंगी एंद एपकोस इस होना अरिक अगा अगर अगर वह तो था लुप कर्या वाय ने को सूंग सेक्ष्णि को सूंगो अगान एपकोस दूनी पर्फेक्ट्रीपान सिव्यान इस अगर बात आती हों कि थे दिश्य है यह यह इंग थीटा है यह थे इंगल थीटा बोलोगी यह जासे अगल तॉपल भी नहीं करने हैं घुमने भी मतलब क्या साइटलिस्ट का टॉर्क सेंटर अफ मास्के अबहुत जीरो होना अगर जो ने लगा तो पता है अगर नीग पता है आपक अगर यह जाता है क्या करा जाता है और क्रॉस है मुझे जाहीं तुम्हें आया तो फॉर नोपल्टी ध्यान से देखो for no party, क्या torque about CUM should be equal to 0 implies torque of normal plus torque of F plus torque of MG plus torque of MV square YR should be equal to 0. मुझे लगा ही नहीं तुम्हें आया? आया! आया नहीं आया? आया! अच्छा! अगर force वहीं से pass कर जाए जहां पे torque निकाल है? 0! क्या MG और MV square YR वहीं से pass कर जाए? Yes sir! MG और? वहीं से pass कर तो इसका torque 0 इसका torque 0 को ही हो रही? इसका वहीं है? इसका वहीं है torque of N और torque of F क्या 0 होना चाहिए? Yes sir! पर पर मुझे एक बात याद आई ही यार N और F N और F N और F का resultant तो contact force होता है? Yes sir! N और F का resultant तो contact force होता है? Contact force अगर इन दोनों का torque 0 होना है इन दोनों का torque 0 होना है तो क्या इन दोनों का resultant यहीं से pass होना चाहिए? Yes sir! मुझे लगा इंदुमें आया? आया! आया की नहीं आया? आया! क्या resultant of N and F should pass through center of mass? Yes sir! तभी उसका torque 0 होगा और नहीं 0 होना possible? Yes sir! अगर हमीशा इस ही से pass कर जाएगा ऐसे और यह गोही एंदुमें आया? आया! आया की नहीं आया? तो क्या तभ दोनों का resultant of mass ही pass कर गया तो क्या torque 0 हो जाएगा which is a required condition तो ध्याद से देखो 10th theta क्या चीज? 10th theta क्या 10th theta कॉस्तू F पही है? 10th theta कॉस्तू? What is F? What is F? 10th theta कॉस्तू? 10th theta कॉस्तू? What is F? 10th theta कॉस्तू? 10th theta कॉस्तू? 10th theta कॉस्तू? V square by RG याद रहे तो कोई बुराई? नहीं है हमें किस angle पर tilt होना चाहिए? किस रफ्तार से घूमने के लिए? यह हमें पता होना उसका formula है 10th theta equals to V square by RG तुम्हें दूर दूर तक समाज यह थोड़ा top गायब तो नहीं हो लिए? यह थोड़ा top गायब तो नहीं हो लिए? बिल्कुल basic थोड़ा आया की नहीं आया? अचली सर्दूलर में उसके सवाल है HC or VA अगरा है इसलिक करा देते ही नहीं पर अधा जोल बोला चमका उतार डाइगरम भी बनाना पड़ेगा तौर गया अब नहीं आता तो अभी रहने देड़े परिशान मत रहना नहीं नहीं घुम रही तो उसका net talk 0 होना NG and NB score भई आर तो वहीं से पास कर रहे हैं तो पर talk 0 हो गई और N और F तो अगर तो लॉजिकल इसे घुमा रहा है ऐसे अगर तो सेंट्र अवास पर पैटके देखे तो एन इस को कैसे घुमाने की कोशिश कर रहे हैं ऐसे और F ऐसे तो एक अंदर रहेगा और A और दोनों का resultant 0 होना प्रेक्टिकली सोचो को तब होगा जब क्या इन दोनों का resultant ही इस से पास कर जाए तो talk क्या हो जाएगा 0 मैंने वहीं बोला है मैंने कोशिश करी बिना talk के formula के ही आपको बात सिंज़ाए खै योग है बेटनें आप साइगे साइक्ट होना करण पात मौत का कुवा नहीं बुरा देखो चोटी सी चीज़े बिल्कुल टाइम पास देखो मौत का कुवा जरूर देखा होगा आप में ना होवा में आता है मौत का कुवा पांच निट भी लगी है पढ़लो उसके बाद तुम ट्रक चला होगे देखा कारें चलने मात की कार देखा है सब लुगाने तक स्वेस्में वाय भी जगा होगा तुम जाते हैं नहीं तो मैं पकड़े जाने का दर है महले है मालोग एसे स्लिंड्री जा इसस्टम है नहीं मेरको पकड़ाना मैं तो मैंसे शूट किया हूँ एसे अपना मोटोसाइकलिस्ट एसे कुम्रा है वी रफ्तार से किते से वी रफ्तार से एसे वी रफ्तार से घुम्रा जहर से बाते के Mb2 इधर लगेगा और क्या Mb2 इधर लगेगा और क्या Mb2 इधर लगेगा और Mg विल विलेंस Mg शादा श्कूर्ट फ्रिक्शन और Friction तो Friction व्यास देखा तो Mb2 इधर लगेगा अरे कितनी आ गई और F की विलेंस Mg इतना Friction इतना Friction चाहिए इतना Friction जो चाहिए वो अरे को मैक्सिमम से इस इधर लिए इस इतना Friction तो अपको सर्कूर ट्रैक पर यानिकिन और भूमना है तो आपकी रफ्ता इससे ज्यादा होनी मुझे लगा है तो मैं आया इससे ज्यादा होनी चाहिए तो मौत का कुवर मैं से जो इस सेंपल फॉलो करते हैं और जो असली मौत के कुवर्द हो बिल्कु वर्टिकल थोड़े की लिए तो असान हो ज़ते हैं जो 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 चुदी मुझ श्टीव का फ्रेम अंदर तें लगादिया गुल आप चला आप आस्ता वीता में मौत का कुवर्द है तो बेसिकिली तो कारे भी चलाने लगें थोड़े बड़े लेडियस वाले जो उसमें तो कार चलाते हैं चाहो तो आप रख चला ना इसी वाद मुझे को दिक्रत वाली बार अगर कभी आप सब्सक्राइब तो पूरे गोले में घुमा तो तींचा डोग मोटर साइकल है तो गोला होता है जो जाए इसमें कोई खास बात तुम्हें नहीं आया अजा इसे मनको इसमें चुटटे सवाला और ताइम है तो जैसे एक ठाटिकल यूज चाहो तो उतार चाहो तो नहीं और तुमारी कॉल है मैं कोई एक्जेक्टी सवाल नहीं करना हूँ मैं कोज़ रखन दे कैसे सवाब परा सकते हैं उसको पूरा सवागी बतुल दस्वर टेगी में लग जया है तिसे एक तो अच्छी थीज है जिसे एक क्रट्टिकल यूजमेस को लिया जाता है कि अच्छीं को हम रखने लेते हैं पूर शुम को अच्छीं को में में इस कुमारे जोटाँ आठो बोल सिए आठ रेते हैं थाकि और हम इसे तर बुलिट पासने इस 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 प्रोसेस पाइश यू can find out the velocity of a bullet this is one of the process by which we can find out the velocity of a बुलेट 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 इसनों भी धीरे आती है रिज्टिंगास की पिचल की तरहें अरे हाना दोल या वास्तविक्ता में बहुत तेज होती है पता ही इसकी रफ्तार एक दम शाब देखके ऐसे नहीं कर सकते हैं तो ध्यांस देखो क्या करते हैं कि माल नो बुलेट आई अभी बुलेट बी नॉट से आई किते से अग्यां कार्बोर ने की वज़े से उसके रफ्तार प्रकाइब को एक हास चेंच नहीं आए तो कार्बोर लगा तो इसे चेट कराऊ उसे चेट करते ही यह से निकली जिती जिएर में हैं से आप पहुंची कि यह जिए अभी घूमी तो चेट बिल्कुल आमने सामने ओंगे थोड़ा पेंटे तो दो कार्बूर से क्या उपर देखोंका अगर आप इन कार्बूर को इधर से देखों तो कार्बूर में चेट ऐसे नजराइगा एक में यहां और एक में शाइद यहां करी एक आगे वार तस armas हो तो यह जो रहें पर दिश कमका प्रदाइगा आँ कि जिए अटनी ही कि यहां से हाई ही क्या उतनी ही तो जब रुझा उपर चॺ्ड़ा सा घुमा तो जब रुखिया तो पिर छेट बिल्कुल आमने सामने लजराई है हमें आता समने इल उपर तो सब देए वो एसे टिल्टेट नज़र आए, मुझे लगानी निवे आया, तो जो एक टिस्पेश है थी ते लिग लग पे, एक आगे वाली पे औरे, नहीं आया, क्या प्रेक्टिकली हम इन दोनों के बीच का अंगल मेजर कर सकते हैं, मुझे लगानी निवे आया, थीटा, तो जो लग तो हमने लगायाए, को हमें, अच्छा बाइ, तो बेज ज़्यान से देगो, क्या निकलायाया यहा से, टाई, ताइम, जो की दूरी क्रॉस करने में लगाया, किसने, बुलेट ने, तो भाई साब घीटा बाई, ओमेगा इक पॉस नों टाइम, और दैटो बीटा बाई टो जहां रहें तो तो उसलेंच निए अफॉर के लाओकुलेट दिलोस्टी अभर गोरेक्ट फा उप्लेट व्लोस्टी अफॉवर कुलेट व्लोस्टी अभर उदा ले जाहिए तो यह आपकर आने हो गजसे सुनना और कश्राइब समाज़ना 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 इक रहा होना है रिखे गृम्न की उन्म भाइड, कि दो टैये nine. कि अरिख को सब्सक्किल सकते हैं को सब्सक्राइच माविगे जहते हैं . अरिख को सब्सक्राइयोग हुए . और आया . बिसीकली NLM को इसके साथ इंकॉर्परेट करा जा सकता है इंकॉर्परेट आप ऐसे इंग बजया ऐसे कर लो सब्सक्राइब एक वल्लोग लगाओ दू बलोग लगाओ दू भली बाद सब्सक्राइब करें तो इन दो ब्लोग सब्सक्राइब कुछ नहीं आपको सब्सक्राइब करें तो कब साथ चलेंगे कब लगा होंगे के सवाल कुछ जा सकता है अधर बेसिकली यह वहले सवाल है जो दर्दस नमबर सब्जेक्ट हो दर्दस नमबर करें जा सकते हैं मतलब उसमें देरी दरी पटे से साथ आपके सब्सक्राइब करें आएंगे भी सही पर कॉंसेट आप बेसिकली मिश्चथ होगा सर्कुलर के साथ नलम मिला दिया कभी दि बर्टिकल सर्कल इस वोट टिकल सर्कल इस कॉंबिनेशन आप सब्सक्राइब कर दे जा सकते हैं जिसे एक पर सवाल अगर आप देख और अरों मेंग एक सब्सक्राइब कराया नहीं तो ध्यान एक्टना एक्टम उप धायता हूं क्या आंके भ्लॉक और यहां से एक डिंस् तो आपने ग्रू काट दिया क्या काट दिया अब ग्रू में पर प्रिक्शन लेसे गूरू क्या है तो सोच जब कर बाहर बागे का रहा है जब आड़ी कर बागेगा सोच की दिवर से बाहर कौन ले जा रहा है अब ग्राउं प्रिक्शन ताही नौर्म तैसे अज़र है पाल जायेका जायेका तुम्हें भूल असर एंब इसकान पाल लेखा इसको बॉट अब आपके शुचना it's not an easy question it's a conceptually very good question which I asked you just now so try to solve it sochna गर जाके मुझे समझ आगया तुम्हें बाद समझ में आगे कि इसे बाहर कौन ले जाएगा centricular course पर उस तो ground frame पूरी है that is not a realistic force that is not a that is not a realistic force इसका बला कोई तो और है या कुछ तो असा हो रहा है जो मैं पकड़ तो सुचना इसे ground frame में बाहर सवाल ये है अभी मत सोचो टाइम लगा न अच्छे से दो एक दो lecture बाद ही बताऊ वाम है असानी से नहीं अकल लगा न तुम लोग खुद और एक प्रकार की बाद के सवाल ना सकते अच्छा नहीं पर कर खासव जाना है तो एक साथ दिखाएंगे तो आपको चलता हूँ नजर अच्छा बाद है तो पहले आपने देख्ते हो तो आपन जो है योज लिया प्रिफ्य खर्ट एंस तक है यह दो किसिकाले ना है किसे तवाले फंद दे ना यह दो हम आके देखें एसे मनदेगो तुम कोई बहुत कालि यह जमाने में डी सियार थे इसे दो, आढ़िए, भी तो, पूले ड़ेग आइजि़ मुझे जड़ी मुझे हैं भी गाले गैंगे, सौल्हा, लाइट थी नहीं तुमाने गाओं में थी लाइट? सौल्टिक है बास करो याँ लाइट आजी नहीं तुमाने गाओं में टूपिस तूपिसफे नगी तूपाइटा है। लंगे का तूपिसधे नगी का तूपिस ही अभी क्वार्य चोड़ते हों अब चले के कि वाराज़ doin चोड़ते हैं। बेसिकली वो क्या रता था एक पर उल्पियाट में बहुत शांदार सवाल आये था मैं ऐसे चोड़ा आइडिया देता हुशा अगर आपने वह कैसे ट्रश्ट देखी हो न ती स्रीज की आदिरी बहुत चाहिए तू ऐसे चलता है यहां पे बेसिकली हैं नगा होता है एक और अपने यह चुछे मटा बखालि तक्रें यह घड़िण से सिंग्र लेता है एशा समझोंगा और तक्रेंग बूरी और इदार होता है जब पूरी इदर मोटा नगा होता है तो प्रियो मोटा नगता हो जाता है और देरे देरे चेंज़ अ को है टाउसने फिर एंग रोल होत यह वाला जगा इसका इनीश देन नौ है इनीश जए बेटी अनौ इनीश डीए इस तो यह आरनौ चेंज हो रहा कि फिक्सद गोड़ा हैं तो ओमेगा भी छिंग दो यह क्योंकि स्पीड रहे हैं ज एक ंगाएं तोने आया आया क्या इंठान रोना इन उसको पूरा इसने कि तरीगी और प्लेयर हो या तरो कॉल कई तक थे गूंता था उसको रख दिर देख अहूं अरे वो डिस गूंती निदी पुरानी मिक्सरों लिखाते हैं को अजया ऐसे उठागे रगजिए थे हो तो वो बेसिकली वो सब इसी फंडे पे बेज़ रहते हैं लगातार उचलती रहती है और उसके वो जो है रहता है वो उसके साथ-साथ गूंता जाता है वो नी गूंता मतलब वो चक्का उसके साथ-साथ तो उसके रेडियस है वो कम और जाएदा होता रहते है समय के साथ तो अपर यह उन्होंने आप दिया फिर उन्होंने बेसिकली आरे संक्शन ऑफ टाइंटी अगरा पूचे तो जोड़ी लगी कल्कुलिशिटी आपके वास में पूरे एक चक्कर में पूरे एक चक्कर में यह बी थिकने घट जाती है पूरे चकर में अप्टी आप थीटा गोंगे कितना गोंगे कितना गोंगे तो आप लॉजिकली सोचो तो आप टूपाई एंगल में तूपाई एंगल में क्या बी थिकने घट जाती है तो क्या एक एंगल में P by 2Pi Theta गटेगी? तो मालो कि जब तर आप Theta गुंचुके हो क्या R का Radius होगा? R0 minus P Theta by 2Pi? यार मुझे लगाये मिद्मे आया? I am. क्या this is R as a function of time T? Yes Sir. This is R as a function of? Time T. Time T. और हमें बात बता है कि अगर speed constant है तो speed equals to Omega R. speed equals to? speed equals to Omega. और ओमेगा इस दी थीटा वा डीटी एंड र यू विल गड़े दे फंक्शन आफ टाइम थीटा यहां रखोंगे तो के इंटिग्रेट करते हो अंसर नजर आ रहा है तुम्हें दूर दूर तब कुछ भी सवाएंगे तो आर ओमेगा क्या रिस फंक्शन आफ थीटा पता है अंटिग्रेट करेंगे तो आंसर आतो नजर आएंगे खेर वो इक अलट बाद पर ता कुछ कुछ बात समझ में आई ऐसी रोल वाली बाते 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 आई जाती जैसे एक सवाल है एक चुली धान समझ रही मैं है अगर आपको त्यान देवा तो ऐसे एक मैं ज्यादा करने और फिर वह एंगे भाट वहीं हुता हो ओ। फिर नम्हीं मेल अधा एलिया इदर ही जजादा है उसे भरा कंपड़ा नहीं रह पर इसके लिए पादल हो नहीं कि आवशकता, नहीं है, जितना हम बोल रहे हैं, विच इस मोर दन सफिशियंट है, मोर दन सफिशियंट है वो, पर आपको हो सकता है बहुता ही चीज़ ऐसे दिख्या है, जो आपको लगे अभी तो है नहीं, इसका कोई पार, इसमें इसके मेक यह वो तांगे कटाए रहे हैं, एक बार इसी प्रॉलम होई जो किसी मलब इक अड़ी कतिकत बात है कि वो कि तांगे चाल रहा था, अब क्या हो कि तांगे में वीडियो नहीं पर साला वीडियो हो जाए लगी ऐसा लगा कि तांगा चली नही रहा, घजित रहा यह है, जब आगा घसे ट्राइब अगा अगे सब चलाए को चला नियुक्त तो उसको आप एंप जो कि सो थैंक किसके तांगे कर समझें आप अच्छे से सब्सक्राइब तो यह इसा समझदों की फोटो थो करता रहता है ऑफ यह बिलकी पांच फोटो एक जिए जाए जाए एक डिखाए जेती है इसमें पोई शक्वाली बात अब यहां पर गलती क्या हुई कि जब देखाने किया तो गसिता वह लगा तो टायर ऐसे ही लगे कि इसाले टायर भूम ही निये रहे वह ऐसा इसलिए हुआ कि टायर के खूमने की रफटा रूमेगा सुच अगर कुछ देर बाद टू यहां चाहे और वन यहां चला जाए तो आप मेरा फोटो फेग में की रफटार भी यही है तो आपको शेशन लगे रटायर आप जितनी देर में स्पोक पिछला इस पोग उसी पोजिशन में आज़े ता जिस पोजिशन ने से तो आपके फोटो फेट में रफटार भी वोगी है तो अई यह नहीं आया राटाब के लिए तो आपको टांगा अधर टायर ने भूमिए आपको तभी शेशन लगेगा जब आपको एक सूप यहां पर हो फिर फूर्दियर बस यह स्पोक ऐसे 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 ऑसे पर आप तब आपने दूसरा फोटो कहचा है अरे नहीं आया तो आपके लिए जो कभी भी तायर भूमा नहीं है आपको शेशरी लगेगा अरे हाना बोलिया यह प्रेक्टिकल प्राउलम है बिल्कुल प्रेक्टिकल प्राउलम जो जो इंडस्री में थी और उसमें ध्यान नखा जाता पकी बार तो दिराश तो अदिक्स विकें इस्टिकल तो सर्कुलर बॉह बढ़ बढ़ है समाथ रोटेशन के साथ भी आएंगे रोटेशन अपना अच्छा हो सकते जब अपना एलफा थीटा और ओर ओमेगा अच्छा क्यूंकि बेसिकली टॉक्टिकों और इलफा ही तो है तोर्क इकोस्टू आई आची मोमेंट और इनर्शिया और एलफा आपन सीख चुके हैं नहीं आया ना तो आपन रोटेशन में चीए आपन सुचेए टॉर्क आर्क प्रॉस है क्या सीखेंगे सबसे पहले शुरूआज करें हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया थे किसे बेसिक फॉम आपने आप में तीनों के बारे में पूरा ग्यान क्योंकि अपने आप में तीनों एक अच्छी चीजिए एल्फा टॉर्क आई बैक पैक कर लो सुनने से कोई मतलब है चादी कर्मारी चल्या अ करते हैं बहुत इमानदार जी के सब लोग काम कर गया है एक अच्छी वर्मा प्रस्च नमबर एक और दो तीन चार पाँच अच्छ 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 आठ नौ दस जारा नहां एक मुझे पढ़ने तो दो हाँ अब अरे अरे अब सटल हो जो क्या हो गया क्या हुआ आगे पीछे में गया और तुन्हें बीच रुपर दिये नहीं दिये कॉंसा पुझे दसो क्या हुआ रवा दसो नहीं का दिक्कते यार अस्टोन अरे बातों की अवाज आ रही है अब जादा ग्यादा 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 अरे बातों की अवाज आ रही है अब जादा ग्यारवा ग्यारवा बारवा बारवा तेरवा फोटीन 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 फिफ्टीन काम करा है श्क्स्टीन ग्यादा सवंटीन दाउट हैं अर्ध मादारी से अच्छा हो जाएगा सवंटीन खेलना थैडा ग्यादा पर्संटिन स्प्रिंग करेंश यह नम्रे इक्वेटर पहला आपको सिंपाशला क्यान सब्सक्राइब तो निए थे ट्वर्ट benefits नुकिन होगे टुपईवाइब ट्वर्टी फट्वर्स कितना को में के अगी टूफईगमने की रफ्तार हो गदर जब रही आधिम एकटर पहले मुझे बताऊ जब आप एकटर पैसे खड़े होते हो तो इसमें एम जी को कौन ब्रे यह लोग तो मान भी लिया एक्विटर भी आप एमजी ऐसे नहीं लगता है तो अपन बोर्ट पर से बनाते हैं एमजी अंदर की तरफ है एमजी जी के लिए नाइन पॉंट एटेस अपने लेडियस अवर्थ 6400 क्लूम्टर के आसपा जी के वल्यू जी एमी वाई री स्क्वा अशरम सफ ऑफ वाई री स्क्वाइर गचीज़ अगरम बात जी तो बन स्थे लिए लेट गारे हैं अगर अगर अपन बहुत द्यान तो बेजिकली हम जो मेजर करते कभी वेंग मशीन पर खड़े तो नॉर्मल मेजर करते हैं क्या मिजर करते हैं गए निग घूम भी रहे मेस्ट में ये मेजर कर रहे हो थो आपको पताई यह की वैलिव हैं की वैलिय तो हमें दटी गोल नजराती पर तजो में बोला क्या चमका कोई बुरह वाली बात दो नहीं तो यह निफेक्टिव आ गया दूसरे पार्ट में उसने पूछा कि बताओ में इसको कितनी रफ्तार से घुमाओं और अर्थ को में कितनी रफ्तार से कि यह mg 2 होजए तो इसको mg o יज निकालेगा नीलेगा है क्या सबाट होगे 17, 18, 19, 19 को दिकट, पक्की बार, गुट, बóriaसक्त के बाइस सोच गारे था, ये 22 जैसा ही कुछ गुच गुच गारे, दियान दिया ओना तो हो गुच गया, गुच गुच गध, 20, 20, 21, सोच लो, 23, 23, काम कराई, 24, 24, 24 25 काम कराए 26 26 पका जूट तो नहीं कोल रहे 27 27 27 27 मैं बता दूँगा मैं बता दूगा मैं बता दूगा मुझे बदा कुछ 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 काटका होगा don't worry परिशाद मतो और हो गया था अच्छी बात है नहीं बात है जिसके बातों की आवाज आगे ने पक्का आईटी कसम खा रहा हूं कि मैंना समुसा नहीं खिलाओंगा उसे कनफाम है मतलब और पक्का दो लोग समुसे से बंचेते हैं आच सब चोब लाक्स का कोई बरोसा इधर स उसमें आपको ब्लॉग रखा हुआ यहां पर असली तो नौर्मल टीक्षिन एंटी सवाल में बूला गया है कि फ्रिक्षन दिवार और ब्लॉग के बीच में हैं मतलब फ्रिक्षन के रिश्पॉंसिबल एंवन होगा एंटू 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 इस बैलेंसिंग एं यहीं पर अगर ऑफ ईंटू यहीं पर है तो फ्रिक्षन क्योंकि बोल गया यहीं पर है अगर आप बहुत डियाग्राम को ध्यान से देखो तो ऐसे आपकी रफ्तार है ऐसे ये महला की रफ्तार ऐसे वी है बोलो गिलिया ये इसका side view हो में इसका top view बनाओ तो आपको ऐसे नजर आएगा ध्यान से समझना अगर आप ऐसे बनाओ तो ये अपना हो गया और ये अपना क्या हो गया अरे हा ना बोल बाहर की तरफ आपका हो गया और अंदर की तरफ हो गया आपका mg अरे नहीं आया अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो जब आप ऐसे चलोगे तो friction लगेगा उपर की तरफ यानि कि अगर इस डाइग्राम में तो चल नहीं सकता तो friction चाहेगा दोनों रुख जाएं दोनों रुख जाएं तो पुरी-पुरी ताकत जोगेगा और tangential explanation लगेगा कैसा लगेगा और फ्रिक्शन को अंदर लगेगा कैसे लगेगा मुझे लगा नहीं तो मैं आया आया अरे हाण आबोज अंदर लगेगा संने बोला थीक मैं नहीं भी बोला ही बहुत बढ़ी था इस दिस्क्शन इस पॉन्सिब फॉर टेंजनिग चलेफिस्टिक इस दिए और ब्लॉग के विचे वे फ्रिक्शन है याँके बीचिव इस लिपिंग गे तो फ्रिक्षिन लगेगा म्यू एंवी स्क्वाइर बाई आर अच्छा माइनस को लिखा मैंने क्या स्पीड के अपोजिट है और क्या फ्रिक्षिन को लिखा जा सकता है मास इंटू ए टेंजेंशियल एम नेम को आई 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 एंट करके दिया भी हुआ हाला कि हिंट नहीं भी देता तब ये अच्छे बच्चे को आना क्या ए टेंजेंशियल को वी डीवी बाई डीएस जब लिखते हैं तो इस डिस्प्लेस्मेंट होता है कि इस्टेंस इस्टेंस इस्टेंशियल को मार दिया डीवी ध्यान से डीवी बाई वी इक्वल्स तू माइनस म्यू बाई आर इंटो डीएस उसने शायद एक चक्कर में आपसे रफ्तार पूछी है एक चकर का मतलब क्या दूरी हो गई 022 पाई यार क्या इनिशन रफ्तार थी वी नॉट क्या अलीवाद अरे कभी तो हाना बोलो कोई दिकार उतार लो यह था सथाइस उसके आठाटाइस भी बता देता हूं 28 वाल ला ना वो गुरू वाला था आख वह वह था है आख व्याज़िल आख इस वाठाइस वाल की ऐक प्लेट्फॉर्म है क्या है वह सम्देए ए प्लेट्फॉर्म है रिश्यों देने के बाट जिविदेए थे इसे प्लेटफार्म है ऐसे गूंग रहे हैं जिसका रीडियस और उसमें गुरू काट लिए गुरू का बतार नाली ऐसे और उसमें ब्लॉक को फसाली यह करा है बेसिकली अगर अपन बात करें तो नाली मालो ऐसे यह अच्छा यह भी बोला गया कि नाली की जो लेंथ है ल व अनीग होगी पर लो पॉप तो वास्तविकता में तो जब लोग बाहर जाएगा अधिक बाइव दो लॉक को फॉसे और रचजर्ज होगा पर इन्होंने माना कि आरच है वह कहके लेसली असले मुझे लगाने तुम्हें तुम्हें ना वास्तविकता में क्या भी चेंज हो एपने एले लिया बहुत सुंदर बेसिकली देखो तो पार्टिकल पर इदर की तरफ लग रहा है एंगल थीटा दियान से देखो तो इस पर क्या इम यह अलॉंग दुरू नाली की तरफ क्या उसके लावब कोई फोर्स कि यहीं फोर्स जो उसे बाहर ली जा रहा है मनला क्या इस डिरेक्शन में जो इसका एक्सलेशन होगा क्या वो एक्सलेशन होगा ओमेगा इस पर आर पॉस थीटा इसमें ओमेगा भी कॉंस्टेंट है तो क्या एक कॉंस्टेंट है एक क्या दूरी चलनी है एल दूरी चलनी है अगर दूरी चलनी है एल तो लिखा जाएगा एस ब आया कि नहीं आया बड़ बड़िया साव यह थाइस उन्तीस डाउटे के उन्तीस आम पढ़ा पूरो बता रहा हूं टैंशुम डोल्डवरी स्केल स्केल जिसे मालनों कि यह ऐसे कार का प्लेट फॉर्म है क्या है कार का ऐसे स्केल रखा है मलब ऐसे क्या रखिए टेबल बुलो क्लियर मलब वो प्लेट और ऐसे ब्लॉक रखा है बुलो क्लियर and that is how it is rooted बुलो क्यों के बीच में लिटॉ व्लॉक के बीच में बॉलो कि यह इसक्व सर्फेश बॉक सर्फेश पर नॉर्बल लग रहा है मुस्सा पूर्व सब्रटाइब सब्सक्राइब कर लेते हैं आपको समझाएगा कोई खाजबाद नी साथ सोचने में और बनाने में बड़ा लगता है इसलिए होता नहीं बागी है ऐसे कोई बहुत रॉकेट साइंस नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब है इस इसा आफका यहां पर है प्लिदा जो में बोला चमका इसा आपका एन लग रहा है यह अपना इंडी स्कुयर वाई आर्हे हा ना बोले यार तो लोजिकल बातेगे एंडी को सटू एमपी स्कुयर वाई नहीं है जो इसकी नहीं है यही नौर्मल है जो कि अब उन्होंने क्या बोला है यह तो पहले पाट होगे उसनोंने बुला ध्यान से देखो कि कर दिस के बारे में बात कर रहें जिसकों स्लोली स्लोली बड़ा रहें हैं думаю यह फोड से अंध्य तो मग अन्वी स्कव्यर वाईर इधर यह थीटा ज्यांच नोगो यह थीटा तो यह ठीटा को मुझनना है ड्यांच देखो यह को तो यह ठीटा को मुझना ऐिए धैक। M v square by R और N की value क्या है M v square by R cos मुझे लगा नहीं तुम्हें आया क्या यही नॉर्मल का component है जो friction को लाएगा जो friction को मुझे लग नहीं रहा तुम्हें आया यही वो normal component है जो friction को लाएगा सब ने भोला ठीक मैंने भी बोला भी बहुत ब़डिया सब इसे कौन रोकेगा? तो क्या friction की value होनी चाहिए? म्वी स्क्वार बाई आर साइन थीटा जो इदर की तरफ लगना चाहिए इतना friction चाहिए जो चाहिए वो maximum से क्या maximum is mu mg की n? mu n क्या mu n is mv स्क्वार बाई आर कॉस सीटा नहीं आया? नहीं इसक्वार बाई आर नहीं इसक्वार बाई आर को मार दिया 10 theta is less than equal to mu कोई गुरही वाली बाद? मुझे लगा नहीं तुम्हें आया? आया नहीं आया? कोई खस्वाली बाद? नहीं है उतार लो हो गया सवल? और 38 की जुर्द शायद नहीं बड़े ही या है? हो गया गया? पकी बाद? सर्कुला मोशन प्रेस नमबर एक दो तीन तीन अच्छो प्रेस नमबर तीन में बोलावा इस SECOND'S HAND SECOND HAND का मतलब यू पुरानी है ऐसा नहीं है SECOND HAND का मतलब है SECOND HAND SECOND HAND करेक्ट बार वड़े किट्टू ये ये अपने बैच्ट वागर को इंटेलीजेंट है ना तो किट्टू ये बस किट्टू तेरा मजा गुड़ा रहा है ये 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 वो चाट लगना चाती दो इसको लगा दिया क्या चीज़ तो सेकेंड सेंड कौन सा सेंड सेंड का मतला पूरे चकर में वह साथ सेंड लेती है किती लेती है तो अगर आप उसकी स्पीड की बात करो वी तो वी अस्ट वाट टू पाई आर कितना तू पाई अच्छा उन्हें यूनिट कौन से लिए देखना है ये एम एम तो च्छे सेंटिम्ट का मतलब किता होगे साथे में जब भी सवाल करो तो पहले देखा करो कि क्या यूनिट में आंसर दे रखा है है ना तो दूरी चली टू पाई सिक्स्टी बाई टाइन किता लगा सिक्स्टी तो आप रफ्तार आगे टू पाई एम एम पर सेकेंड तु होगे टू पाई 60 बाई 60 60 6Y माइं तो यह बिया तो आगया तो अधिया था आद प्रफ कितना तूपाई ये टूरू चूपाई नहीं आया घ्ला करता बहुत वेटर नहीं ता प्सवाल नहीं था हां हां तीसरा चौथा चौथा पाच्वा पाच्वा चटा साथ वा काम कराएं आट वा अगर आपका पार्टिकल ओमेगा से चल रहा है किसे चल रहा है कई तो इंगल घून जाता है वे ऐसे इन की डिसंस डिस्पेश्मेंट क्या हरा यह जांस से अगर यह उसने रेटेस fortune ये तो ये दूरी ये साइन ओमेगा टी बाई टू ये दूरी टोटल दूरी तो ये साइन ओमेगा टीड़ तो आंसर आगे क्या बताओं कभी तो आना बोलो कोई गुराई कोई गाश्ट शाबश आट वाग और 9 9 तो जो पका 10 सब्सक्राइब केया गाल इस सब्सक्राइब केश्या क्राइब था टा जो नहीं है लिए बिल्ग गाल प्ला एक टीश क्राइब डाई टो इस विल्गाइब में ऑन तो विलोस्टी कितनी है? तो किसी भी टाइम टी पे जो विलोस्टी है क्या है? विलोस्टी रेक्टर तो उसका ये गमपोनेंट 2 है और ये 40 है तो ये अंगल थीटा है तो 10 थीटा is basically 40 by 2 इसकी रेट इसकी रेट की अगर बात करें तो तो दीटाइव थीटाइव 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 this is it if this is it this is two this is it this is under root of 8 square plus 2 square root yes sir yes sir yes sir is बाइ तूरूट सेवंटीन का होल इस्ट को ए यहां सर्ग जो भी आ रहा है तूरूट सेवंटीन पूछा मैंने भी पषरीगाहि एक करता है लंबा ओर था उस ने ऊरीजिन के आपाउमेगा नहीं कुछा है स्पोरीजिन के अबाउघ फाहिफ ऑकर किसी करां अखोरा अनुसे से तो नहीं पूछा हो और उन्हें निकाला होगा वी परपेंडिकुलर भाई यार वी परपेंडिकुलर भाई उसने पूछा उसने डी थीटा पर टीटी पूछा विलॉस्ती वेक्टर का किसका इसलिए करना पड़ेगा हाँ ग्यारवा ग्यारवा काम करा है यस सर बारवा तेरवा 14 14 15 काम करा है 16 17 17 आप लोग भी जो भी टीचर से सब शीट कर रहे हो सब की कंप्लीट है है यह नहीं तो आप ना उनसे बोलके वह यह वाली लो अठार वाट सो काम पूछे एटीन फोड़ गलत है वो अरे वो प्लियर नीए वो इसके मंटीपल आप्सन नहीं वो इसलिए मंटीपल आप्सन सो सकते हो तो मैं सवाज समझा आया कि निया है आप तो वो उसके हो पाइस समझा आगे आए इसलिए है तो यह सर्कुलर का नहीं एरर का सवाल है इसका सवाल है अरे बात नहीं एर्र के सवाल हर चेप्टर में आएंगे थोड़े थोड़े आएंगे और थोड़े उसे सिखाता जाऊंगा बिल्कुल बेसिक सी बात आपकों गवाइब समझे पहली पहली बात इसमें अर्व बढ़ी है की बहुत चोटी हापन बात समझते अर if the tension in the string is kept constant tension पहले हमाल लेदें कि टेंशन टेश है कितनी है क्योंकि T से confusion नहीं हो इसे मैं ऐसा कल लिया अगर T' की बात करें तो T' की वल्यू है M omega square L पहले था yes or no अगर omega की बात करें तो M 2 square pi square L by T square yes or no what remains constant T' तो अगर मैं time plan की बात करें तो T square equals to M 2 square pi square by T dash into L or we can say T equals to root of M 2 square pi square T dash into root L it is a constant term it is a it is a constant term कोई गुरह वाली वार to the formula in between T and L is T is equals to some constant into K root L yes sir T equals to K root L अरे नहीं आया तो T equals to K root L T equals to K root L सबने बोला ठीक मैंने भी बोला बहुत बढ़ी असा तो T equals to K root L अब ध्यान से देखो अगर चेज पहली बात तो आप एक तरीक से ऐसा कर सकते हो कि मेरे को बोलो तो मैं जो भूलो इस आप लगी है सबको है किस्पिस्टरी जए जए जो जए जो कि बोल रहे है कि भाकर बोल राके तो अब इसमें अगर आप जाने को तो एसे लिख सकते हो ती नीशन ती नीशन आपको गिवन है रूट के और आपको एल गिवन है और फिर लिखोगे टी फाइनल के और एल को लिखोगे एल प्लस पॉइंट जीरो वन पर उससे थोड़ी लंबी हो जाएगी इसलिए जब भी एर चोटा हो जैसे 1% 2% अब तो 5% अब तो तो इसको कैसे करा जाए सकता है सुने दो दो दर लो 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 लॉटी इकोस तो लॉट के प्लस हाफ ओ लॉटल बोल यस और नो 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 दिफेरेंशियेट इस विट इस विट नो तरगां टीर स्करिंग कांद्ट एफ ले प्रिंग इस थैने ऐसरी ले के जहांसे पर और उन तो हंड्रेदेज वन दियल भाई एल इंटु ये समझ में आया दियल इसमाल चेंज इन एल एल इस लेंट इंटु हंडड़ेट वन परसेंट है यही तो तो इंटु दो मतर फंड़ेट हंड़ेट कर दो क्या यह परसेंटेज एरर इन टाइम पिर नहीं मुझे निकाल नहीं और क इसमें सर्कुलर कुछ नीए था अरे भई हाना गोल इसमें सर्कुलर पर इस तरह के सवाल एरर के हर साल आ रहे हैं अभी व्यूश्यार में खतम कर दिया क्योंकि तुमसे आगे चल रहे थे हो तो उनमें बीजिदियों कुछ कुछ टॉक्शाता जा रहा हूं उनको एरर तो हो सकता है तुमारा थोड़ा जल्दी हो जाए तुमारे रेस्पोंस पर डिपेंड करता है मेरे पर नहीं है ना तो मेरे को जी करिंद मुझे लगा तुम फास्ट कर रहे हो तुम्हें बीजिद्व प्रोजेक्टर लगा हुआ है लेट टॉप पे मेरे सब कुछ है आ जा 23 हो गया है क्या कोई हुआ है 24 काम कराए 25 26 26 कोजलो 27 28 29 29 29 डाउट है टारी पढना राहे है आ तो बना लो सिमिप्ट कऊ इसमाले ना यह है अरे हाना तो बोल और बटी करें सिस्केमा घुम रहे तो निए बनेगा क्या इससे निवाओ कर लेगा इस सवाल पड़के सायद समय ने आ रहे हो कि कुनिकल बैला बाकर से कुछना ना कौनिकल पैंडला जो अब आए बता हूं पूरा हो जाएगा शबाश बात नहीं हाँ हाँ 29 30 30 पक्का वो इसमें एक्सलेट करता हूँ माना है वो मैं समझे है कि सब डी बी तो हो सकता है या कुछ तो तो उन्होंने एक्सलेट करता हूँ माना है शायद लिए बात दोनों कर सकता है ना इसलिए इसलिए यह का लिखा हूँ की कार एक्सलेट कर भी है इन्होंने शायद सब्सक्राइब कार एक्सलेट कर रही हो इसलिए इसलिए करेंगी तो आंसर क्या जाएगा डी पर इसे सब्सक्राइब कार कैसी कार कर्यूज मतों इसलिए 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 जाओ तो लिखेड़ो सवाल इसलिए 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 आप ने खंद्सक्राइब कर विज़िए इन्ग्रीज इसलिए इक्रीज अनुग्छा अस्पीड यह सवाल 31 31 31 न थोड़ अच्छा सवाल है इसका एक तो आंसर है न मैंने चेंज कर रहा है इसका सवाल समझांगे फिर आंसर भी चेंज होगा उसमें जो सवाल कह रहा है उसके हिसाब से चलते हैं कि अगर रॉड सिर्फ ऐसे लटकी हुई है तो यहां पर पार्टिकल है तो इसके मास को कौन मैंस कर रहा है पार्टिकल के मास को अगर नार्मल यह जो भी वह बैलन्स कर रहा है अगर गूने लगी विद ओमेगा इंक्रीजिंग विद ओमेगा अच्छे से में इसको एना को जो अंदर प्रेंब सम्झा रहा हूं मतलब जी किदर है तो उस एमजी को बैलेंस करने के लिए एक नॉर्मल दिदर चाहिए यह अगर इसकी उमेगा बढ़ रही है तो इसका एटेंगेंशल है की नहीं है एलफार और इसका एडियल भी है इन दोनों का इन दोनों का इन दोनों का इन दोनों इन दोनों कि यह वह इसका एडियल गेड़ भी एलफार कॉंस्टेंट है ओमेगा स्कॉर अबढ़ रहा है तो समय के साथ एडियल बढ़ रहा है और यह थीटा भी लिट रहा है समय के साथ इन बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है तो बेसिकली इन बढ़ रहा है और थीटा तो जो नेट फोर्स बाइदरा रॉड है वो क्या मनेट है मनेट प्लस वो एम जी का अब आप समझना अब एडियल लग रहा है और इन एट असे लग रहा है अगर रॉड ऐसे अब यह क्या है एंजी विच जो एंजी को बेंस कर रहा है एक रोड फोर्स ऐसे लगा रही है मैंने तभी तो यह ऐसे चल रहा पार्टिकल अरे नहीं आया यह एमिनेट बढ़ रहा है और यह ऐसे भी शिफ्त हो रहा है तो रहा है अरे अब यह नॉर्मल एमजी और यह एफ नेट का रिजल्टेंट इधर है इन दोनों में कौन बढ़ रहा है नीचे वाला अगर नीचे ना बढ़ रहा है तो रिजल इंदेंटर्ट विद होरीजोंटल क्या घट रहा है विद तो उसका सी आंसर सही है एबी सही है और डी बी सही है इसलिए सवाल में लिखो विच इनकरेक्ट और आंसर कर लो भी हां तो है ना तब ही सब मान रहा हूं नॉर्मल है बाइसे टाइट क्यूं ऐसे पखड़के होरीजोंटली नहीं सकते उसको क्या ज़रते बेंड होनेगी स्ट्रिंग दोड़ी हूं मैं रॉड हो तुम्हें समझ आया गया है ना इसको चेंज करा है इसमें बहस होगी थी वीड प्लेट था क्या क्या रहा है थाटी वन थाटी टू थाटी टू थाटी डू डाउट नहीं चाहिए यह सावाल में करा चुब हो तुम कंफ्यूज हो गए उसने बोला कानेटिक एनरजी के स्क्वार कानेटिक इनरजी इस बेसिकली हाफ एम वी स्कॉर दियां से देख तो व इसको एक वाई एम रूट टू के वाई एम तो वैल्यों 2K वाई एम इंटू अरे यार हाना बोल अब इसको लिए वी डी वी बाई दी एस इधर उदर ले जा अरे बाई अब तुझ जैसे चला कि मुझे लगा ही निए तुम्हें आया नहीं आया तो उसने एनेट पूचा है क्या पूचा है तो एनेट क्या होता है अंडर रूट अफ ए टेंजिंशिल स्कॉर प्लस ए रडियल स्कॉर अब तो वी तो दिया हुआ है ना उसने अरे बाई हाना तो बोल मझे लगा ही नहीं तुम्हें आया आया की नहीं आया सोच लो कोई वराई जाने जिकल जाने मन स्सीखिलो देरा वजन हावाई कहां पूचें 33 33 काम कराएं 34 34 35 35 36 37 काम करा है 37 38 38 39 39 सोच लो 40 40 पक का एक साइस 2 साइस 2 नहीं थी ऐसे कैसे हो सकता है अजया एक साइस 2 और 3 एक साइस 2 और 3 अगले टन पूरी कम्प्रेट कर क्याना सब सब सर्कुलर का जो भी है सर्कुलर का जो भी एक साइस 2 और 3 हो कम्प्रेट हो नहीं एक साइस 2 लेवल 1 एक साइस 2 लेवल 1 प्रेश नबर 1 एक दो काम करा है तीन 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 आपार्टिकल मूँज लगे साइस आपार्टिकल मूँज लगे साइस छेट कर सब्सक्रइफिलेटरी दो पकर हिंद तness ओमेंगाविल लेवल 2 एक सब करेंगा करेंगाविलाव आपको समझा देता हूँ, तेई स्वा भी अटका होगा, है ना, इस दोने एकी concept पर सवाल है, नियान देखें क्या, दोनों हो जाएंगे अब, यह basically match की property circle से concept है, अगर आपका particle मान लो, यहां से रोटेट करता है, इस जगे से इस जगे, तो अगर वो center पे angle theta बनाता है, तो कि अगर यह थीटा होता है, तो यह कितना होता है, मुझे लगाएं तुम्हें आया, बस यही है, यानि कि अगर पेरिफेरी के किसी भी point के respect में, आपको omega दी हुई है, तो इस के respect मान लो, पाट के निया से यहां घूमा, इस पाट के respect में, उसकी omega अगर omega है, तो डी थीटा और हमने जो कुछ भी पढ़ा है, वो क्या सेंटर के respect में, ओमेगा वाली के लिए पढ़ा है, तो अगर पेरिफेरी के किसी भी point के respect में, अगर omega है, तो क्या सेंटर के respect में 2 omega है, तो स्पीड होगी 2 omega है, क्या होगी, अब देख ले answer आगे, देख, omega 2 है, तो असलियत में के 4 हो गया ऐसे 23 हो गया देख देख दोनों देख लो तीन और 23 दोनों डाउट होंगे तुम्हें नौ दस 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 में लिक्कत है सही तो है मिन बुल लाइब यह ऐसे इधर एक सब्सक्राइब उसका दिया हुआ है इसे घुम रहो ना रहे इसे घुम रहो ना इसे घुम रहो ना आई जे कर आप तो यह च्छे हो गया यह आट हो गया तो 6 इस कोज सूए टेंटंट इकवर स्वान अंदर है ना गिदर है तो होग यहाब माइनस 3 ट्रीमी कि अच्छा ओमेगा कि बात कर रहें ऊंतर है क्या 8 equals to omega square r 8 equals to omega square r r के लिए किती है 2 तो omega के लिए किती है पूछा क्या है कभी तो हाना बोलो इसमें क्या था मुलो बोलो हो गया क्या कहा पहुचे 11 11 11 11 में क्या है मैं उधरा ट्राइब 11 नहीं 11 हुए बले 12 13 13 14 14 14 15 15 15 हुए बले शानिर 13 पूछा चीए तपंडर पूछा लो 15 तो बहुत आसाल है जिए से डाइग्राम दे जिए तुम्साले परिशान होगा 15 पुछा नी 15 पूछ पूछा है नी याद है बूल गया तो याद कर क्या ओमेगा को लिख सकते है डी थीटा भाई डी टी जैसे तुझे अच्छा लागे मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं है क्या कंप्यूट टाइं टी रिक्वाइट फॉर्ड इंक्रीज अने डिश्ट विख सब्सक्राइब बताओं की कर लोगे आपने बताया है क्या हो गया होगा पैसे यहां से के अलफा निकला है और निता ग्रास से याद कर एक चीज में तो बताने तिरो याद ही नहीं याद है कि कि वो याद है अपन ऐसे लिखते थे एक्सलिशेण बराबर वी द्वी भाइचिक से धिक लिखढने थे फिर याद कि समय से लिखते घे तके थे एक्सलबंड. पाहिनल से करेंगा तो य earlier कि थियुकर और जलिखकर नहीं होगा निकला एग का त Fuj V final square minus V initial square equals to area under the curve. Equals to area under the curve. कॉंसा curve? AX. कॉंसा curve? AX. क्यार. हाँ. 15 अगया कोई उराई? 14. 14 अगया. A particle moves along an arc of a circle of radius R. 13 हो गया सबसे? Yes, sir. A particle moves along an arc of a circle of radius R. its velocity depends on the distance covered as V equals to A root S. Where A is a constant in the angle alpha between the vector of the total acceleration and the vector of the velocity as a function of S will be. उसने क्या बोला ध्यान से देगो? उसने आपको बोला velocity depends V equals to root A root S. V equals to A? Yes. यार आवाद यहार. V equals to A root S. चलो भी बहुत बढ़िया. क्या होगा? तो V equals to A root S. इस देहां से देखो तो यह speed है. क्या है? Sorry. यह distance है. क्या है? distance. अगर आप A tangential चाहते हैं. यह tangential होता है V D V by D S. क्या होता है? V D V by D S. तो V क्यो value इतनी है? A root S. तो V by D S के लिए लिए क्यो होगी? A 1 by 2 root S. Yes, sir. अपने सही बोला या? Yes, sir. V by D S के लिए क्यो होगी? A by 2 root S. सही लिखा क्या है मैंने? Yes, sir. अरे कभी कहाना बोल? Yes, sir. root S नी root S को मार्जी तो अंसरा है? A square by 2. मतने क्या tangential acceleration is constant? Yes, sir. Tengenization is constant. But this is. अब उसने पूचा क्या ध्यान समझना? उसने पूचा, तो यह आपका A radial है, यह आपका A tangential है, जिदर A tangential है, उदर ही velocity है, यह आपका A net है, बोल यस और नौ. मतनब यह angle alpha है, बोल यस और नौ. 10 alpha की value क्या है? A r by A t है? A r basically क्या है? V square by r. क्या है? V square by r. V square by r का मतलब A square s. अरे बहीं कभी तो हा ना बोल? Yes, sir. by r. और A tangential कितना है? A square by 2. तो A square ते A square को मार दिया. r के लिए कुछ दियू है, यह क्या है? जो आर मान दे रखाया आंसर समझना. अरे बहीं हाना दो बोल. Yes, sir. यार मुझे लखानी तुम्हें आया? आया. कोई दिका है? नहीं है. चलो बहीं. 16. 16. 16. अरे तुमने काम आम कराई नहीं है? 16. 16. 17. 17. 17. काम कराई है? 18. 18. 19. 19. 19. 19. सोज लो. 19. कोई वराई? 20. 20. अरे कभी तो हमाना बोलो. 20. कोई दिकाई? 21. 21. अरे पकाई? अरे काम आम कराई है? 21, 22, 23. क्या 21, 22 क्लास में कराई थे? याद है भूल गया? क्या 23 अभी अभी बताया है? 24. 24. 25. 29. 30. 30. 30. 30. 31. नहीं आया वह जो चल्ला भुषा हुआ है उसको सेंट्रिफिकल पोर्स कौन दे रहा है नॉर्मल और उसके एंजी को भी कौन बेलेस कर रहा है नॉर्मल तो ने नॉर्मल क्या हुआ एंजी का होल स्कॉयर प्लस एंजी स्कॉयर भाई आर का होल स्कॉयर का रूट क्या यह एन है और अगर स्लिपिंग और यह तो क्या फ्रिक्शन लगी है म्यू एन तो मेरे शाब चाहांतर आजाना चीए अरे यह दिख रहा है डिरेक्शन ओर ली यार मुझे लगाने तुम्हें आया क्योंकि एन ही वह होगा जो इसको संट्रिफ्यूगल पोर्स भी देगा और एन ही वह होगा जो इसको जो इसके एमजी को बैलेंस करेगा अरे नहीं आया 24, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 29, 29, 30, 31, 31, 31, 31, 31, 21, 32, 31, 31, 32 सबसो होगा हो समा exercise 2, level 2, question number 1, 2, 3, 4, question number 1, 2, 2, हाँ इसमें न, इसका अंसर भी हटा दो, इसका अंसर भी हटा दो, सिर्फ ACD रहने दो, अब सही दिख जाएगा तुम्हें दूसरे का अंसर सिर्फ ACD रहने तो वह एक्सेलेशन नहीं है वो क्या है एंगुलर एक्सेलेशन तो वह सीम आजा एक डायरेक्शन पर्पेंडिकलर तो भी होगा हाँ थर्ड थर्ड फोर्थ सोच लो अलागी इस सवाल आप कहीं इसमें दो-तीन बार आ चुके हैं फिर भी चलो पन कर लेते हैं अब बॉड़ी मूज इन सब्सक्राइब अपार्टिकल में चल रहा है एक पार्टिकल है जो जो पार्टिकल सरकल में चल रहा है उसकी स्पीड चलो फिरुट बहुत बढ़ी है उसकी स्पीड चलो बहुत संतर उसकी स्पीड गड़ी ऑच्छा बहुत बहुत मजा यह बाभाण इस उसकी speed ऐसे घट रही है कि हमेशा radial expression और tungential injection जो रहा है उसका रहा है तो इसे minus v2 by r लिखेंगे minus v2 by r q minus v2 by r q कुई क्यों उसकी speed काम हो नहीं तो कि a tangential लिंगत वह है तो दो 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 a tangential is minus v2 by r अब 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 दो लिख सकते हैं vdv by ds क्या लिख सकते हैं where s is distance where s is minus v square by r v ने v को मार दिया dv by v equals to minus ds by r दो तरह लिमिट लगाओ कि e की पावर में आंसर आता हो नजर आ रहा है यार मुझे लगा नहीं तुम्हें आया once you will get e की पावर में रिलेशन पर जो आपको निकालना हो निकालनो कोई खास बात मुझे लगा नहीं तुम्हें आया हाँ को और बोदूं कि यह हो जाएगा हाँ काम पहुँचे चार पांच काम कराए अरे पांच अरे छे अरे छे अरे छे अरे साथ साथ दाउट है यह यह नलम का सवाल है एक्चुली साथ भासुन हाँ स्मूथ समिसब्ड़ वायर ट्रैग बताय ताँ सुन लेज़ा है स्मूथ समिसब्ड़ वायर ट्रैग रटेस रस निन अवर्टिकल बेन वर अड़ाग हो मासले प्रिंग 3r by 4 नहीं किती है उसकी 3r by 4 आ से कम जादा कम इस अटेस्ट तो लोवस पॉंट ओर वायर ट्रै का small ring of mass M which can slide on the track is attached to the other end of the spring the spring is the ring is held stationary at point P such that the string makes an angle 60 degree with the vertical vertical से साथ डिरी माल आप ऐसे सरकल है देखिये अगर याप ऐसे सरकल है और ये आर है और ये अंगर 60 बन रहा है ये बोलो क्लियर ये अगर साथ है तो ये भी आर है ये आर यार तो ये भी आर तो इसके टेंजेंट से ऐसे यहां पर तो यहां पर देखिया रहा है इस पर टेंजेंट से टालो को ये तीज दिग्री है तो बेसिकली इसके टेंजेंट से कि है ऐसे यहां पर 30 दिग्री पर फोर से के आर बाई फुर अरे उसकी ने तो आर तो R-3R by 4 is? क्या R by 4 का extension है? ये सर्थ R by 4 का extension तो 1 क्या R by 4 सा गया? एक M G, M G कर रहा हुआ है ना? एक M G इदर लग रहा है? इसके परभणिकों लग लगेगा? N? तो M G का इदर component और क्या R by 4 का इदर component क्या टैंजेंशल एक लाएगा? और N प्लस M G की दरकमपोनेट और क्या R by 4 का इदर कमपोनेट? क्या N लाएगा? अब जो पूचे निकाल लो सुन क्या बता हूँ? अरे भई हाना तो बोलो मुझे लगाने तुम्हें आया? आया की नहीं आया? क्यला गता हुआ है परे कभी तो हाना बोलो काम करा ही नहीं हाना कहां से बोलें सर इमांदर से काम करा हैं? साथ होगे आठ होगे आठ वोई, सिंपल मलत ध्यान समझ लो साथ वा था, आठ वा सुन इदर देख खुपाच, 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 खुपाच यह दूरी L, यह दूरी L यह एंगल कितना दियो है? यह भी L, अगर यह भी L तो यह टोटल 60 क्या है 30? अरे हाना बोल यहां पे टेंचन T1, यहां पे टेंचन T2 नीचे लगा M G, बाहर लगा M omega square R omega square R की वेल्यू L cost 30 root 3 L by 2 कभी तो हाना बोलो दियान से देखो equation तो T1 cost 30, cost 30 की वेल्यू root 3 by 2, T1 root 3 by 2 plus T2 root 3 by 2 equals to M omega square root 3 L by 2, मुझे लगा ही नहीं तुम्हें आया? अरे हाना तो बोल इधर देखो T1 sin 30 यानि की T1 by 2 equals यह कौर T1 by 2 divided 2 by 2 plus M G अरे कहा यहां सट्टेंवन्टे तो निखला आया? जियान से देखो पे तो कौन बड़ा है? T1 गरते का पेट मिजार्द है प्रसका बरी सनाने वाला है तो T1 by 2 equals to T2 क्या T1 बड़ा है की T2? T1 0 कौन हो सकता है? T2 तो T2 निकालो omega की टर्म्हें अरे इसमें 0 T2 छोटा है तो 0 कौन हो सकता है? T2 तो चल लिखकर रगए तो T1 root 3 root 3 root 3 root 3 मर गया 2 2 मर गया तो देख T1 plus T2 की value क्या है? M omega square L क्या ही M omega square L? और ध्याद देख T1 minus T2 की value क्या है? Mg अब तेरको T2 निकाल देख T2 अब तेरको T2 निकालना है ना? तो this minus this करे Mg यह यह यह? add 2mg तो इदर लिखेंगे 2mg यह plus नहीं? इदर आना है ना आपने इसमें से इसको घटाओ तो M omega square L minus 2mg by 2 यह 0 हो सकता है की नहीं हो सकता है? तो अगर टाइट रहना है दोनों को तो कै T2 should be greater than 0? Yes sir T2 should be greater than 0? कै you will get a condition in omega? Yes sir You will get a condition in omega कौन 0 नहीं हो सकता? T1 कौन 0 हो सकता है? T2 अगर धीर omega से घुमाओ के तो हो सकता है की T2 0? और यह slack करके कौनिकल पेंडलोम की तरह मुग करने लगे? मुझे लगा नहीं तुम्हें आया? आया अरे आया की नहीं आया? आया आया सोच लो Yes sir 10 वा 10 वा 10 वा 10 साइज 3 10 साइज 3 10 साइज 2 10 क्यों? खतम करूँ ना चेप्टर खतम हुझे लेगा Yes sir कैसे नी थी में तो सब दी चुको? Yes sir इतने लोगों ने कर रगी है बागी क्यों नी कर के आया? कैसे नी थी? देखो वर्टिकल सर्पलो मोशन ये दूज मेरे दूसर के पाप मेरे पास आगा है आया बाया के पाप मेरे अचब आया मेरे आई हूँ आईए वर्टिकल सर्कल कौन सा सर्का है बेसिक से स्टाइट करते हैं दो चीज होगी आवशकता है एक तो आपको फोर्स की एक्वेशन लिखनी आनी बेकार रेस्पॉंस सटा मैं इंतो पासु चेंच एक इंतो दूस्री वर्टिकल पता हूह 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 पज़ और मेरे आपको उसके बढ़ गरे अबर्टिकल सर्कॉंसरी आपको सा मताइव जाए पता हाता कि वरक्ड़न और और थाया ना पक्रेकल इल्पता हूह यह प्रण पर दिखाई रहा है तो आप उस बंटन को लिख सकते हो अगर आपके सिर्फ पर सिर्फ इंशन बिखी जा सकते है इन इसल बराबर यह अनिकि यू निचल प्रस के निचल इकोस्तु यू फाइन इकोस्तु प्लस के फाइन बोल यह सोर नो अगर हम बहुत ध्यान से देखें तो अगर हमें जो आना चाहिए पटिकल चालू करने से पहले हमें जो बेसी चीजी आनी चाहिए अपने मन से पूछना जो पर पहले भी करा चुका हूँ मालनो कि आपका पार्टिकल यह सर्कल में ऐसे घूम रहा है मैं आपसे बोलू कि आप इसकी रफ्तार 10 मिटर पर सिकंट है कि आप टेंचन मता सकते हो एक बात अच्छे समझ में आई कि कि पार्टिकल जब भी यहां से यहां तक जाएगा तो ध्यान से देखो तो पार्टिकल जब भी होगा तो उसमें सिर्फ और सिफ दो फोर्स होंगे T और M.G. इसके लाब और कोई फोर्स होने वाला? ने है अच्छा T is always perpendicular to यई इस वाले केसे समें अगर आप भूत ध्यान से जगे तो लिख जाएगा grande by tension plus revenue by gravity plus revenue by gravity equals to change in granting energy that is half mv square minus half m u square. ढो yes or no? माझनों यू आप basic point में माझनों और को पर ले जाओ तो आप ध्यान से से को tension का कभी भी कोई work done पर tension का इसका मतलब यह नहीं कि रोल नहीं है टेंशन का रोल इस नहीं कि बिना tension के तो circle होना possible कर देंशन का रहे कोई भी कुछ नहीं कर रही है पर वह उसको चक्का घुमारी है और उसकी direction कर रही है yes or no yes sir और नहीं करने का मतलब यह नहीं है कि आपकी महत्ता नहीं है अरे हाना बोल यार हो सकता है कि आप direction दे रहे हूं पहले जो मैं बोला यार हा ना बोल बहुत बढ़िया सब तो अपने बोला इसमें देखो तो अब डर्डर बाइटेंशन कुछ भी आच्छा तो फिर एक का इस इन सवालों में जो बटिकल सर्फल में पढ़ने वाले है क्या उसमें सिर्फ एक चीज़ का बढ़ने बचना ग्रेविटी ग्रेव अब बात करते हैं अब अपने को यहां पर चाहिए अब अब बात करते हैं इकार देखो मेरो कोई भी अपना इकार अटाकर ताकि मैं आपको बात को समझापाँ हूँ माल की अपका यह वर्टिकल सर्गल है यह को पाई पर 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 ठीक ऐसे हैं अब कंपास लेकिया हूंकिया ? यह साइ ! मालो अधिय। कि अधिय। झाँ कि अधिय। मालो यह वाओ कभी दो मिली आकर इसको से कि निहेंता यह वहले हैं तो ऐसे वाई बोलो क्लियर अब जिसे मान लोग कि मैसका थवड़ी सीवरास दी। क क्या पेंड़लूम की तरह कर रहा है मैं से कर रहा है दो पड़ा ले आजा कई लोगों को तो मिलें सहनी दो टा की पड़ा क्यों राही तुम क्यों चाहते हो मैं गालिया भगना वापस चालू कर दूँँगा मुझेर को लग रहा है मैं इसना से गंट्रोल कर रहा है पर इस साल में करनी का हुआ हूँगा तुम यही चाहरे हो साला मैं गालिया भगना रिकॉर्ड हो जा पिर साला यह कुनी दरिंदा अब बलजाज जो बोला चमका उच्वटी जो जो दिए ट्रॉर्र है ठीक थेज दो तुम पूरा सर्कल घूमा पूरा सर्कल घूमा नी घूमा अरे हाना बोल या तेखाँ जो चूड़ चोड़ दिया जब धीर से दिजी तो सर्कल नी चोड़ पंड़लम की तरह गरा और यार रहाना बूल तेज रफ्तार ती क्या पूरा सर्कल घूमा गरा यह रफ्तार ऐसी दी गिर गया बीच में यहार रहाना बूल यार इपन्स न व्लॉश्टी यह इपन्स इसे आगे ढिए धिच्छाँ गिर भी सकता है और पूरा सर्कल भी करेंगे तो हमेशा क्या होना चाहिए तेंशन करना है तो हमेशा तो हमेशा विलाउस्टी इस नोट कंदिशन circle तब करोगी जब string tight रहेगी circular path में तब होगी जब string so what is the critical condition for performing circular अगर मैं चाहता हो कि complete circle, क्या चीज? मैं चाहता हो कि complete circle तो मुझे समझ में आना चाहिए कि tension should always be greater than equal to zero at every point at every tension zero से ज़्यादा हो नी क्योंकि zero से कम हुई तो slack कर जाएगी slack कर जाएगी तो circle? ने कर जाएगी तो circle? यार मुझे लगानी तुम्हें आया अगर वो slack कर गई तो फिर circle होना possible? यह बात मुझे समझ में है क्योंकि circle टेंशन तो होनी चाहिए tension तो अब मैंने सोचा अच्छा ऐसी बात है तो क्यों ना हम सहला अच्छा यह बात वह बात तो हम पहले tension पे analysis करें अगर पूरे circle में tension जहां सबसे कम हो मैं चाहता हूँ इस साड़ा body is a condition for complete circle मैंने बुरा T greater than always पर इसकी critical condition क्या है tension minimum should be greater than equal to zero tension जिस point पे साली tension minimum हो जिस point पे साली जिस point पे साली तो उस point की खोच करते हैं यहां potential minimum तो मुझे पता है तुमें पता है को उसे पूरी feel करते है अच्छा लगेगा तुम तो बर्टपन से intelligent हो तुम तो ऐसे मुझे चेक करने आते हो कि में भूल तो नहीं कया तुम लोग ताकि में बाकी बैचे को डंग से पढ़ा पाहूँ तुमें तो पहले से आता है ना तेंक यू अब इतरा जाओ यू कितना कितना अगर मैं आपसे पूछो what is tensionant A तो आपना अंसर होगा mg plus mu square by r सोच mg plus mu square by r अब क्या होगा आप यहां से यहां है जैसे आप उपर आओगे रफ्तार देने के बाद उपर जाने पर रफ्तार गटेगी बढ़ेगी यह तो लॉजिकल है क्योंकि जैसे से उपर जाओगे potential energy बढ़ेगी तो इस्पीड यह तो बिल्कुल crystal gear की जैसे उपर जाओगे वैसे से speed क्योंकि आपने सिर्फ bottom most point पर रफ्तार दी उसके बाद आपने रफ्तार गटेगी पर अज़ा जो बोला चमका मालो आप यहां पर नहीं पर आगा है मालो आपकी रफ्तार V dash है कितनी है और यह mg और ध्यान से देखो तो यह theta है कोई बुरह वाली बात ध्यान से देखो तो इस वाली टेंटिशन में जो आप अपर टेंशन है यह से मालने तेख क्या मालने तेख तो आपको दिखाई देखा T dash equals to mv dash का square by r plus mg cos theta मुझे लगा नहीं तुम्हें आया अगर मैं चर्चा करूँ A C B तक की कहां से अगर मैं जरनी कर रहा हूँ A C B तक की तो मेरा theta बढ़ रहा है तो cos theta घट रहा है speed भी घट तो T dash घट रहा है A C B मैं T घट रहा है नहीं ऐाया तो ए से बीं में टेंशन ज़ितन कम variety भावर्ब क्या पर विक सकता भीकी उपर भी ऐस से बींचीन अ कि 20 इह सकता है प्लिप टेंशन जीरो हो अपिए सफर्वलर पाथ को छोड़ ए से भीमेध आप कभी भी सफर्वलर पाथ को छोड़ कि लगा है नी तुम्हें आया है और आया गे नी आया है पट डेवर को टू जी जो बहुत की बारे सोच लो अपर बीसे सी का लिए यह जे कि और भींध ले जुदरी चाहर ले States वोई T double dash, velocity हो गई V double dash के पहले से और कम हो गई? इधर की मदबल देश का whole square by R, इधर M G, बोल यस और नो? अगर मैं चलू B से C, तो थीटा घट रहा है बढ़ रहा है, घट रहा है, तो cos theta बढ़ रहा है, अब थीटा घट रहा है न, B से C जाओंगे, तो आना बोल या है, T double dash is what? M V double dash का square by R, minus M G cos T, जब आप ऐसे से जाओंगे, तो थीटा घटेगा, cos theta बढ़ेगा, V घटेगा, तो बोलो T double dash, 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 D से C C से D वापस वही होगा जो B से C होगा नहीं आया अगर आप से पूछ लिया जाए तो C से D क्या होगा Tension increases और D से A वापस Tension increases अरे तो कहानी रिपीट होगी कहानी क्या होगी सबसे कम का सबसे कम का होगा क्या Tension is minimum at C Tension minimum implies Tension at C Tension minimum implies Tension at C मुझे लगा हैं तुम्हें आया आया नहीं आया Tension minimum implies Tension at C Got my point? Simple simple ही पढ़ा ही आज टफ चालू नहीं होगा इसका पर ददा जो बोला चम का अच्या पर एक बात सोच जब आप B से C में ते क्या Tension 0 हो सकता है Yes जब आप B से C में टेंशन 0 हो सकता है Yes अगर कभी particle circle का चोड़ेगा तो क्या B से C में छोड़ेगा Yes वरना नहीं छोड़ेगा Yes क्या A से B में छोड़ सकता है No क्या B से C में छोड़ सकता है Yes Tension may be 0 May be 0 Okay अभी तो हम complete vertical circle की बात कर रहे है अभी तो हम complete vertical circle की बात कर रहे है अभी हम उस पे कोई चल्चा Yes हम तो क्यारे है बाइसा पूर असरफिल कर रहा है Tension at C Tension minimum at C Tension minimum is at C Tension at C should be better than 0 Yes sir What is the condition for complete vertical circle Tension at always point, every point should be better than equal to 0 It means K if the tension at minimum point should be better than equal to 0 Tension at minimum is at C Yes sir So what is the condition for complete vertical circle Tension at minimum at C should be better than equal to 0 Equal to lagaon, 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 lagaon Lagaon, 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 lagaon क्यों, क्यों, क्योंकि अगट C पर 0 भी हो गया C पर 0 गया तब भी क्या रफ्तार की वैसे आगे निकले Yes sir रफ्तार की वैसे और राके निकलती काम बन जाएगा वापस सर्गल में Yes sir यार मुझे लगाएं तुम्हें आया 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 की नहीं आया अरे सोच लो Yes sir अरे कोई उप्राई नहीं है कोई काश नहीं है रुपाया तेज पढ़ा रहा हूँ No sir अब सूथ Oh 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 अब आस कुछ नहीं सी पे रहाला है जेगो कैसे वापस मनातों तुरो रजा अच्छ लागेगा आपको Oh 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 चाय टंडियों की तुमाचकर में V U ये टेंचन एट सी प्लस M G उपर क्या लगा M V स्क्राइब क्या बच्चे तेंचन एट सी वाइट better than equal to zero तो ये greater than equal to zero होना क्या हमें U सी पर कंडिशन लगा निए तो हमें V U की डामस में पता होना क्या वो energy conservation से आ जाए हमें बहुत ध्यान से तेगे तो यहां पर क्या potential energy zero मान ली जाए जाए तो इसली इनिशा पूटेशन पोटेशिया जी जीरो इसली अध करनेजिटी आफ मोस पैकरे नहीं होगेश पीर्स पिरिपीर व्य कलताहर है और और जैसे शीरो divers पुक्लिपल्सोन और योच गैसे वाल जीसर है जैसे डिए उजीर है उत्वल और यहां। M U square minus 4 M G R equals to M V square अरे कभी तो हाना बोलो M V square के लिए उठा के यहां पर रख दो तो यहां पर रख दो तो क्या आएगा? कर दो आएगा? दो डौट है अबोल लाए कर लिए सी पे ना हाई कि उस समय रफतार जिरो नहीं तो इस रफतार की वैसों जैसे आंके निकले अपर सरकल पर सरकल रहेगा इसलिए क्यों फोड़ी सखल लगा है थो कि जब टेंशन जीरो ही है तो फिलाश्टी जीरो वी थोड़ी जीरो है तो जालो सीज़ाए और जाए ह परे हैं कि नहीं आगे इसलिए दो सिंपल सिंपल सी बाते हैं जो आपने को चाहिए होंगी बिल्कुल बेजिसी लेस्टेक्शन ध्यान सब्ज़ें मालों मैं आपको बोलूं की गलत मत करना इन सवालों को मालों में वन मिटर मास वन केजी है रफदार आठ मीटर पर से लिए पर तो स्रुखल करेंगा नहीं करेंगा क्या पूरा स्रुखल करेंगा यहां आपो रूट फाइफ आरजी इस रूट फिफ्टी यह साथ से प्रोड़ा बड़ा और यह तो आठ है यह तो तो क्या एट इस डिटर देर रूट फाइपारजी इस अगरेगा तो बताव तेंचने एट एट पीटेंट एट एट थेंच क्या इटाइट यह स्वार्विविविविविश्ट फाइखक्स जीएग पर इछ थेंचने लिए एट नेबतारा इन एक यह तो इए पर रख्तालिकाल्यां दो मालोगी तो इदर लग रहा है बेसिकने खने सिस्टी पूर बीज दो च ऑनेनगेंगेंग तो रहा है इंगें इदर M G, M G का कोई रूल, टेंचिन अट भी, simply M V square by R, तो आपको V निकालना आना, V निकालने के लिए energy conservation, simple energy conservation, 0 initial kind of energy plus half M 1 into 8 square equals to, आपके potential जी आगे, 1 into 10 into 1 plus half of 1 into V square, तो 64 by 2 is 32, 32 minus 10 is 22, 22 into 44, तो V की value है, root 44, वी की value है, root 44, तो टेंचिन अट भी, निकालने के लिए आपाई साब, 1, 44 by 1, that is 44, ये रफ्तार फिर मान लो, V C, जो भी माननी है, energy conservation करो, initial C, half of 1 into 8 square equals to, 1 into 10 into 2, plus half of 1 into V square, 64 by 2, 32, 32 में से 20 गया, 12 into 2, 24, तो V की value है, root 24, और C पर जो टेंचिन है, वो है, M V C square by R, और इधर M G plus DC, बुलो सही है क्या, तो टेंचिन अट C क्या होगा, M V C square ये रही 1 into 24 by 1 minus 10, 14, आंसर है बाई साब, 74, 54, 14, बहुत बेसिक चीज है, ये आपको आना, इसमें कोई जोल जाल नहीं कर सकते हैं, एक परशेंट जोल जाल नहीं, नलाज मत करना, प्योर पेट्टे से, ये 2 मिटर है मान लो, इतना है, 2 मिटर ठीक है, मास भी 2 कजी ले लो, मान लो रफ्तार दी, 12 मिटर पर सेकेंड, कितनी, 12 मिटर पर सेकेंड, जब ये एंगल 53 डिगरी होगा, तो टेंशन क्या होगा, करो, सर्दों करना है ना, करना है, इधर मन देखना है जटक्रन दीलो, बात नहीं, खुद करो, तेरी होडा सेकेंड, सक्ते हैं, सक्ते हैं क्च्परपेंग, भी, क्感 Elis कुछ नहीं हाया ? आया ! पहली बात क्या मिनिमम वेलासिटी रेकॉर टु मूव अपार्टिका सब्सक्राइड इस रूट 5 रजी ? और अभी तर आपको एकॉन्टेंस अच्छी का बॉटम और रफ्तार पता तो किसे ही पॉइंट पर टेंशन और स्पीन निकाल सकता हूं यही सिखाया है बस में अभी तर यह रहाँ आपूल एसा एक और पर हम पकी बार कोई नहीं सीखता है दो तीन कराया तो कॉंट पर टेंशन पर कंडिशन होती है किसी बॉटम पर रफतार पता है किसी भी पॉइंट पर रफतार निकाल सकता हूं बोलोग लिया यहां तर एक साइस थी लेवल वन सर्कूलर मोशन प्रेश नमर एक दो तीन चार पांच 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 चार नहीं करेबल है तू बोड़ीज एंबी सेपरेटेड़ बाई इस्टेंस तू आर अरे भाई क्या बाद टू बोड़ीज एंबी सेपरेड़ दिश्टा इस्टेंस टू अरे बाई कैसे? चुलाथ था था रोडीए सार एलागा सब्सक्राओं नियुक्राओं औरो उच्छाओं करता है पैस्ट थेयार् हुर्ण था बॉटी था रोडोग्रों का फिर्ट अपर नियुक्र हो तुलाथ नियुक्राओं कविए *** और उटोर। ऐसे ऐसे एच विदा उनिफॉर्म स्पुट भी एड टाइम तीका सिडूर एड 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 विच दूरी किती है पाई आर इसको श्टेट लाइन में करड़े यह पाटिकल ए यह बी एज अमाज यह पाटिकल ए वी से जा रहा है यह B-B-E से जा रहा है परंगे बीच ही दूरी किती है? पाई आर इसका A-A-A-A-A-A-C-L-E-R नहीं आया? अरे वो इतो पकड़ना ही तो है S को यार और दिन के विची दूरी कित्ती है PiR, कितनी है अब यहाँ पर बैठ कर देखो तो इसकी initial रफ्तार कितनी है Zero, कितनी है Zero, दूरी ट्रैवल करनी है PiR, कितनी करनी है तो किती दियर बात पकड़ेगा लिखा जाएगा S equals to UT plus half of S हो गया पाई यार equals to half of acceleration 72 V square by 25 पाई यार into T square मुझे लगा नहीं तुम्हें आया अरे आया नहीं आया पस अब क्या था देखे 36 हो गया यह दर 25 जाके 25 पाई स्क्वेर कौन बात कर रहा है कौन बात कर रहा है तो T आगे नहीं आया की नहीं आया अब क्या बचाओ दो तो एंगल कवर्ट बाई कैसी दियर में किता एंगल चलेंगे बताना बाड़ी बाद PteCos to omega initial T plus half of alpha T square अब निकाल लो जो भी है ऐसे कर लो SIMPLE सा CHUDA सवाल कादम अरे कोई चटा अब पाटिकल मुझे ने सरलोब बेचार with constant speed V then find the magnitude of average acceleration unit orbital πι र by 2V average acceleration, you got the changing velocity upon पाई क्यों सवाल कुचा बन नॉन पुचे बले इस बैच के लिए at least ये V उसे बोला πι र by 2V time कितना तो आर ने आर को मार दिया वी ने वी को मार दिया अंसर आया पाइब इतने टाइम के बाद क्या अपना पार्टिकल यहां से यहां पहुँच जाएगा सो यहां भी रफतर यहां भी रफतर तो चैंजे लिलॉसटी फू यहां रिलॉसटी पार्टिकल हुआ है था न नहीं है यहां minus v initial यह आया root 2 v क्या यही changing loss दिये root 2 v by time time कितना है अपना pi r by 2 v 2 root 2 v square by pi r तुम्हें दूर दूर तक समझ आया नहीं आया कोई बुरही करेबल सवाल करेबल सवाल था चटा हो गया साथवा साथवा काम करा है 9 10 11 11 11 11 11 11 12 12 12 12 12 13 13 14 14 14 15 पेडलों का टाइम प्रेड होगा है 2 pi under root l by g 12 ग्यारवा बताओं की हो गया है हो गया है एकदम पक्का सोज लो simple पेडलों का टाइम प्रेड होगा है 2 pi under root l by g 2 pi under root l by g तो बहुत बढ़ी है साथ अच्छी बात आईये 11 12 12 बारवा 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 सोज लो yes sir पका yes sir है है ग्यारवा पका अच्छी चर्कूल टरंटेबल अब जितने भी FTP वाले होना आप दोनों भी FTP होगी होना राप भी बारवा, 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 फ्रूरावडा, बार्वा फिर, और एक शर्वा, इसले छोड़ दिया गिसले इसले इसले बडा डिया इक यह ब्राइग्राम और आत लाइन भाग स्वाल ने कुछ भी उसले 0.1 meter से छोड़ा, कहां से छोड़ा ? 0.1 सब्सक्राइब थर्ण टेबलर घ्र उड्य गणा डवट इस वूट भूट अगुट से अबाएग। तो बॉल मूजित, जाहिट सी बात है कि बॉल क्या compress करना चाहेगी spring को, तो kx is balanced by what, पहले से 0.1 था, माल लो x और compress हो गया, तो क्या radius हो गया, 0.1 प्लस x, तो m omega square 0.1 लिख ले equation चाहे तो, m omega square 0.1 प्लस x equals to kx, तो मैं दूर दूर समाया, centrifugal port जो बाहर की तरफ लगा, वो लगा, m omega square r, क्या r 0.1 है कि 0.1 plus x है, where x is the compressed length, where x is the, तो m omega square x plus 0.1 equals to kx, equals to kx, खदम, बजदरही घंडा था, इसलिए करेबल सवाल था, 13, 13, 14, काम करा है, 15, 15, 15, 15, सोज लो, और क्या था बोलो, level 2 कर दिया सबने, सोज लो, guaranteed, पका, level 2, प्रेशन नबर एक, प्रेशन नबर एक, दो, incomplete है, सवाल है यह नहीं हो, छोड़ दो उसको, अरे हाँ नहीं है, सवाल मुझे पता है, मुझे पता नहीं बढ़ रहा क्या, जान ले लो मेरी, चक्कु ले आगर घोब दे मेरे, थार, थार, थार भी, थार। थार्ड इंक्प्लीट है, थार्ड है, थार्ड है, एक ही था शहर, एक ही था शहर, लोड, लोड़, फोर्थ, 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 सिक्स, छित्व भॉला को आए ए душ शagacie, यह भॉवाला है इसी देश्ड, शुभ भॉपार, वह भी साप्ड़, जॉढॡ altogether एप्रोग उस्मार्प भॉर एप्रोग ए प्राइट आ और अव्ला कं पने ए लाहें लाहें। ऐसा है कि ऐसे शेडो ली हुई है मैं उल्टा कराओ जैसे एक स्टैनेट सवाल तो यह होता है कि सर्कल में पार्टिकल भूम रहा हो और उसकी शेडो प्लें दिवार पे लो वो थोड़ा असार हो यह वैसी बात है जिसे आप ऐसे चमें कभी फेजर पड़ा हो जब पड़ोग एजसे अपन चल रहे हैंगे एजसे अपन भी लिखर अब क माण भी आ व्याव कातवक हालरा इसको पार्टिकल को डिजे आप इने स्टीट लाइन लाइन अल्लौग 10 सिच पुलह ऐसे कहां से स्टाट करा रहा वे कहीं से तो एसे माने नreaming एछ सभी है से स्टाटोअ कहां से क्वालों वहाने किसी पॉक्तार यह कितना हुआ मिटि इसमेises अ भीटि ऊसले मैं यहां पर हो अजन हो समयआ पेसी किरा तो शट तो या या इगी अ अगर आप यहां पर हो तो अगर शटो यहां पर है तो सोच हो कि यह जो दूरी यह दूरी हमेशा किती रहने वादि इस अग बीएगा यह झान यह यह वैलू कितरी होगए है यह है कितना है तो ध्यान से तो यह अगर R-VT तो यह दूरी भी आपको पता है तो ध्यान से तो यह दूरी भी आपको पता है तो ध्यान देख तो बेसिकली इसमें भूमने वाली D theta by dt is alpha, sorry, omega और उसने क्या क्या बुचा, A tangential और A, radian तो ज्यान, अगर तो calculation wise सोचे, तो थीटा तेरेको time का function पता है तो यह दो थीटा तेरेको time का function पता है अब अच्छा है समझ दे, क्या D theta by dt is omega once you will get omega, once you will get once you will get omega, what you will get a radial omega square r a radial अच्छा, D square theta by dt square alpha, तो D theta by dt ए एक बार करेगा, तो omega जाएगा वो भी time का function आएगा वो किसका function आएगा अब जैसी तरह अच्छा लागे, जैसे माले तू यहां पे लेगा sin theta equals to sin theta equals to sorry, cos theta equals to r minus vt upon r तो cos theta का differentiate करेगा तो क्या आएगा, sin theta sin theta, D theta by dt, के omega की value आगई उस particular instant पे अरे भाई, हाना बोल याद, फिर एक बार और कर दो alpha तो क्या जाएगा, alpha पूरा करूं की समझा जाएगा, अरे पक्की बार yes sir, मैं तो पूरा बता दे है, calculation आपको बढ़नी है फिला ता जो बोला, चमका, yes sir कोई दिक्कत आ लिए बार, हाई है हाँ भई क्या हुआ seven में one two के answer यार, उसमें चेक कराएगा seven का one का answer और two का answer नहीं दिया हुआ है इसका answer याद है किसी को, किसी निकाले होता हूँ तो किसका answer है two फिर exercise three level two के, साथवे का answer दो दे रखा है इस सवाल शाहिद आसान है इसका answer याद हो किसी को, तो मैं लिखा दूँ मेरे बीड़ पर इस्टार में लिखा दे दा, मेरे पर याद नहीं है अभी ये पर अब इसे सब का match करे तो तो दुमने करे ही नहीं तो दुबर में 37 आ रहे गया सब का रहे 36 तो लिखो फस्ट का answer 36 आ तो अच्छा कोश हो जाए सेकंड का क्या रहे क्या रहे और किसी का और किसी का 1.41 में हो, 9-3-25-9 25--2-3 1.1-1-1-1-1-1-2-2-1-2-2します 1.1-2-1-3-2-4-43-2-4- 11.4-4-4-4-8-4-8-8-9m2-4 छट्वा आटवा सोज लो गारंटीट शोज लो आच्छ और क्या था लो अपकाने बढ़ा जली निगालो झाल झाल